सुरेंद्र मोहन पाठक, johar jwala vimal बत्तीस, पार्ट एक, फर्स्ट एडिशन उन्नीस सौ निन्यानवे। डिस्क्लेमर, यह वीडियो केवल शिक्षा के उद्देश्य से बनाया गया है, कोई व्यावसायिक लक्ष्य या कोई कॉपीराइट उद्देश्य नहीं है। निवेदन, सभी श्रोताओं से निवेदन है कि इन ऑडियो बुक को बनाने में बहुत समय लगता है, ये दिनों या हफ्तों की मेहनत होती है, इसलिए कृपया मेरे चैनल योर बुक रीडर को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम को लाइक सब्सक्राइब करें। अगर कहीं हमारे दूसरे चैनल्स की तरह इस चैनल में भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमसे जुड़े रहिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आपको हमारे वीडियोस में कुछ सिंबल साइंस की साउंड सुनाई देते होंगे, जैसे कि प्लस, हश। इनको इग्नोर करें, ये हमारे बुकमार्क्स हैं, रिकॉर्डिंग के लिए होते हैं। वीडियो लंबी होने के कारण कुछ रह जाते हैं जिन पर काम किया जा रहा है। जहां आपको एस्टरिस्क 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 साउंड आएगा, इसका मतलब वहां सीन चेंज हुआ है। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। सामान्य ज्ञान, जब ये उपन्यास लिखी गई थी तब का एक लाख रुपए आज के बीस लाख रुपए होते हैं। रिकमेंडेशन, अगर आप इंदौर वासी हैं या इंदौर आए हैं तो देसी रसोई से अपना खाना ऑनलाइन ऑर्डर जरूर करें। तो आइए सुनते हैं। सुरेंद्र मोहन पाठक, johar jwala vimal बत्तीस, पार्ट एक। About the book. Johar jwala किसी को भस्म कर देती है तो किसी के लिए ओस की बूंद बन जाती, तो कोई उसमें से कुंदन बन के निकलता है। सोहल जो मुतवातर अपने मोहसिनों के ररिशोध की ज्वाला में धधक रहा था, पर क्या बीती। चैप्टर एक। शुक्रवार बारह मई, दिल्ली मुंबई। थाने की कैंटीन में हवलदार तरसेमलाल की अपने सहयोगी हवलदार हरपाल सिंह नेगी से मुलाकात हुई। क्या बात है भाई, तरसेमलाल बोला, दिखाई नहीं दिया थाने में पाँच छह दिन से। आउटडोर की कोई खास ड्यूटी भर रहा है? नहीं, नेगी बोला, छुट्टी पर था। क्यों, खैरियत तो है ना? है, खैर खैर खैरियत है। बहुत खुश दिखाई दे रहा है। कोई खास ही बात जान पड़ती है। खास ही बात है, अब बता भी तो सही। लड़का हुआ है। अच्छा, कब? परसों। बधाई हो।
बात तो बधाई की ही है यार। तीन लड़कियों के बाद हुआ। जबकि कहते हैं कि तीन लड़कियों के बाद तो शर्तिया लड़की होती है। तू खुशकिस्मत निकला यार, जो ऐसा न हुआ। हाँ, कृपा हुई बंसी वाले की। अब इतनी चोखी खबर सुनाई है तो कोई मुंह मीठा तो करा। नहीं। क्या? कड़वा कराऊंगा। ओ, कब? आज ही शाम को, छुट्टी के बाद। अगर तुझे सूट करता हो तो। मुझे तो सूट ही सूट करता है। कहाँ बैठेंगे? यही सोच रहा हूँ, क्योंकि मेरा घर तो अस्पताल बना हुआ है। हर जगह साली डिलीवरी की बास बसी हुई है। इधर कैंटीन में ही बैठ जाएंगे। नहीं। क्यों? डरता है? नहीं यार, और बात है। और क्या बात है यार, अब तेरे से क्या छुपाऊं? बात यह है कि डिलीवरी ने हाथ तंग कर दिया है। कैंटीन में बैठे तो और भी दो चार यार दोस्तों को सूंघ लग जाएगी। तू समझा मेरी बात? हाँ, मैं आज ही थाने में लौटा हूँ। अभी तो मैंने साहब लोगों के अलावा किसी को खबर भी नहीं की है लड़का होने की। मेरा मतलब है सिवाय तेरे। मुझे क्यों की? तुझे क्यों की? लो पूछता है तुझे क्यों की? अरे तरसेमलाल, तेरे पर खुदा की मार। कमबख्त, तू क्या और लोग है? साले एक तू ही तो है जो मेरा जिगरी है। तरसेमलाल खुश हो गया। यार वो तो है। वो बोला बनती तो मेरी भी तेरे से ही है, तभी तो सिर्फ तुझे बोला दारू पार्टी के लिए। अब तू ही सुझा बैठने के लिए कोई जगह। समझ ले सुझा दी। तू भी क्या याद करेगा? बोल कहाँ? इंपीरियल के सामने एक रेस्टोरेंट है जिसमें केबिन है। मालिक मेरा बहुत लिहाज करता है। वहीं एक केबिन में बैठ जाएंगे। कोई पंगा तो नहीं होगा? नहीं होगा, मेरा जिम्मा। फिर क्या बात है? अब तू टाइम बोल। सात बजे। ठीक है। Asterisk asterisk asterisk. Shailaja ने सूजी वांग में कदम रखा।
उसके साथ दिल्ली पुलिस के कांस्टेबल की वर्दी पहने एक व्यक्ति था जिसका नाम अमरदीप था। सूजी वांग एक महँगा चाइनीज रेस्टोरेंट था जो कि कनाट सर्कस में सिंधिया हाउस के एन सामने स्थापित था। उस वक्त एक बजने में अभी पंद्रह मिनट बाकी थे। रेस्टोरेंट के विशाल हॉल में अभी लंच के बिजनेस वाली भीड़ नहीं बनी थी। अभी उसकी बस तीन चार टेबलों पर ही ग्राहक दिखाई दे रहे थे। ठीक एक बजे कोने की जिस टेबल पर शिवशंकर शुक्ला ने आकर बैठना था, उस पर रिजर्व की तख्ती रखी हुई थी। अपने फैंसी रेस्टोरेंट में एक सिपाही को दाखिल होता देखकर होटल स्टाफ हड़बड़ाया। फिर एक स्टीवार्ड लपक कर उनके पास पहुंचा। क्या है? वो सिपाही से बोला, क्यों तुम? ये मेरे साथ है। शैलजा अधिकारपूर्ण स्वर में बोली, आपके साथ है? हाँ, मैं फूड इंस्पेक्टर हूँ। आप लोगों की किचन इंस्पेक्ट करने आई हूँ। ओ मैडम, मैं मैनेजर को खबर करता हूँ। तब तक हम क्या यहीं खड़े रहेंगे? ओ आइए। स्टीवार्ड ने उन्हें मैनेजर के पास पहुंचाया और खुद वहां से खिसक गया। अभी पिछले महीने तो एक फूड इंस्पेक्टर साहब आए थे इंस्पेक्शन के लिए। इतनी जल्दी जल्दी तो इंस्पेक्शन नहीं होती। होती है, शैलजा कड़े स्वर में बोली, जब कंप्लेंट हो तो होती है। कंप्लेंट? मैनेजर दहशतनाक स्वर में बोला। हमारी एफ डॉट आई आर दर्ज कराने पहुंचा था, तभी ये सिपाही मेरे साथ है। एफ डॉट आई आर दर्ज हो गई? मैनेजर ने अमरदीप से पूछा। अभी नहीं, अमरदीप बोला, लेकिन फूड एंड अडल्ट्रेशन के महकमे में इत्तला की गई थी जहां से कि ये मैडम आई है। मैडम, मैनेजर बोला, हमारे यहाँ सफाई का पूरा ध्यान रखा जाता है और हर चीज ताज़ातरीन इस्तेमाल की जाती है। फाइव स्टार डीलक्स होटलों जैसी हाइजीनिक किचन है हमारी। देखते हैं, शैलजा गंभीरता से बोली। ये हो ही नहीं सकता कि हमारे यहाँ के खाने से किसी फूड पॉइजनिंग। बोला न, देखेंगे। जी हाँ। आपकी किसने की? आपके एक ग्राहक ने की, जिसे कि यहाँ डिनर करने फूड पॉइजनिंग हो गई। But that is impossible.
घर पहुंचने तक वो तड़प रहा था। घर वालों को डॉक्टर बुलाना पड़ा जिसने कि उसे नर्सिंग होम में भिजवाया जहां कि उसके स्टामेक को पंप किया गया तो कहीं जाके उसकी जान में जान आई। वो थाने में आपके खिलाफ। अगर आप किचन को चौकस पाएंगी तो क्या रिपोर्ट देंगी? यही कि किचन चौकस पाई गई थी। बस। और किचन में इस्तेमाल होने वाला रॉ मटेरियल चौकस पाया गया था। अगर आप ये भी लिख देंगी कि उस शिकायतकर्ता को हमारे यहाँ के भोजन से फूड पॉइजनिंग नहीं हुई हो सकती तो हमें सहूलियत होगी। वो बाद की बात है। बाद में ही सही, लेकिन रिपोर्ट हमारी मर्जी की होनी चाहिए। शैलजा ने घूर कर मैनेजर की तरफ देखा। हम आपको खुश करके भेजेंगे। शैलजा की त्यों चढ़ी, उसने चेतावनी भरे ढंग से अमरदीप की तरफ देखा। इनको भी। शैलजा का इशारा समझने की जगह मैनेजर दिलेरी से बोला, हमारे यहाँ से कभी कोई सरकारी आदमी नाखुश नहीं गया। अमरदीप ने यूं बाग बाग होकर दिखाया जैसे उस बात ने उसके कानों में अमृत टपकाया हो। किचन दिखाइए, शैलजा बोली। जी हाँ, मैनेजर बोला, जरूर। वैसे अगर आप रिपोर्ट यहीं बना ले तो। ये नहीं हो सकता, शैलजा सख्ती से बोली। मैनेजर हड़बड़ाया, फिर उठता हुआ बोला, मैं अभी इंतजाम करता हूँ। उन्हें भीतर बैठा छोड़कर वो लपक कर बाहर पहुंचा। उसने इशारे से उसी स्टीवार्ड को करीब बुलाया जिसने शैलजा को वहां पहुंचाया था। मुझे मशरूम्स पर शक है, फौरन हटवा दो और किसी को दो गिलास जूस लाने को बोलो। स्टीवार्ड सहमति में सिर हिलाता किचन की ओर भागा। जूस लिए वेटर के साथ ही मैनेजर वापस अपने ऑफिस में लौटा। वे जूस सर्व करके वहां से चला गया। ये क्या? शैलजा बोली। मामूली चीज है। खीसे निपोरता मैनेजर बोला, जाना होगा आपको तो लंच भी करके देखेंगे। Asterisk asterisk asterisk. Hashmi Galaxy Trading Corporation के ऑफिस में पहुंचा। मिस्टर शुक्ला से मिलना है, वो रिसेप्शनिस्ट से बोला। कहाँ से आए हैं? रिसेप्शनिस्ट ने पूछा। Madam, this is not a business call. मैं उनके लिए उनके किसी खास दोस्त का संदेशा लेकर आया हूँ। आई सी। मिस्टर शुक्ला इस वक्त ऑफिस में नहीं है।
वो अभी अभी लंच के लिए निकल गए हैं। ओ, कब लौटेंगे? दो बजे। तब तक क्या मैं यहीं इंतजार कर सकता हूँ? हाँ, खुशी से। हाशमी रिसेप्शन डेस्क से दूर एक कोने में एक सोफे पर जा बैठा। वो शुक्ला को पहचानता नहीं था, वरना उसे मालूम होता कि जिस वक्त उसने रिसेप्शन के शीशे के दरवाजे से भीतर कदम रखा था, एन उसी वक्त शुक्ला वहां से बाहर निकल कर गया था। ठीक एक बजे शुक्ला सूजी वांग में अपने लिए रिजर्वा टेबल पर मौजूद था। उसके बिना आर्डर किए ही शैबलीस नाम की रेड वाइन का एक गिलास उसके सामने पहुंचा। एक स्टीवार्ड ने आकर महज उसका अभिवादन किया, लेकिन आर्डर लेने की कोशिश न की क्योंकि शुक्ला का लंच का आर्डर फिक्स्ड था। Chicken sweet corn mushroom soup, pomfret with peanut sauce, mushroom rio and baby corn Schezwan, wild rice. Steward जानता था कि आर्डर के बारे में शुक्ला तभी कुछ बोलता था जबकि उसे उसमें कोई तब्दीली चाहिए होती थी। चेहरे पर बड़े संतोष और इत्मीनान के भाव लिए शुक्ला अपनी पसंदीदा फ्रेंच वाइन चुसकने लगा। किचन में शैलजा पूरी मुस्तैदी से अपनी फूड इंस्पेक्टरी किचन पर लागू कर रही थी। किचन और डाइनिंग हॉल के बीच की सर्विस विंडो में से उसने शुक्ला को आकर अपनी टेबल पर बैठते देख लिया था। लंच की उसकी उस स्थापित रूटीन की उसके हर पहल की पहले ही तस्दीक की जा चुकी थी, इसलिए शैलजा को मालूम था कि पहले उसका खास सूप ही तैयार होता था। शुक्ला से कोई चार टेबल परे मुकेश बजाज बैठा हुआ था। बजाज एक कोई चालीस साल का फिल्म अभिनेताओं जैसा आकर्षक व्यक्ति था। उसके व्यक्तित्व की खास खूबी ये थी कि वो अपने आप को वकील बताता था तो वकील लगता था, डॉक्टर बताता था तो डॉक्टर लगता था, इंजीनियर या चार्टर्ड अकाउंटेंट या ब्यूरोक्रेट बताता था तो ऐन वही लगता था। उसके चेहरे पर ऐसी बुद्धिमत्ता की छाप रहती थी कि देखने वाला उसे सहज ही कोई उच्च और विशिष्ट शिक्षा प्राप्त व्यक्ति मान लेता था, जबकि असल में वो सिर्फ हायर सेकेंडरी पास था। शैलजा और अमरदीप की तरह वो भी झामनानी का खास आदमी था। शैलजा ने देखा कि सूप हेड कुक खुद तैयार कर रहा था। खास सूप है। शैलजा की खुशकिस्मती से वो खुद ही उसे बताने लगा। क्या खास है इसमें? शैलजा ने पूछा। सभी कुछ खास है। ग्राहक खास है। कॉम्बिनेशन खास है। कॉम्बिनेशन भी खास है।
जी हाँ। मीनू में इस नाम का कोई सूप दर्ज नहीं है। चिकन स्वीकान सूप दर्ज है। मशरूम सूप दर्ज है। लेकिन ये चिकन स्वीकान मशरूम सूप है। लेकिन अभी तो तुम कह रहे थे कि मशरूम्स हैं ही नहीं आज किचन में। नहीं है। जनरल आर्डर्स के लिए नहीं है, लेकिन खास कस्टमर के लिए खास इंतजाम तो रखना पड़ता है ना। खास कस्टमर कौन? मिस्टर शुक्ला। के जी मार्ग पर गैलेक्सी नाम की बड़ी कंपनी है, उसके मालिक हैं। गुड। लेकिन शैलजा ने फिर भी तस्दीक की। और ये सूप खास उनके लिए बन रहा है। वो बोली। जी हाँ, मुझे इसका भी सैंपल चाहिए। इसका भी? मशरूम्स की वजह से। ठीक है, मैं सैंपल बॉटल लाता हूँ। हेडकुक के पीठ फेरते ही शैलजा ने अमरदीप की तरफ इशारा किया। अमरदीप यूं हेडकुक की जगह आकर खड़ा हुआ कि कुक एकाएक पीछे देखता तो उस पॉट को न देख पाता जिसमें कि सूप तैयार हो रहा था। किचन में मौजूद और लोग अपने अपने कामों में बिजी थे, किसी की भी उनकी तरफ तवज्जो नहीं थी। शैलजा ने अपने बाएं हाथ में पहनी एक बड़ी सी अंगूठी का ऊपरला भाग उठा तो वो एक मिनिएचर ढक्कन की तरह खुल गया। उसने अंगूठी को पॉट के ऊपर करके हाथ को उल्टा तो अंगूठी में से सफेद रंग का बारीक पाउडर सा निकलकर सूप में जा पड़ा। उसने अंगूठी का ढक्कन बंद किया और एक लकड़ी की कड़छी उठाकर सूप में फिरा दी। सफेद पाउडर सूप में पूर्णतया विलीन हो गया। हेडकुक वापस लौटा। उसने थोड़ा सा सूप सैंपल बॉटल में डालकर बॉटल शैलजा को सौंपी और बाकी का सूप सूप बाउल में पलटा। उसने सूप बाउल को एक प्लेट में रखा और प्लेट को ले जाकर सर्विस विंडो पर रख दिया, जहां से सूप को आगे कस्टमर की टेबल तक बढ़ाना वेटर का काम था। हमारी इंस्पेक्शन खत्म हुई। एकाएक शैलजा बोली, हम चलते हैं। सब ठीक था न मैडम? हेडकुक बोला। हाँ, ठीक ही लगा। बाकी देखेंगे सैंपल क्या कहते हैं। सैंपल भी ठीक निकलेंगे। बहुत गारंटी से कह रहे हो? जी हाँ, बहुत गारंटी से कह रहा हूँ। लेकिन वो कंप्लेंट या तो झूठी है या कोई ऐसा इत्तेफाक हो गया है जो कि लाखों में एक बार होता है। ओके, थैंक यू। मैनेजर से मिलके जाइएगा। हाँ। शैलजा और अमरदीप किचन से निकले और बाहर हॉल में पहुंचे।
शैलजा ने शुक्ला की टेबल की तरफ निगाह दौड़ाई तो उसने पाया कि शुक्ला अपनी वाइन खत्म कर चुका था, लेकिन उसका सूप अभी उसके सामने नहीं पहुंचा था। शैलजा की निगाह अनायास ही सर्विस विंडो की तरफ उठ गई। वहां मौजूद नहीं था। आतंकित भाव से उसने इधर उधर देखा तो एक वेटर उसने वही सूप का बाउल एक अधेड़ महिला को सर्व करते पाया। सत्यानाश! अधेड़ महिला बड़े अनिश्चित भाव से उस सूप में झांक रही थी जो कि उसे सर्व किया गया था। तभी एक स्टीवार्ड लपकता हुआ महिला की टेबल पर पहुंचा। उसने बिना कोई क्षमायाचना किए झपट कर महिला सामने उठाया और उसे वापस वेटर की ट्रे पर रखा। वेटर को देखता वो निगाहों से भाले बर्छियां बरसा रहा था और दांत पीसता शुक्ला की टेबल की तरफ इशारा कर रहा था। शैलजा की जान में जान आई। वेटर की बेवकूफ़ी ने बेड़ागर्क करने में कोई कसर नहीं छोड़ी थी, लेकिन शुक्र था कि काबिल, होशियार और सावधान स्टीवार्ड ने स्थिति संभाल ली थी। सूप शुक्ला को सर्व हुआ। शुक्ला हर घूंट का आनंद लेता सूप पीने लगा। पांच मिनट में उसने सूप बाउल खाली कर दिया। तत्काल इस बार स्टीवार्ड की पैनी देखरेख में वेटर ने उसे उसका बाकी का आर्डर सर्व किया। शुक्ला ने सबसे पहले फिश की प्लेट अपनी तरफ खींची और छुरी कांटा उठाया। फिर एकाएक उसके चेहरे पर ऐसे भाव आए जैसे किसी ने उसकी छाती पर घूंसा मारा हो। छुरी कांटा उसके हाथों से निकलकर टेबल पर जा गिरा और उसने दोनों हाथों से अपना गला थाम लिया। तभी मुकेश बजाज अपनी टेबल से उठा और लपक कर शुक्ला की टेबल पर पहुंचा। मैं डॉक्टर हूँ। बजाज बोला, क्या खिला दिया आपने इन्हें? स्टीवार्ड का चेहरा फक था। वो तड़पते शुक्ला पर एक निगाह डालता था तो लगता था कि वो शुक्ला से पहले मरकर गिर जाने वाला था। तभी शुक्ला ने जोर की उल्टी की। स्टीवार्ड के रहे सहे होश भी उड़ गए। इतने मुअज्जिज कस्टमर के साथ तो जो बीत रही थी, बीत रही थी, उस उल्टी की वजह से अब रेस्टोरेंट की साख भी मिट्टी में मिल जाने वाली थी। क्या खाया इन्होंने? बजाज ने फिर पूछा। कुछ भी नहीं। स्टीवार्ड आतंकित भाव से बोला, अभी तो सिर्फ सूप पिया था। कौन सा soup? Chicken sweet corn mushroom. Chicken? No. Sweet corn? No mushroom? Yes. जरूर इनकी ये हालत मशरूम्स की वजह से हुई।
तड़पते शुक्ला का सिर मेज पर जा लगा और वो रह रहकर यूँ तड़पने लगा जैसे कोई उसे कोड़े मार रहा हो। लेकिन हमारे मशरूम्स तो एकदम फ्रेश। फ्रेश मशरूम्स भी जहरीले निकल आते हैं। ओह, नो। सारे लक्षण गंभीर फ़ूड पॉइजनिंग के हैं, जो कि मशरूम से ही पैदा हुई हो सकती है। तभी मैनेजर दौड़ा वहाँ पहुँचा। मैं मैनेजर हूँ। वो हांफता सा बोला। अच्छा हुआ आप आ गए। बजाज बोला। आपका स्टीवार्ड तो फालतू बातों में वक्त जाया कर रहा था। आप। मैं डॉक्टर हूँ। डॉक्टर बजाज। उसने जेब से एक छोटा सा नोट पैड और बाल पेन निकाला। नोट पैड पर एक नंबर घसीटा और वर्का फाड़ कर मैनेजर को थमाता हुआ बोला, ये मेरे नर्सिंग होम का इमरजेंसी नंबर है। इस पर फोन करके कहिए कि खुद डॉक्टर बजाज ने यहाँ एंबुलेंस वाई है। Come. Get going on the double. Manager chit लिए क्लर्क की मेज पर रखे फोन की तरफ़ लपका। उस दौरान शैलजा और अमरदीप चुपचाप वहाँ से खिसक गए थे। उस हंगामे में किसी ने भी उनकी तरफ़ कोई ध्यान नहीं दिया था। शुक्ला बदस्तूर तड़प रहा था। बजाज ने उसकी कलाई थामी, कलाई में नब्ज तलाश की और गंभीरता से बोला हूँ। उसने घड़ी देखते हुए नब्ज गिनी और फिर कलाई छोड़ता हुआ पहले से ज़्यादा गंभीरता से बोला हूँ। तमाम दर्शक उसकी हर हरकत से बहुत प्रभावित दिखाई दे रहे थे। एकाएक भड़ाक से दरवाज़ा खुला और आडरली की सफ़ेद यूनिफॉर्म पहने हुक्मनी और उसके जैसा ही उसका ताराचंद नाम का एक जोड़ीदार भीतर दाखिल हुए। दोनों एक स्ट्रेचर संभाले थे जिस पर बड़ी फुर्ती से उन्होंने शुक्ला को लिटाया और बाहर को लपके। बाहर एन दरवाजे के सामने एक एंबुलेंस खड़ी थी। तभी अपने एक दोस्त के साथ जगतनारायण रेस्टोरेंट के दरवाजे पर पहुँचा। जगतनारायण शुक्ला का जिगरी दोस्त था। लंच करने के इरादे से संयोगवश ही वो वहाँ पहुँचा था। उसने स्ट्रेचर पर पड़े तड़पते शुक्ला को देखा तो उसके छक्के छूट गए। क्या हुआ? वो आतंकित भाव से बोला। किसी ने जवाब न दिया। स्ट्रेचर को एंबुलेंस में लादा जाने लगा। अरे, ये मिस्टर शुक्ला है। मेरे दोस्त हैं। क्या हुआ इन्हें?
दोनों स्ट्रेचर से फारिग हुए तो हुक्मनी आगे एम्बुलेंस ड्राइविंग सीट पर जा बैठा और ताराचंद पीछे दरवाजा थामे खड़ा बजाज के भीतर सवार होने की प्रतीक्षा करने लगा। बजाज लपक कर पीछे सवार हुआ। उसके पीछे ताराचंद भी भीतर दाखिल हुआ और दरवाजे के दोनों पल्ले थाम कर उन्हें बंद करने लगा। सॉरी फ्रेंड, जगत नारायण अपने साथी से बोला। No lunch, better luck next time. और वो छलांग मारकर एम्बुलेंस के बंद होते दरवाजे से भीतर दाखिल हो गया। अरे अरे, ताराचंद हकबकाया, ये क्या कर रहे हैं आप? तब तक एम्बुलेंस हरकत में आ चुकी थी। आपका पेशेंट मेरा जिगरी दोस्त है, जगत नारायण बोला, मैं इसके साथ जाऊंगा। कहाँ साथ जाएंगे? जहां आप इसे लेके जाएंगे। ताराचंद बौखलाया। उसने व्याकुल भाव से बजाज की तरफ देखा। बजाज भी घबराए बिना न रह सका। तौबा, खड़े पैर ये क्या मुसीबत आन पड़ी थी। आप एम्बुलेंस में नहीं जा सकते। फिर वो सख्ती से बोला, आप एम्बुलेंस के पीछे पीछे आ सकते हैं। उतरिए। अरे, एम्बुलेंस तो चल रही है, चलती में से छलांग लगा दूं? मैं रुकवाता हूं। कोई फायदा नहीं होगा, मैं नहीं टलने का। आप हैं कौन? बोला न, शुक्ला का दोस्त हूं। वो तो आप हुए, असल में कौन है आप? मेरा नाम जगत नारायण है, मैं हिंदुस्तान टाइम्स का सीनियर एडिटर हूँ। बेड़ा गर्क, अखबार वाला, वो भी बड़े अखबार का बड़ा अखबार वाला। तब तक एम्बुलेंस फुल स्पीड पर सड़क पर दौड़ने लगी थी। बजाज ने आंखों आंखों में ताराचंद को आश्वासन दिया और उसे टिक के बैठने का इशारा किया। ताराचंद बैठ तो गया, लेकिन बेचैनी से बार बार पहलू बदलने से खुद को न रोक सका। एम्बुलेंस की खिड़कियां पर हरे पर्दे पड़े हुए थे। जगत नारायण ने एक पर्दा हटाकर बाहर झांका। हम कहाँ जा रहे हैं? एकाएक वो बोला। खामोश बैठिए, बजाज बोला। फिर भी पता तो चले कुछ। ये कौन से अस्पताल की एम्बुलेंस है?
जवाब देने की जहमत से बचने के लिए बजाज ने एंबुलेंस के मेडिकल बॉक्स में से स्टेथोस्कोप निकाला और उसे कान से लगाकर शुक्ला का दिल टटोलने लगा। अगर जगतनारायण व्यग्र भाव से बोला, इनकी हालात इतनी नाजुक है तो तुम्हें किसी करीबी अस्पताल में पहुंचना चाहिए, जैसे कि लोहिया या जयप्रकाश नारायण। तुम्हारा रुख तो इन दोनों में से किसी भी अस्पताल की तरफ नहीं है। बजाज ने ब्लड प्रेशर नापने का यंत्र निकाला और उसे खोलकर शुक्ला के पहलू में रखा। तब जगतनारायण का धीरज टूट गया। अरे, मैं पागल हूँ जो इतनी देर से बोले जा रहा हूँ। वो गुस्से से बोला, मैं तुमसे कुछ पूछ रहा हूँ। जनाब बजाज धीरज से बोला, मरीज की हालत नाजुक है, मुझे दिखाई दे रही है, इसीलिए पूछ रहा हूँ। हुआ क्या है इन्हें? फ़ूड पॉइजनिंग। तो इनके स्टमक को पंप करो ताकि पॉइजनस फूड मैदे से बाहर निकल सके। इस एम्बुलेंस में स्टमक पंप नहीं है। फिर तो और भी जरूरी था कि तुम किसी नजदीकी अस्पताल का या प्राइवेट नर्सिंग होम का रुख करते। जगत नारायण एक क्षण ठिठका और फिर बोला, तुम कहाँ के डॉक्टर हो? बजाज से जवाब देते न बना। अरे बहरे हो क्या? सफदरजंग का। ये एम्बुलेंस वहां की है? हाँ। इतनी दर से मंगाई? नहीं, इत्तफाक से कनाट प्लेस में ही थी। ओ, तो यूं कहो न कि हम सफदरजंग अस्पताल जा रहे हैं, क्योंकि ये एम्बुलेंस वहां की है और तुम वहां के हो। जी हाँ। उसका मुंह बंद करने की नीयत से बजाज ने हामी भरी, यही बात है। अब बराए मेहरबानी पर्दा बंद कर दीजिए। बाहरी धूप की चमक से मरीज को डिस्टर्बेंस होती है। ओके। पर्दा वापस सरकाने से पहले जगतनारायण ने बाहर झांका तो उसे सफदरजंग मकबरे के दर्शन हुए। वो आश्वस्त हुआ कि वो सही दिशा में आगे बढ़ रहे थे। उसने पर्दा वापस यथास्थान कर दिया। बजाज शुक्ला का बीपी नापने का बहाना करता रहा। एम्बुलेंस सायरन वाली थी, इसलिए वो किसी ट्रैफिक सिग्नल पर भी बिना रुके बहुत तेज रफ्तार से आगे बढ़ रही थी। वो रिंग रोड के चौराहे पर पहुंची और तीर की तरह वहां से भी आगे बढ़ी।
जगत नारायण पर्दों से बाहर नहीं झांक सकता था, लेकिन रफ्तार का अंदाजा उसे बाखूबी था। ऊपर से सफदरजंग मकबरा पार करने के बाद से एक भी बार न उसकी रफ्तार कम हुई थी और न वो कहीं रुकी थी। लेकिन वो दाएं बाएं मुड़ी भी नहीं थी, इसलिए लगता था कि जा वो सफदरजंग की तरफ ही रही थी। लेकिन इतनी रफ्तार से दौड़ती एम्बुलेंस को तो अब तक वहां पहुंच गया होना चाहिए था। एकाएक उसके चेहरे पर दृढ़ता के भाव आए। उसने एक झटके से एम्बुलेंस का पर्दा सरका कर बाहर झांका तो उसे उपहार सिनेमा की एक झलक दिखाई दी, यानी कि सफदरजंग अस्पताल कब का पीछे छूट चुका था और उस वक्त एम्बुलेंस ग्रीन पार्क से गुजर रही थी। बजाज ने ताराचंद को इशारा किया। ताराचंद का सिर हौले से सहमति में हिला और फिर उसका एक हाथ मेडिकल बॉक्स की तरफ सरका जहां की एक तीखा सर्जिकल नाइफ उपलब्ध था। खबरदार! आवाज में ऐसा कहर था कि दोनों जगतनारायण की तरफ देखे बिना न रह सके। ये देखकर दोनों सन्नाटे में आ गए कि जगतनारायण के हाथ में एक पिस्तौल चमक रही थी। अगर अपनी अपनी जान की सलामती चाहते हो, जगत नारायण आंखें निकालता बोला, तो ड्राइवर को कहो कि गाड़ी रोके। पर कोई प्रतिक्रिया न हुई। उन्हें तो ये देखकर जैसे लकवा मार गया था कि एक सीधे सादे सफेदपोश साहब के पास पिस्तौल निकल आई थी। मैं सिर्फ तीन तक गिनूंगा। एक। फिर पहले ताराचंद के उड़े हुए हवास लौटे। दो। हुक्मनी। वो चिल्ला कर बोला, गाड़ी रोक, गाड़ी रोक फौरन। उस अप्रत्याशित हुक्म से बौखला कर हुक्मनी ने इतनी जोर की ब्रेक लगाई कि एम्बुलेंस उलटते उलटते बची। तारा शुक्ला के ऊपर औंधे मुंह जाकर गिरा। उसका पिस्तौल वाला हाथ स्ट्रेचर की साइड से टकराया। ताराचंद ने उस पर छलांग लगाई। अपनी उम्र के लिहाज से वयोवृद्ध जगतनारायण ने बला की फुर्ती दिखाई। उसने न सिर्फ पिस्तौल हाथ से न निकलने दी, फुर्ती से उसका घोड़ा भी खींचा। पिस्तौल से निकली पहली गोली तेजी से गतिशून्य होती एम्बुलेंस के पिछले भाग और ड्राइवर के केबिन के बीच के छोटे से झरोखे में से पार हुई और हुक्मनी के बाएं कान को छूती हुई गुजरी। साथ ही विंडस्क्रीन का शीशा चटकने की आवाज हुई। दूसरी गोली ताराचंद की टांग में लगी। तीसरी गोली एम्बुलेंस की छत से कहीं टकराई।
चौथी गोली चलाने का मौका जगत नारायण को न मिला। अपनी जख्मी टांग के बावजूद ताराचंद ने उस पर छलांग लगा दी और उसका पिस्तौल वाला हाथ दबोच लिया। उसने अपनी एक उंगली ट्रिगर के पीछे यूँ घुसेड़ दी कि अब जगत नारायण घोड़ा नहीं खींच सकता था। मुकेश। ताराचंद चिल्लाया, मुकेश। बजाज की चेतना को जोर का झटका लगा। उसने किसी हथियार के लिए दाएँ बाएँ हाथ मारा तो उसके हाथ ब्लड प्रेशर नापने का यंत्र लगा। उसने यंत्र की लंबी थैली खोली और उसे ताराचंद की पकड़ में छटपटाते जगत नारायण की गर्दन के गिर्द लपेट दिया। फिर उसने नीचे लटकते रबड़ के बल्ब को थामा और तेजी से उसमें हवा भरने लगा। तत्काल थैली फूलने लगी। वो तेजी से बल्ब को दाता छोड़ता दबाता गया। हवा से थैली फूलने लगी तो वो जगतनारायण के गले पर कसने लगी। जगतनारायण का चेहरा लाल होने लगा, उसकी आँखें बाहर को उबलने लगी। वो ताराचंद की पकड़ से आजाद होने के लिए तड़पने लगा। बजाज पागलों की तरह हवा भरता रहा। आखिरकार जगतनारायण का शरीर शिथिल पड़ा। पिस्तौल पर से उसकी उंगलियों की पकड़ अपने आप ही ढीली पड़ गई और पिस्तौल सरक कर नीचे एम्बुलेंस के फर्श पर जा गिरी। ताराचंद की पकड़ भी तब तक अपने आप ही ढीली हो चुकी थी। तब उसे अपनी टांग का मुआयना सूझा। इस एहसास ने उसे बहुत राहत दिलाई कि गोली हड्डी से नहीं टकराई थी, वो मोटे मांस को फाड़ती आर पार गुजर गई थी, अलबत्ता अब खून बेतहाशा बह रहा था। बजाज को जब दिखाई दे गया कि जगत नारायण की आँखें पथरा चुकी थी तो तब उसने रबड़ के बल्ब को छोड़ा। फिर उसका ध्यान घायल ताराचंद की तरफ आकर्षित हुआ। क्या हुआ? वो बोला। जांघ में गोली लगी। ताराचंद कराहता हुआ बोला, नई पतलून का सत्यानाश हो गया। आज ही पहली बार पहनी थी। साले, पतलून से बच गया। की पड़ी है? शुक्र नहीं मनाता कि मरने मरने से बच गया तभी तो पतलून की पड़ी है। हुक्मनी। बजाज चिल्लाया। हाँ। आवाज आई। गाड़ी चला। पीछे सब खैरियत है? सब नहीं। ताराचंद को गोली लगी है, लेकिन वो खतरे से बाहर है। और वो आदमी?
मर गया। ओ। तत्काल एंबुलेंस का इंजन गरजा और उसने फिर सड़क पकड़ी। बजाज ने अपनी टाई उतारकर उसे रस्सी की तरह ताराचंद की जांघ पर जख्म से थोड़ा ऊपर करके बांध दिया चली। तत्काल भल भल करके बहता खून रुका। तूफानी रफ्तार से एम्बुलेंस अपनी मंजिल की ओर दौड़ लगा दी, जो कि छतरपुर वाला फार्म थी। हाशमी ने वाल क्लाक पर निगाह डाली जो कि दो बजकर दस मिनट बजा रही थी और फिर उठ खड़ा हुआ। वो रिसेप्शनिस्ट के करीब पहुंचा और उसने अर्थपूर्ण भाव से वाल क्लाक की तरफ निगाह डाली। साहब वक्त के बहुत पाबंद हैं। उसकी निगाह का मंतव्य समझती वो बोली, ऐसा पहले कभी नहीं हुआ कि वो दो बजे लंच से वापस न लौटे हों। मुझे इंतजार से कोई गिला नहीं, मैडम हाशमी बोला, लेकिन शुक्ला साहब के लिए मेरे पास जो मैसेज है वो ही पसंद नहीं करेंगे कि वो उन्हें देर से मिले। फिर आप ऐसा क्यों नहीं करते, आप उस रेस्टोरेंट में क्यों नहीं चले जा रहे जहां के साहब लंच के लिए गए हैं? अगर वो वहां मिल जाएं तो ठीक है, वरना यहीं लौट आइएगा। बहुत माकूल राय दी आपने। नाम बताइए रेस्टोरेंट का। सूजी वांग। करीब ही है। मुश्किल से। मालूम है मुझे। मैं देखता हूँ। मन ही मन रिसेप्शनिस्ट को कोसता कि क्यों उसने पहले ही उसे वो राय नहीं दी थी, वो वहां से रुखसत हुआ। खामखा सवा घंटा बर्बाद हो गया। फार्म हाउस में शुक्ला को, जो कि रास्ते में पता नहीं बेहोश हो गया था, होश में लाया गया। वो एक काफी बड़ा कमरा था जिसकी दो दीवारों में बड़ी बड़ी खिड़कियां थी, लेकिन उन पर भारी पर्दे पड़े हुए थे। कमरे में रोशनी का साधन एक छत से लटकता शेड वाला बल्ब था जो कि कमरे के उसी भाग को रोशन कर रहा था जहां की एक ऊंची टेबल पर शुक्ला पड़ा था। उसके करीब एक पहलू में शैलजा और अमरदीप खड़े थे और दूसरे में बजाज खड़ा था। एम्बुलेंस बाहर फार्म हाउस की पोर्टिको में खड़ी थी। ताराचंद को झामनानी के निर्देश पर हुक्मनी मालवीय नगर के एक प्राइवेट नर्सिंग होम में लेकर गया था। कमरे में एक कोने में लगे एक सोफे पर झामनानी, भोगीलाल और पवित्र सिंह मौजूद थे। अपनी स्थिति से वो टेबल पर पड़े शुक्ला का नजारा बाखूबी कर सकते थे, अलबत्ता उधर से उनकी तरफ निगाह दौड़ाई जाती तो तीन साए ही वो भी बड़ी मुश्किल से दिखाई देते। शुक्ला ने एक बार असमंजसपूर्ण भाव से अपने चारों तरफ देखा और फिर उठकर बैठ गया। मैं कहाँ हूँ? वो कांपते स्वर में बोला।
शुक्ला साहब बजाज मीठे स्वर में बोला, आप अपने आप को दोस्तों में समझे। तुम मुझे जानते हो? जी हाँ। तभी तो नाम लेकर पुकारा। तुम तो तुम तो सूजी वांग में थे। डॉक्टर बता रहे थे अपने आप को। जी हाँ। क्या हुआ था मुझे? वो सूप, उसमें कोई खराबी थी। थी नहीं, पैदा की गई थी। क्या मतलब? आपके सूप में एक ऐसी दवा मिलाई गई थी जो कि एन फ़ूड पॉइजनिंग के लक्षण पैदा करती है। उस दवा से इंसान की हालत मरने जैसी हो जाती है, लेकिन मरता नहीं। सबूत आप खुद है, जो कि सही सलामत यहाँ मौजूद है। वो दवा पौने से एक घंटे तक अपना गंभीर ड्रामा पेश करती है और फिर अपने आप उसका असर घटने लगता है। हमें आपसे बात करने की जल्दी थी, इसलिए उसका एंटीडोज आपको दिया गया था, वरना और आधे घंटे में आप खुद ब खुद ही भले चंगे हो जाते। तुम लोगों ने मेरा अगवा किया? हाँ। दिन दहाड़े? एक भरे पूरे रेस्टोरेंट में से? जी हाँ। इतना फैसी तरीका आजमाने की वजह? मैं कोई नेता हूँ जो कि मेरे साथ चार बॉडीगार्ड चलते होते? रात को किसी वक्त अकेला पाकर मुझे वैसे ही पकड़ लाते तो क्या प्रॉब्लम थी? दो प्रॉब्लम थी? क्या? एक तो पता नहीं कौन सी रात को आप अकेले पाए जाते? और मेरे साहब लोगों को इंतजार की आदत नहीं है। उनके हुक्म की तामील करना, उनकी किसी ख्वाहिश को अमली जामा पहनाना फौरन जरूरी होता है। आई सी। दूसरे, ये काम अगर सीधे सीधे किया जाता तो आपको मेरे साहब लोगों की ताकत और उनकी सलाहियात का अंदाजा न हो पाता। कौन है तुम्हारे साहब लोग और क्या चाहते हैं वो मेरे से? शुक्ला साहब बहुत मामूली जानकारी चाहते हैं हम आपसे। क्या? सोहल कहाँ है? शुक्ला का दिल जोर से लर्जा। सोहल? प्रत्यक्षत वो सहज भाव से बोला, कौन सोहल? वो सोहल जिसे आप अरविंद कौल के नाम से जानते हैं, जो अभी कल तक आपकी कंपनी में मुलाजिम था। मुझे नहीं मालूम था कि कौन सोहल जैसे किसी और नाम से भी जाना जाता था। जाना तो वो दर्जन भर नामों से जाता है, लेकिन उनमें से एक सोहल नाम से हमें यकीन है कि आप बाखूबी वाकिफ हैं।
तुम्हारा ख्याल गलत है। चलिए, ऐसे ही सही। आप यही बता दीजिए कि कहाँ है। इतना हमें यकीनी तौर से मालूम है कि वो मुंबई में है। हम आपसे सिर्फ ये जानना चाहते हैं कि मुंबई में वो कहाँ है। क्यों? क्यों जानना चाहते हो? इससे आपको कोई मतलब नहीं होना चाहिए। मुझे नहीं मालूम वो कहाँ है। वो मेरा एक मुलाजिम था जो कि नौकरी छोड़ गया। अब मेरा उससे क्या रिश्ता बाकी रह गया? दोस्ती और हमदर्दी का रिश्ता बाकी रह गया। शुक्ला साहब, हमें मालूम है कि आप कॉल के एम्प्लॉयर ही नहीं थे, दोस्त भी थे और हैं, हिमायती भी थे और हैं। इसलिए ये हो ही नहीं सकता कि आपको उसके मौजूदा पते की खबर न हो। हो सकता है। है। जनाब आप, तुम लोग क्या करोगे? एक ऐसी बात जो मुझे नहीं मालूम, उसे मेरे से कबूलवाने के लिए मुझे टार्चर करोगे? जान से मार डालोगे मुझे? नहीं जनाब, न टार्चर करेंगे, न जान से मार डालेंगे। हम आपको आजाद कर देंगे ताकि आप खुद सरक सरक कर अपनी मौत के करीब पहुंचे और उसका निवाला बन जाएं। मैं समझा नहीं। मैं अभी समझाता हूँ। शैलजा को इशारा किया। शैलजा ने सहमति में सिर हिलाया और फिर पीछे हटकर रोशनी के दायरे से बाहर निकल गई। जब वो वापस लौटी तो वो अपने साथ पहियों पर खड़ा एक वैसा लंबा स्टैंड लुढ़काती लाई जो कि अस्पतालों में रोगियों के बेड्स के सिरहाने मौजूद होता था। उस स्टैंड पर एक खून की थैली उल्टी लटकी हुई थी जिस पर छपा हुआ था, danger, contaminated blood, H I V positive. खतरे की वो चेतावनी पड़ते ही शुक्ला का चेहरा पीला पड़ गया। बजाज के इशारे पर शैलजा ने थैली की स्टॉप का को थोड़ा खोला। तत्काल थैली में से बूंद बूंद खून टपकने लगा और टप टप करता फर्श पर गिरने लगा। यूं जब बीस एक बूंदें गिर चुकी तो शैलजा ने स्टॉप का पूर्ववत बंद कर दी। खून टपकना बंद हो गया। शुक्ला साहब बजाज बोला, ये एड्स के रोगी जिस्म से निकला खून है। आज के तरक्की के जमाने में इस खून को ऐसे हथियार के तौर पर इस्तेमाल किया जा सकता है जो कि बहुत गहरी, बहुत घिनौनी मार करता है।
आप हमें हमारे मतलब की बात नहीं बताएंगे तो अभी ये खून इंट्रावीनस नीडल से आपके जिस्म में इंजेक्ट कर दिया जाएगा। फिर ये आपको तड़पा तड़पा कर आपकी जान ही नहीं लेगा, आप पर थू थू भी करा देगा कि इतना शरीफ और संभ्रांत लगने वाला आदमी एड्स का रोगी निकला। आपके बीवी बच्चे दोस्त यार सब आपके चरित्र पर लांछन लगाएंगे और आपसे घोर घृणा करेंगे। लोग बाग सोचेंगे, अटकलें लगाएंगे, ख्यालों के घोड़े दौड़ाएंगे कि कैसे हुआ एड्स का रोग शुक्ला साहब को। बाजारी छोकरियों की संगत करते थे या छोकरों की। इस बाबत सबसे ज्यादा सिर आपकी बीवी धुनेगी जो कि आपकी परछाई से भी बचने की कोशिश करेगी कि कहीं आप उसे भी एड्स न कर दें। कोई माशूक भी है तो। शुक्ला का धीरज छूट गया। बस करो। वो कातर भाव से बोला, भगवान के लिए बस करो। ठीक है, इसे मेरी नजरों से दूर करो। ये भी लीजिए। उसने शैलजा को इशारा किया। शैलजा ने वो स्टैंड परे सरकाया जिस पर टंगी थैली में एच आई वी पॉजिटिव खून नहीं था। खून जैसा लगने वाला वो तरल पदार्थ पानी में लाल रंग की डाई घोलकर और उसे टोमेटो सॉस से गाढ़ा करके बनाया गया था। स्टैंड रोशनी के दायरे से बाहर निकल गया तो बजाज वापस शुक्ला की तरफ आकर्षित हुआ। तो फिर मुझे उसका पता नहीं मालूम। शुक्ला जल्दी जल्दी बोलने लगा, मुझे ये पता है कि वो मुंबई में है, लेकिन मुंबई में कहाँ है ये मुझे नहीं मालूम। वो मुंबई में है ये भी उसने मुझे खुद नहीं बताया था, बल्कि एक म्यूचुअल फ्रेंड से मालूम हुआ था। फ्रेंड का नाम बोलिए। योगेश पांडे। उसे कॉल का मुंबई का पता मालूम हो सकता है। योगेश पांडे दिल्ली से गायब हो गया है। आगे बढ़िए। सुमन वर्मा। उसके पास कॉल अपना बच्चा छोड़ के गया है। उसे जरूर। सुमन वर्मा इस दुनिया से गायब हो गई है। और आगे बढ़िए। और तो मुझे कुछ नहीं मालूम। नीलम। अंधेरे में से झामनानी बोला, नीलम पूछनी। नीलम कहाँ है? मुकेश बोला, वहीं जहां कॉल है। शुक्ला बोला, कहाँ? मुंबई? हाँ। कब गई? तभी जब कॉल गया। बच्चा पीछे छोड़कर, हाँ। भले ही आपको ये नहीं मालूम, लेकिन उससे लंबी एसोसिएशन की वजह से आपको कोई ऐसा जरिया जरूर मालूम होगा जिससे कि आप बवक्त जरूरत उससे संपर्क साध सकते हैं। मैं?
वो जरिया मार्फत तुकाराम है। तुकाराम उधर चैम्बूर। छोड़िए वो भी। और तो मुझे कुछ नहीं मालूम। पक्की बात? हाँ। बजाज वहां से हटा और बिरादरी भाइयों के करीब पहुंचा। कुछ क्षण अंधेरे में खुसर-फुसर चली, फिर वो वापस लौटा। मुबारक हो जनाब, वो बोला, मेरे पास आपके लिए गुड न्यूज़ है। अच्छा, शुक्ला आशापूर्ण स्वर में बोला। साहब लोग आपके जवाबों से पूरी तरह से संतुष्ट हैं। उन्हें यकीन है कि सोहल की बाबत आपने कुछ नहीं छुपाया है। आप जो कुछ जानते थे सब सच सच कह चुके हैं। ओ, शुक्ला ने चैन की सांस ली। वो सच में ही सब कुछ कह चुका था। टार्चर या मौत से वो डरने वाला नहीं था, लेकिन एड्स के ख्याल ने ही उसके होश उड़ा दिए थे। साहब लोगों का हुक्म है कि आपको घर भेज दिया जाए, बजाज बोला। शुक्रिया, तो मैं अपने घर जा। अपने घर नहीं जनाब, बड़े घर। बड़े घर? सबसे बड़े घर, जहां एक दिन सब ने जाना होता है। क्या ये? बजाज ने उसे पॉइंट ब्लैक शूट कर दिया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। चिरागनगर के सरकारी अस्पताल की मोर्ग में तुकाराम और वागले की लाशें मौजूद थी। इरफान, शोहाब, विक्टर और आकरे मोर्ग, मुर्दाघर के वेटिंग हॉल में मौजूद थे। बाहर एक मुर्दागाड़ी खास उनके लिए बुक हुई खड़ी थी। इरफान ने उसे पहले ही बता दिया हुआ था कि लाशों को चैम्बूर के श्मशान घाट पर ले जाया जाना था, क्योंकि तुका के बाकी चार भाइयों का अंतिम संस्कार भी वहीं हुआ था। पोस्टमार्टम वाला डॉक्टर अपनी स्थापित रूटीन के मुताबिक ठीक बारह बजे वहां पहुंच गया था। तत्काल इरफान उससे मिला था तो डॉक्टर ने उसे आश्वासन दिया था कि बावजूद इसके कि उस रोज मोर्ग में हद से ज्यादा काम था, वो उसे एक बजे तक फारिग कर देगा। डॉक्टर ने ही उसे बताया था कि पिछले तीन दिनों में वहां सोलह लाशें पहुंची थी। उनमें से पांच अभी भी वहां मौजूद थी क्योंकि उनकी शिनाख्त नहीं हो पाई थी। ऐसी लाशों की शिनाख्त का एक खास वक्त तक ही इंतजार किया जाता था और फिर उन्हें लावारिस करार देकर या तो सरकार ही उनका अंतिम संस्कार कर देती थी या फिर उन्हें ऐसे कामों में रुचि लेने वाली किसी धर्मार्थ संस्था को सौंप दिया जाता था।
एक बजकर दस मिनट तक अपने वादे के मुताबिक डॉक्टर ने उन्हें फारिग कर दिया। पोस्टमार्टम रिपोर्ट की एक कॉपी और सुपर्दगी के सर्टिफिकेट के साथ लाशें उन्हें सौंप दी गई। लाशों को सफेद चादरों में लपेटकर उनके सिरों को आपस में सी दिया गया था। इरफान ने बाहर मुर्दागाड़ी वालों को संकेत किया तो उन्होंने अपनी देखरेख में लाशों को मुर्दागाड़ी में लदवाया। आकरे और शोहाब लाशों के साथ मुर्दागाड़ी में सवार हो गए। इरफान विक्टर के साथ उसकी टैक्सी में सवार हुआ और फिर मुर्दागाड़ी और टैक्सी आगे पीछे चलती चैम्बूर के श्मशान घाट की तरफ रवाना हुई। इरफान पूरी तरह से सावधान और चौकन्ना था, इसलिए उसे गारंटी थी कि मुर्दाघर से कोई उनके पीछे लगता तो उसकी खबर उसे जरूर लगती। वैसे उसे उम्मीद नहीं थी कि कोई ऐसा कदम उठाता, क्योंकि पीछे मुर्दाघर में उसने इस बात को खूब प्रचारित कर दिया था कि लाशों को चेंबूर ले जाया जाना था। है कोई पीछे? फिर भी उसने विक्टर से पूछा। विक्टर ने इनकार में सिर हिलाया। बढ़िया। मुर्दागाड़ी चैम्बूर के श्मशान घाट पहुंची। वहां इरफान के इकट्ठे किए दस आदमी कैसी भी स्थिति के लिए, खून खराबे के लिए भी पूरी तरह से तैयार थे। वो आदमी किसी एक जगह जमघट लगाने की जगह सारे श्मशान घाट में फैले हुए थे। शोहाब, विक्टर और आकरे लकड़ी तुलवाने चले गए तो एक आदमी लापरवाही से टहलता हुआ पीछे अकेले रह गए इरफान के पास पहुंचा। उस आदमी का नाम बुझेकर था और वो भी इरफान की तरह तुका का खास आदमी था। क्या पोजीशन है? इरफान धीरे से बोला। चार पुलिस वाले यहाँ मौजूद हैं। बुझेकर बोला, सादे कपड़ों में? जाहिर है, वर्दी में होते तो तेरे को भी दिखाई देते। पहचाना कैसे? मिजाज से, जूतों से। ये लोग वर्दी उतारकर सादे कपड़े पहनते हैं तो जूते भूल जाते हैं, या दूसरी जोड़ी रखते ही नहीं होंगे। सरकारी माल से ही काम चलाते होंगे। एक के पास वायरलेस रिसीवर है, दो के पास रिवॉल्वरें हैं। चार ही जने हैं तो जरूर सोहल के अकेला पहुंचने की उम्मीद कर रहे होंगे। भीतर चार जने हैं, वैसे दर्जन से ऊपर हैं। बाकी कहाँ हैं? कुछ मशान घाट के ऑफिस में बैठे हुए हैं, कुछ गेट पर हैं।
और और भी है। कौन? कई हैं, लेकिन कौन है, नहीं मालूम। आदमी भी या तो बाहर के हैं, या एक को छोड़ के ऐसे लोकल हैं, जिन्हें मैं नहीं पहचानता। एक को पहचानता है? हाँ। जीवराज हुमने नाम है उसका। कभी कंपनी के बॉस लोगों का हुक्का भरता था, अब पता नहीं क्या करता है। अब कौन सा नया कुछ करता होगा? ठीक बोला। वो क्या है कि इधर एक फू फा वाला आदमी भी है, जो सूरत से बिहारी या यूपी वाला मालूम होता है। वो बाहर एक हरे रंग की फोर्ड एस्कार्ट में बैठा हुआ है। उसके साथ एक बहुत ही हसीन नौजवान लड़की है। लड़की एक बार भी कार से बाहर नहीं निकली, लेकिन वो भीतर का एक चक्कर लगा गया। उसके भीतर आते ही कितने ही आदमी अदब से अटेंशन हो गए थे। होने से तो उसने बात भी की थी। कौन होगा ये फू फा वाला आदमी? है कोई दादा ही, लेकिन इधर का नहीं है, कहीं बाहर से आया है। इन लोगों को पुलिस की खबर है? होगी ही। जब हमें है तो उन्हें क्यों नहीं होगी? दोनों पार्टियों का मिशन जुदा है। पुलिस की कोशिश सोहल को गिरफ्तार करने की होगी, जबकि दूसरी पार्टी तो देखते ही गोली मार देने की तमन्नाई होगी। इतने पुलिस वालों की मौजूदगी में? मैं बोला, तमन्नाई तमन्नाई होगी। हर तमन्ना तो पूरी नहीं होती ना। वो तो है। खास तौर पर किसी श्मशान घाट पर सोहल की लाश गिरा देने की तमन्ना। इरफान ने सहमति में सिर हिलाया। अपने पंडित जी कहाँ हैं? फिर वो बोला, यही है। जब चिताएं चुन ली गई देखेंगे तो प्रकट हो जाएंगे। हूँ। फोर्ड एस्कार्ट में जो लड़की ब्रजवासी के साथ कार की पिछली सीट पर बैठी हुई थी, उसका नाम शिवांगी शाह था। वो लगभग 22 साल की बहुत ही हसीन और बहुत ही या बनी हुई लड़की थी, जो कि भाई के गैंग की मुंबई में सक्रिय सदस्य थी। उसके अलावा वो एक ऐसी हाई प्राइस्ड कॉलगर्ल थी जिसके रेट हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता था। ब्रजवासी ने असल में उसे भाई से किसी और इस्तेमाल के लिए हासिल किया था, अलबत्ता उस पर पहली निगाह पड़ते ही उस इस्तेमाल को भूलकर वो घुटनों तक लार टपकाने लगा था। वहां श्मशान घाट पर वो उसके किस काम आ सकती थी, ये बात उसके जेहन में स्पष्ट नहीं थी। लेकिन फिर भी किसी अज्ञात भावना से प्रेरित होकर वो उसे वहां साथ ले आया था।
चिकनी चकोरी का साथ ही सही उसने सोचा था। तभी उसने हुमने को कार की तरफ बढ़ते देखा। ब्रजवासी ने कार का उसकी तरफ का शीशा गिरा दिया। बाप खिड़की की करीब पहुंचकर हुमने बोला, वो तो नहीं लगता कि आएगा। आएगा। ब्रजवासी बोला, जरूर आएगा। ऐन मौके पर आएगा जबकि चिता तैयार हो चुकी होगी और सिर्फ उसे आग देना ही बाकी रह गया होगा। चिता तैयार है, दोनों चिताएं तैयार हैं और जो लोग उनके इर्द गिर्द मौजूद हैं उनकी सूरतों से नहीं लगता कि उन्हें किसी का इंतजार है। ऐसा कैसे हो सकता है? ऐसी है यानी कि हमें झूठी खबर मिली थी कि सोहल तुकाराम को अपने पिता की जगह मानता था। वो खबर तो सौ टांक सच है बाप, किधर से भी पूछ लो। ऐसा है तो वो जरूर आएगा। तुका का सच में ही दुनिया में कोई नहीं है तो उसकी चिता को अग्नि देने का काम जरूर वो ही आकर करेगा। बाप, उधर एक पंडित है। पंडित? धोती कुर्ते वाला, माथे पर तिलक, गले में जनेऊ और रुद्राक्ष की माला वाला। मुझे तो लगता है कि अंतिम संस्कार की खातिर जो करना होगा वो ही करेगा। ऐसा कैसे हो सकता है? तभी कोली दौड़ता हुआ वहां पहुंचा। लाशें वो हांफता हुआ बोला, चिता पर लिटाई जा रही है। और सोहल? हमने बोला, नहीं आया। उससे मिलता जुलता भी कोई नहीं आया। न मिलता जुलता भी कोई नहीं आया। बाप, कुछ गड़बड़। ब्रजवासी के माथे पर बल पड़े, उसके होंठ भिंचे। फिर वो जल्दी जल्दी शिवांगी को कुछ समझाने लगा। समझ गई, आखिरकार वो बोला। हाँ। शिवांगी बेहिचक बोली। कर लेगी? हाँ, आराम से। हम भी तेरे ड्रामे को सहारा देंगे। फिर क्या बात है, अब पहुंच। शिवांगी कार से बाहर निकली और श्मशान घाट के भीतर की तरफ लपकी। ब्रजवासी भी कार से निकलकर उसके पीछे हो लिया। फिर उन दोनों के पीछे हुमने और कोली लपके। फासले से ही उन्हें पंडित के हाथ में एक जलती लड़की दिखाई दी जिसे कि वो चिताएं जलाने के काम में लाने के लिए तैयार था। ठहरिए, शिवांगी उच्च स्वर में बोली, ठहरिए, भगवान के लिए ठहरिए।
सबकी निगाहें उस सुंदरी की तरफ घूमी जो बदहवास सी चिताओं के प्लेटफॉर्म की तरफ भागी चली आई थी। शिवांगी करीब पहुंची तो लपक कर प्लेटफॉर्म पर चढ़ गई। मामाजी कौन से हैं? वो परेशान हाल लहजे से बोली। मामाजी। इरफान के माथे पर बल पड़े। मधुकर राव वागले। आपके मामा? हाँ, मैं उनकी बड़ी बहन की लड़की हूँ। रत्नागिरी से आई हूँ। पुलिस के पास गई तो बोला गया मुर्दाघर जाओ। मुर्दाघर गई तो बोला गया चैम्बूर के श्मशान घाट जाओ। भगवान का लाख लाख शुक्र है कि मैं वक्त पर पहुंच गई। क्या करने के लिए? मामाजी के अंतिम दर्शन के लिए। उनके पिता समान तुकाराम जी के अंतिम दर्शन के लिए। अब जबकि मैं वक्त रहते यहाँ पहुंच ही गई हूँ तो मुझे अंतिम दर्शन तो करा दीजिए। शहाब ने इरफान को कोहनी मारते हुए उसकी तरफ देखा। मुझे तो इरफान दबे स्वर में बोला, वागले की रत्नागिरी में रहती किसी बहन की खबर नहीं। बाई विक्टर बोला, प्लेटफॉर्म से नीचे उतर जाओ ताकि पंडित जी अपना काम कर सकें। मैं नहीं उतरूंगी। शिवांगी दृढ़ता से बोली, मुझे मामाजी के अंतिम दर्शन कराइए वरना। विक्टर ने इरफान की तरफ देखा। क्या वरना? इरफान बोला, वरना मैं चिता में कूद कर अपनी जान दे दूंगी। इरफान हकबकाया। पागलों जैसी बात न कर, लड़की। शोहाब बोला, और नीचे उतर। लेकिन क्यों? क्यों? क्यों आप लोग मेरी इतनी सी विनती स्वीकार नहीं कर रहे? अरे, लाशें बहुत बिगड़ी हुई है। तुम्हारे से सूरतें नहीं देखी जाएगी। देखी जाएंगी। देखने से मैं सदमे से मर भी जाऊं तो कोई गम नहीं। अरे, लाशें कफन में सिली हुई है। सिलाई उधेड़िए। अभी सब राख हो जाना है, फिर क्या फर्क पड़ता है कि कफन सिला हुआ है या उधड़ा हुआ है? पड़ता है। आकरे बोला, लाश की नाकदरी होती है। ऐसा मिट्टी खराब करने वाला काम अब नहीं किया जा सकता। आप जो मर्जी कह लीजिए, मैं अंतिम दर्शन किए बिना यहाँ से नहीं टलने वाली। अब सब लोग खामोश हो जाएं। एकाएक पंडित बोला। सब खामोश हुए। बिटिया पंडित शिवांगी की तरफ घूमा, क्या नाम है तेरा? शिवांगी। बेटी, तुझे गलतफहमी हुई है। जो नाम अभी तूने लिए, ये उनमें से किसी की लाशें नहीं हैं। क्या हम ठीक कह रहे हैं?
लाशें तुकाराम और वागले की नहीं है। नहीं है। तो किन की है? नाम हमें याद नहीं, लेकिन इतना याद है कि नाम वागले या तुकाराम नहीं है। हमें लगता है कि तुम गलत जगह आ गई हो। मुंबई में तो दर्जनों श्मशान घाट है। शायद तुम कहीं और जाना चाहती थी। ओहो, तो अब ये पैंतरा बदल रहे हैं आप मेरे खिलाफ? ये कोई पैंतरा नहीं है बेटी। अब तो मेरा लाशों की सूरतें देखना और भी जरूरी हो गया है। तुम नादान हो और बेवजह जिद कर रही हो। सब लोग कान खोल कर सुन लें, मैं लाशों की सूरतें देख कर रहूंगी। अगर किसी ने मेरे इस काम में अड़ंगा डाला तो मैं पुलिस के पास जाऊंगी। ये तो हद हो गई ढिठाई की। अरे जालिमो! एकाएक ब्रजवासी बोला, लड़की को हलकान करके क्या तुम्हें कोई अंदरूनी खुशी हासिल हो रही है? क्या तुम लोगों के दिल पत्थर के हैं जिस पर के बेचारी के विलाप का कोई असर नहीं हो रहा? तब तक लापरवाही से टहलते तीन चार पुलिसिए भी वहां पहुंच चुके थे। क्या हर्ज है? एक पुलिसिया बोला, एक मिनट की तो बात है। यूं लड़की को कोई तसल्ली मिलती है तो मिलने दीजिए। लेकिन इरफान ने कहना चाहा, मेरा नाम इंस्पेक्टर खरे है। एकाएक एक दूसरा पुलिसिया अधिकारपूर्ण स्वर में बोला, मैं आपको हुक्म देता हूं कि आप दो दो कदम पीछे हट जाएं। हुक्म की तामील हुई। आप इंस्पेक्टर शिवांगी की तरफ घूमा कीजिए जो करना चाहती है। सहमति में सिर हिलाती शिवांगी आगे बढ़ी। उसने एक लाश के चेहरे के इर्द गिर्द से दोनों हाथों में चादर थामी और उसे एक जोर का झटका दिया। एक ही झटके में चादर के ढेरों टांके उधड़ गए। वही सलूक उसने दूसरी चादर के साथ किया। ब्रजवासी ने हुमने को इशारा किया। हुमने लपक कर प्लेटफॉर्म पर चढ़ गया। ये वागले की लाश नहीं है। हक्का बक्कासा वो बोला, ये तुका की लाश नहीं है। और हम क्या कह रहे थे? पंडित बोला। इंस्पेक्टर खरे ने भी दोनों लाशों का मुआयना किया। फिर उसका चेहरा बेहद गंभीर हो उठा। आप फिर वो कर्कश स्वर में पंडित से बोला, इधर मेरी तरफ देखिए। फरमाइए। पंडित सहज भाव से बोला, ये लाशें तुकाराम और वागले की क्यों नहीं है?
क्यों होनी चाहिए? क्योंकि क्योंकि इंस्पेक्टर से जवाब देते ना बना। आप कौन है? फिर वो बोला। हमारा नाम पंडित भोजराज शास्त्री है। हम मलाड के आचार्य बैकुंठ राव अचरेकर द्वार संस्थापित विधवा आश्रम के वर्तमान संचालक हैं। बूढ़ी माइयों की सेवा के अलावा जो सामाजिक और धार्मिक जिम्मेदारी हमने अपने ऊपर ली है, वो लावारिस मरने वाले हिंदू भाइयों का गरिमा, मर्यादा और सम्मान के साथ अंतिम संस्कार कराना है। ये लावारिस लोगों की लाशें हैं। जी हाँ, दोनों बेचारे रेल से कट कर मरे। फिर तो पोस्टमार्टम हुआ होगा, डेथ सर्टिफिकेट जारी हुआ होगा। हाँ, दिखाइए। पंडित ने इरफान की तरफ इशारा किया तो उसने वो कागजात इंस्पेक्टर को सौंपे। ये लोग कौन है? इंस्पेक्टर ने पूछा। वॉलंटियर है, सेवा कार्य से रुचि रखते हैं, हमारी निशुल्क निस्वार्थ सहायता करते हैं। हूँ। इन कागजात में तो इनके नाम दिनेश धीमरे और सत्यनारायण गुहा लिखे हैं। शुक्र है ठीक से लिखा पढ़ लिया आपने, वरना कहते कि तुकाराम और वागले लिखे हैं। पंडित जी, पंडित जी, आप खुदा के बंदे हैं, यूं तंज कसना आपको शोभा नहीं देता। पंडित खामोश रहा। आपने इंस्पेक्टर बोला मृत्यु पंजीकरण रजिस्टर में ये नाम लिखवाए हैं, बताओ भाई। पंडित बोला। जी हाँ। आकरे बोला नाम लिखाए बिना तो लकड़ी नहीं मिलती, वहां तो पहले रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता है और फिर। एन उसी वक्त वहां से कई मील दूर वर्सोवा की मछुआरों की बस्ती में बने लगभग खाली श्मशान घाट में विमल तुका और वागले का अंतिम संस्कार करा रहा था, जिन्होंने कभी माता वैष्णो देवी के दरबार में उसकी और नीलम की शादी करवाई थी और उन्हें नई जिंदगी दी थी, उन्हें वो चिता की लपटों के हवाले कर रहा था। भाग्य की कैसी विडंबना थी कि उसकी और सिर्फ उसकी खातिर बारी बारी चार भाइयों ने अपनी जान दी थी और खुद वो तुका को कभी कुछ नहीं दे सका था, उसकी हिफाजत तक नहीं कर सका था। कभी तुका ने उसके मुर्दा जिस्म में जान फूकी थी, कल वो तुका की जिंदगी के चिराग को बुझने से नहीं रोक पाया था। तुका के पास उसे देने के लिए जिंदगी जैसा नायाब तोहफा था और खुद वो मौत का ताजिर था। एकाएक उसके कानों में तुका की आवाज गूंजी।
इंसान की पहचान इस बात से भी होती है कि वो ही विपरीत परिस्थितियों को अपने अनुकूल बना सकता है। पशु ही परिस्थितियों के अनुकूल होने हैं, बेटा, इंसान नहीं। वक्त की मार के आगे हथियार डालकर परिस्थितियों के अनुकूल बनते चले जाने की कोशिश न कर, बल्कि परिस्थितियों को अपने अनुकूल बनाकर दिखा। हालात से जूझने की कुव्वत पैदा कर अपने में। हौसलामंद बन। कमजोर न बन, नाउम्मीद न हो। हिम्मत न हार, उठकर अपने पैरों पर खड़ा हो और दुश्वारियों से हाथ मिलसा। बादलों की तरह गरज। सोते से जाग जा। खड़ा हो जा। खड़े का खालसा बन जा, खालसा बन जा। नीलम ने हौले से विमल के कंधे पर हाथ रखा। विमल उठकर खड़ा हुआ। उसने एक निगाह आग के धधकते शोलों पर डाली और फिर बोला, मैं आऊंगा। मैं आऊंगा, तुका, मैं आऊंगा। तू मेरे से दूर नहीं जा सकता। तू नहीं आ सकता तो मैं आऊंगा। नीलम ने उसकी बाह पकड़कर खींची। विमल उसके साथ खिंचता चला गया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। लानत। ब्रजवासी कलप रहा था सौ बार लानत। कितनी आसानी से बेवकूफ बन गए हम लोग। कैसे सहज ही उल्लू बना दिया गया हमें। बाप हमने दबे स्वर में बोला, उन हालात में कोई दूसरा भी होता तो ऐसी उल्लू बनता। नहीं बनता। वो लाशें क्लेम करने वालों की जगह लाशों पर निगाह रखता तो नहीं बनता। वो इस बात पर भी शक करता कि क्यों वहां मुर्दाघर में बहानों से इस बात का जिक्र किया जा रहा था कि अंतिम संस्कार के लिए लाशों को चैम्बूर के श्मशान घाट पर ले जाया जाना था। ऐसा इसलिए किया गया था ताकि हम अपनी सारी तवज्जो वहीं लगा देते। हमने मुर्दागाड़ी वहां पहुंचती देखी, उन लोगों को वहां पहुंचते देखा जो लाशों की सुपुर्दगी के लिए मुर्दाघर पर मौजूद थे, तो हम कूद कर इस नतीजे पर पहुंच गए कि लाशें तुकाराम और वागले की थी और लगे इंतजार करने सोहल वहां नुमाया होने का। तौबा! क्योंकर हमने सोच लिया था कि सोहल को मारना इतना आसान था। वो ऐसी छोटी छोटी बातों में फंसने वाला बंदा होता तो अब तक सौ बार मर चुका होता। हम वहां चैम्बूर में डुप्लीकेट लाशों के साथ उल्लू बनते रहे और वो चुपचाप पता नहीं कहाँ अपने मोहसिनों का अंतिम संस्कार कराता रहा।
हमने को ये बात बड़ी राहत दे रही थी कि उस वाक्य का तबसरा करते वक्त वो हम का इस्तेमाल कर रहा था, नाकामी के लिए उन पर गरज बरस कर उन्हें जिम्मेदार नहीं ठहरा रहा था। हमारी सोच बहुत ठीक थी, ब्रजवासी बोला, लेकिन अफसोस की इतनी उम्दा बात को हम कैश न कर सके। हमने ये न सोचा कि जो बात हमें सूझी थी वो सोहल को भी सूझनी थी और फिर उसने उसका कोई तोड़ जरूर निकालना था। कल के एयरपोर्ट के वाक्य की कामयाबी से बौरा कर हमने अपने आप को बहुत ज्यादा करके आका और सोहल को बहुत कम करके आका। ऐसा न होता तो हम उस रास्ते न चल दिए होते जो कि हमें दिखाया गया। बाप हमने दबे स्वर में बोला, कौन सोच सकता था कि मुर्दाघर से यूं खड़े पैर दो जुदा लाशें हासिल की जा सकती थी? ये भी तो हो सकता था कि आज उस मुर्दाघर में तुका और वागले की लाशों के अलावा और कोई लाश मौजूद ही न होती। क्यों नहीं, क्यों नहीं? तब पहली बार ब्रजवासी चिढ़कर बोला, होने को तो ये भी हो सकता था कि सोहल पर बिजली गिर पड़ती, ये भी हो सकता था कि वो रात को सोता तो सुबह उठ न पाता, या उसे मलेरिया या टाइफाइड हो जाता जो कि जानलेवा साबित होता। ठीक। हमने के मुंह से बोल न फूटा। वाह, क्या कहानी गढ़ी। लावारिस लाशों का क्रियाक्रम कराने का परोपकारी काम करते हैं वो साले पंडित फौजराज शास्त्री जी। पता नहीं मलाड में ऐसा कोई विधवा आश्रम है भी या नहीं जिसका कि वो अपने आप को संचालक बताता था। है बाप। ब्रजवासी ने घूर कर उसे देखा। मेरे को मालूम। पहले वो आश्रम अचरेकर करके एक बूढ़ा भीड़ चलाता था जिसे कि गजरे साहब के हुक्म से जो लोग मलीर से होटल सीव्यू में पकड़ कर लाए थे उनमें से एक लोग मैं भी था। गजरे साहब अचरेकर से सोहल का पता पूछना मांगता था, पर पता बताने की जगह उसने शीशे से अपना गला काट कर सबके सामने खुदकुशी कर ली थी ताकि सोहल की बाबत पूछताछ का वो सिलसिला किसी मुकाम पर न पहुंच पाता। हूँ। तो वो भी जिसे तू अचरेकर बोला, सोहल का कोई हिमायती था। बड़ा तगड़ा। तभी तो सोहल का पता बोलने की जगह जान दे दी। कमाल है। फिर तो ये आदमी जादूगर हुआ। जरूर उसका ऐसा ही जादू उस पंडित भोजराज शास्त्री पर भी सवार था जो वो हमें धोखा देने की साजिश में शरीक हुआ। बाप, जरूरी नहीं है उस अंदरूनी बात मालूम हो। वो सच में ही परोपकार का वो काम करता है। और उसके साथ जो लोग वहां जमा थे वो सच में ही वॉलंटियर थे? हो सकता है बाप।
यानी कि जरूरी नहीं कि वो भी सोहल का अचरेकर जैसा ही मुरीद हो और उसका मौजूदा अतापता जानता हो। हाँ बाप। यानी कि सोहल तक पहुंचने के लिए उस पर हाथ डालना बेकार है। हाँ बाप। दोनों तरीकों से। दोनों तरीकों से? या तो वो कुछ जानता नहीं होगा, जानता होगा तो बताएगा नहीं। वो बूढ़ा आदमी? अचरेकर उससे भी बूढ़ा था बाप। अस्सी के पेटे में था। यानी कि और चंद दिनों में वैसे ही मर जाने वाला था। इसीलिए खुदकुशी करना गवारा कर सकता था। वो पंडित तो अभी साठ से भी नीचे जान पड़ता था। अव्वल तो वो तेरे अचरेकर जैसी कोई कोशिश करेगा नहीं, करेगा तो हम उसकी कोशिश कामयाब नहीं होने देंगे। तेरे साहब गजरे को नहीं पता था कि अचरेकर खुदकुशी कर लेगा, वरना वो इस बाबत यकीनन कोई एहतियात बरतता। हमें पता है, हम एहतियात बरतेंगे। साहब, टोकस दबे स्वर में बोला। हाँ। मायाराम के बयान में किसी पंडित भोजराज शास्त्री का जिक्र नहीं था, किसी अचरेकर का भी जिक्र नहीं था। वो शायद इसलिए नहीं था क्योंकि वो मर चुका था। लगता है मेरी पलटन में से कोई उस पंडित पर हाथ डालने के हक में नहीं है। कुछ बोला। ठीक है, बाद में देखेंगे इस पंडित को। जब तक और रास्ते हमारे सामने खुले हैं तब तक उसे अभयदान। हमने और कोली ने साफ साल चैन की सांस ली। तभी फोन की घंटी बजी। ब्रजवासी ने फोन रिसीव किया। वो कुछ क्षण फोन पर हाँ हूं करता रहा और फिर उसे वापस क्रेडल पर रख दिया। अच्छी खबर है, फिर वो बोला। सबकी प्रश्नसूचक निगाहें उस पर टिकी। दिल्ली से फोन था, ब्रजवासी बोला, अच्छी खबर है, सोहल का एक और अंग भंग हो गया। जी, टोकस बोला। उसके एक और हिमायती का काम तमाम हो गया। किसका? गैलेक्सी वाले शुक्ला का। ओ, अब हमने भी अच्छी खबर दिल्ली भेजनी है। ब्रजवासी शिवांगी कर तरफ घूमा, सुन रही है? हाँ। आज ही की तारीख में?
यस, डैडी। आज ही की तारीख में। Asterisk asterisk asterisk. Vimal hotel Sea View में दिल्ली से काल के इंतजार में टेलीफोन के सिरहाने मौजूद था। चार बजने में अभी वक्त था। उसने शोहाब को बुलाया। कल क्या हुआ? उसने पूछा। कल अपने फिक्स्ड टाइम पर हमारा आदमी उधर नहीं पहुंचा था। शोहाब बोला। अच्छा, तो फिर तुमने क्या किया? एक तो मैंने सात नंबर कमरा ही देखा जो कि छोटा अंजुम की गैरहाजिरी की वजह से कल ग्यारह बजे के बाद भी अवेलेबल था। क्या देखा? कोई खास खूबी नहीं है उसमें, सिवाय इसके कि वो थोड़ा बड़ा है, उसमें एक रेफ्रिजरेटर रखा है और उसके कदरन बड़े बाथरूम में सोना बाथ, सुआना बाथ फिक्स है। बस। उसकी एक खिड़की इमारत के पिछवाड़े की गली में खुलती है, लेकिन खिड़की में लोई की मजबूत ग्रिल फिक्स है, यानी कि अगर कोई खास जरूरत आन पड़े, जैसे कि उधर पुलिस की रेड हो जाए, तो उस खिड़की को वहां से निकासी का जरिया नहीं बनाया जा सकता। नहीं बनाया जा सकता। और और मैंने वहां हासिल कॉलगर्ल सर्विस का सिस्टम और इंतजाम स्टडी किया। यूं एक खास बात मेरी जानकारी में आई। क्या? वहां लोग ग्रुप में जाते हैं, जैसे परसों हम तीन जने गए थे तो ऊपर पहुंचने के बाद अगर उनका मन चाहे तो वो लड़कियों की आपस में अदल बदल भी कर लेते हैं। ऐसे ख्वाहिश होने पर वो अपनी पसंद की लड़की के पास चले जाने को और अपनी लड़की को दूसरे के हवाले कर देने को आजाद हैं। इससे हमें क्या फायदा? फायदा है न, सर। यूं बवक्त जरूरत सात नंबर कमरा हासिल होना ज्यादा मुमकिन हो जाता है। मैं अभी भी नहीं समझा। फर्ज कीजिए हम चार जने उधर जाते हैं, नीचे से चार लड़कियां पसंद करके ऊपर पहुंचते हैं, तो ग्यारह बजे से पहले किसी वक्त हम में से किसी के तो पल्ले सात नंबर कमरा पड़ने की संभावना होगी। अगर ऐसा हो जाता है तो वो कमरा हम में से किसी को भी हासिल हो, आप वहां जा सकते हैं और दूसरा जना आपके कमरे में जा सकता है। वहां बारह कमरे हैं। हो सकता है हम चारों में से भी किसी को सात नंबर कमरा न मिले। कभी तो ऐसा इत्तफाक होगा जनाब कि वो कमरा हम में से किसी को मिल जाएगा। घंटावार शिफ्टों में से एक शिफ्ट में नहीं तो दूसरी में, आज नहीं तो कल। सीधे ही कमरा नंबर सात की मांग नहीं की जा सकती? शायद की जा सकती हो, लेकिन ऐसा करना इस बात पर मुनहसर करता है कि आपके मन में क्या है।
अभी तो मुझे खुद नहीं मालूम कि मेरे मन में क्या है। जनाब, मैंने देखा है कि वहाँ आने वालों में लड़की के मामले में चायस है, कमरों के मामले में चायस नहीं है। सिवाय छोटा अंजुम के जिसे कि सात नंबर कमरा ही माँगता है। जी हाँ, सिवाय छोटा अंजुम के। सात नंबर कमरे जो फर्क मैंने आपको बताए, अगर उनको खातिर में न लाया जाए तो उधर के सारे कमरे एक जैसे हैं। आई सी। तभी फोन की घंटी बजी। विमल ने झपट कर फोन उठाया। शोहाब चुपचाप वहाँ से रुखसत गया। हल्लो विमल माउथपीस में बोला। बाप मुबारक अली की आवाज आई, बहुत बुरी खबर है। अभी और भी? हाँ। अब क्या हुआ? तेरा वो शुक्ला साहब, गैलेक्सी वाला। क्या हुआ शुक्ला साहब को? खलास। अरे क्या हुआ उन्हें? कोई एक्सीडेंट हुआ या दिल का दौरा पड़ा? गोली मार दी। वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, शूट कर दिया। दाता। पहले कुशवाहा, फिर सुमन, फिर तुकाराम और वागले, अब शिवशंकर शुक्ला। कौन था जो यूँ चोट दर चोट कर रहा था? छोटा अंजुम, बिरादरी भाई, या दोनों का कोई गठबंधन? वो एक नई संभावना थी जो उसे पहले नहीं सूझी थी। भाई अगर सोहल की तरफ दोस्ती का हाथ बढ़ा सकता था तो झामनानी एंड कंपनी की तरफ क्यों नहीं बढ़ा सकता था? यानी कि छोटा अंजुम का कसम खाकर बोला गया सच कि भाई ने तुका और वागले का कत्ल नहीं कराया था, सच भी हो सकता था और झूठ भी, क्योंकि उसे मालूम रहा होगा कि वो काम दिल्ली के बिरादरी भाइयों की शह पर हुआ था, हुआ हो सकता था। वो बात उसे जंची। एक ही शख्स के सोहल के दो दुश्मन दोस्त बन गए हो सकते थे। बाप लाइन पर है। मुबारक अली की व्यग्र आवाज उसके कान में पड़ी। हाँ। विमल बोला, कब हुआ ये? हाशमी तो शुक्ला साहब से मिलने जाने वाला था। हाशमी गया था पर शुक्ला साहब, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में, लंच पर निकल गया था। लंच पर गया शुक्ला साहब वापस न लौटा, पहले ही मार डाला गया। दिन दहाड़े? ऐसी है बाप। पता कैसे लगा? हाशमी बताता है। मैं उसको फोन देता है। कुछ क्षण बाद हाशमी की आवाज आई।
शुक्ला साहब का वो बोला कनाट प्लेस के सूजी वांग नाम के चाइनीज रेस्टोरेंट से बड़ी दिलेरी से और बड़ी चालाकी से स्कीम बनाकर अगवा कर लिया गया था। लंच के दौरान उनकी तबीयत गंभीर रूप से खराब हो गई थी। रेस्टोरेंट में मौजूद मुकेश बजाज करके एक ग्राहक ने खुद को डॉक्टर बताकर अपने नर्सिंग होम से एक एंबुलेंस मंगवाई थी। उसके कहने पर रेस्टोरेंट के मैनेजर ने जिस नंबर पर फोन किया था और जहां से आनन फानन एम्बुलेंस आ भी गई थी, वो नंबर एक नज़दीकी पब्लिक टेलीफोन बूथ का निकला था। यानी कि सब पहले से तैयारशुदा साजिश थी? जी हाँ। जान पड़ता है कि शुक्ला साहब की एकाएक तबीयत खराब होना भी पहले से तैयारशुदा एक साजिश का हिस्सा था। अलबत्ता ये नहीं मालूम कि उनकी तबीयत खराब की जाने का सामान कैसे गया था। आगे बढ़ो। चश्मदीद गवाहों का कहना है कि एम्बुलेंस की रवानगी के वक्त एक और साहब वहां पहुंचे थे जो कि शुक्ला को अपना दोस्त बताते हुआ जबरन उसके साथ एम्बुलेंस में सवार हो गए थे। एम्बुलेंस के सूजी वांग से रवाना होने के और लाशों की तुगलकाबाद फोर्ट के करीब से बरामदी के बीच क्या हुआ था, अभी कोई नहीं जानता। लाशें। लाशें बोला? जी हाँ। शुक्ला साहब के साथ साथ उनके उस दोस्त का भी कत्ल हो गया था। उसको ब्लड प्रेशर नापने के आले से दम घोंट कर मारा गया था। दोनों लाशें तुगलकाबाद फोर्ट के करीब लावारिस खड़ी उसी एम्बुलेंस में से बरामद हुई थी जो कि पीछे सूजी वांग पहुंची थी। जनाब, पुलिस की तफ्तीश से तस्दीक हुई कि वो एम्बुलेंस चोरी की थी। दूसरे मकतूल की शनाख्त नहीं हुई? फौरन हुई। इसलिए क्योंकि वो सीनियर मीडिया पर्सन थे और दिल्ली में शुक्ल साहब से भी ज्यादा मकबूल थे। कौन थे? जगत नारायण, हिंदुस्तान टाइम्स के senior editor. Oh my God, वो भी गए? आप जानते हैं उन्हें? पहचानता हूँ। शुक्ला साहब के घर में हुई क्रिसमस ईव की पार्टी में मिले थे। लेकिन दुश्मनों की उनसे क्या अदावत हुई? लगता है वो तो इसलिए मार डाले गए क्योंकि शुक्ला साहब के साथ जो बीती थी वो खामखा उसके गवाह बन गए थे। यानी कि गेहूं के साथ घुन की तरह पिस गए? ऐसा ही जान पड़ता है। लेकिन करतूत किसकी थी ये? मालूम नहीं। पुलिस के पास फिलहाल इस बाबत कोई क्लू नहीं है, लेकिन एक थ्योरी है। क्या?
आजकल संपन्न व्यापारियों के, उद्योगपतियों के अगवा और फिरौती की बहुत वारदात होने लगी है। पुलिस का कहना है कि फिरौती हासिल करने की नीयत से ही शुक्ला साहब का अगवा किया था, लेकिन ऐन मौके पर जगत नारायण के फच्चर फंसा देने की वजह से नौबत खून खराबे की आ गई थी। मुझे यकीन नहीं। यकीन तो हमें भी नहीं, लेकिन हामी जानबूझकर खामोश हो गया। अब सुमन की लाश का क्या होगा? शुक्ला साहब की जगह अब कौन जाकर? जनाब हाशमी जल्दी से बोला, उसका इंतजाम एक खुदाई मदद के तौर पर अपने आप हो गया है और बहुत उम्दा हो गया है। क्या हुआ? प्रदीप बाहरी नाम के एक लड़के ने पुलिस के पास पेश होकर सुमन बीबी की लाश क्लेम कर ली है। प्रदीप, वो डॉक्टर, सुमन का बॉयफ्रेंड, जिससे कि वो शादी का इरादा रखती थी, वही वो बेचारा आज ही कलकत्ते से वापस लौटा था और सुमन के अंजाम से ऐसा आंदोलित हुआ था कि लगता था कि वो भी सुमन के साथ ही मर जाने वाला था। जनाब, उसने सुमन की बाबत बड़ा इंकलाबी ऐलान किया है। क्या? कहता है वो लाश से शादी करेगा और फिर बतौर अपनी बीवी उसका अंतिम संस्कार कराएगा। बहुत जज्बाती हो रहा था बेचारा। बार बार कह रहा था कि सुमन वर्मा नहीं मरी थी, मिसेस प्रदीप बाहरी मरी थी जो कि उसे विधुर बना गई थी। पुलिस उसे ऐसा करने देगी? लाश से शादी? हाँ, पता नहीं जनाब, उन्हें इस लड़के प्रदीप को लाश की सुपुर्दगी से तो कोई एतराज नहीं जान पड़ता। हो सकता है वो इस बाबत खामोश रहें। आई सी। बहरहाल लाश अब सही और मुनासिब हाथों में पहुंच गई जानिए। हूँ। और अब आपका दिल्ली आना जरूरी नहीं, वो तो है। मैंने सुमन को अपनी बहन। जनाब, जब तक आप दिल्ली पहुंचेंगे तब तक प्रदीप बाहरी के हाथों सुमन का अंतिम संस्कार हो भी चुका होगा। ओ, अब तो आप वहीं बैठ के सुमन बीबी के जन्नतनशीन की दुआ कीजिए। लेकिन शुक्ला साहब, शुक्ला साहब की वजह से भी तो मुझे दिल्ली आना चाहिए। हरगिज नहीं आना चाहिए। जनाब, शुक्ला साहब का कत्ल अगर आपके किन्हीं दुश्मनों का काम है तो यूं समझिए कि उन्होंने ये कत्ल किया ही इसलिए होगा कि खबर सुनते ही आप तड़प जाएं और फिर दौड़ हुए दिल्ली चले आएं। शुक्ला साहब का कत्ल इसलिए हुआ होगा। मामू का तो ख्याल है कि तुका और वागले के कत्ल भी इसीलिए हुए हैं। मुबारक अली को फोन दो। फोन हस्तांतरित हुआ।
बोल, बाप। मुबारक अली की आवाज आई। मियाँ, तू बिरादरी भाइयों की कोई खोज खबर लेने तू वाला था। ली तो है खोज की कुछ खबर। क्या? बाप, है तो वो कमबख्त मारे किसी फिराक में शर्तिया। मालूम हुआ है कि वो चारों दिन में तीन तीन चार चार बार मिलते हैं। ऐसी मुलाकातें अक्सर झामनानी के दफ्तर में होती हैं, जो कि वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में करोल बाग के इलाके में है। बाप, एक बिरादरी भाई आजकल मुंबई में है। कौन? ब्रजवासी। ब्रजवासी। अब विमल को और भी मुमकिन लगने लगा कि दुबई के भाई और दिल्ली के बिरादरी भाइयों में उसके खिलाफ कोई गठबंधन हो गया था और जरूर उसी सिलसिले में ब्रजवासी को दिल्ली से मुंबई भेजा गया था। ये सब कैसे जाना? प्रत्यक्षतः वो बोला। कीमती से जाना। कीमती? भूल गया। वो झोलझाल बूढ़ा जिसके साथ हमने तब डलहौजी बार को निगाह से बीन कर रखा था, जबकि वहां गुरुबख्शलाल समेत सारे बिरादरी भाई मीटिंग कर रहे थे। अच्छा अच्छा। वो आदमी जो दिल्ली के तमाम बड़े दादाओं का हमप्याला वाला रहा होने का दम भरता था, जो कभी खुद भी बड़ा दादा था पर वक्त से मात खा गया था, जो अपने आप को दिल्ली के अंडरवर्ल्ड का एनसाइक्लोपीडिया बताता था। कौन सा पीडिया बताता था? एनसाइक्लोपीडिया। जानकारी का खजाना। जानकारी का खजाना। ठीक बोला बाप, तभी तो मैं उसको थामा। और क्या कहता है वो? अभी खास कुछ नहीं कहता, पन कहेगा, बहुत कुछ कहेगा। अभी मैं उसको कनकोवे की तरह उड़ाना मांगता है। क्या मतलब? ढील दे के खींचता है, ढील देता है, फिर खींचता है बाप। ओ, चिल्लाकी से काम लेता है बाप, दिमाग से काम लेता है। ऐसी तो तेरा शागिर्द नहीं है। क्या कहने, खास नहीं तो कुछ आम ही कहता होगा ये कीमती। एक बात है जो वो आम करके बोला पन तेरे लिए खास हो सकती है। कुशवाहा का कत्ल। क्या कहता है वो उस बाबत? बिरादरी भाइयों ने करवाया? किया। क्या?
बाप, कुशवाहा का और उसके जोड़ीदार द्विवेदी का कत्ल उन चारों में से किसी एक ने किया था। उस वारदात के रोज वो चारों लोटस क्लब गए थे। कैसे जाना? कीमती से जाना। कीमती ने कैसे जाना? झामनानी के ड्राइवर भागचंद से जाना। भागचंद ने उनमें से किसी को गोली चलाते देखा था। नक्को। तो फिर? बाप, तू ऐसे जिरा से सवाल पूछता है तो मेरे भेजे की पावभाजी बन जाता है। तू बात को मेरे को मेरे तरीके से कहने दे। क्या? ठीक है। बाप, वो क्या है कि झामनानी को कार चलाना नहीं आता इसलिए वो इस मामले में अपने ड्राइवर भागचंद का मोहताज है। उस रोज लोटस क्लब में बाकी बिरादरी भाई अपनी कारें खुद चलाकर पहुंचे थे, जबकि झामनानी की शेवरलेट कार उसका ड्राइवर भागचंद चलाएला था। झामनानी को भी कार चलाना आता होता तो उस रोज कत्ल के वक्त के आसपास उन चार मवालियों के वहां पहुंचने का कोई गवाह न होता। अब भागचंद गवाह है कि वो चारों उधर गए थे। तो भी क्या हुआ? वो कुशवाहा से मिलने गए होंगे। खाम खा कल तक वो कुशवाहा को गुरुबख्शलाल का मुलाजिम मानते थे, आज वो उसकी इतनी इज्जत अफजाई करते कि खुद चलकर उससे मिलने आते। वो भी एक नहीं, दो नहीं, चारों के चारों। हो सकता है उन्होंने कुशवाहा को तलब किया हो, लेकिन कुशवाहा ने अपनी नई हैसियत में, जो कि उसकी मेरी वजह से बनी एंट दिखाई हो और आने से इनकार कर दिया हो और इसलिए उन्हें वहां जाना पड़ा हो। चल ऐसे ही सही, बहरहाल गए तो सही वो वहां। हो सकता है कुशवाहा और द्विवेदी का कत्ल उनके वहां से रुखसत हो जाने के बाद हुआ हो। सब कुछ हो सकता है, बस वो ही नहीं हो सकता जो कमबख्त मारा मुबारक अली कहना मांगता है। सॉरी मियाँ। बाप, मैं कम अक्ल अपनी बात तेरे को नहीं समझा सकता। तू हाशमी से सुन। मैं उसको फोन देता है। नहीं नहीं, खुदा के वास्ते नहीं। मुबारक अली, मैं तेरे से ही सुनूंगा। फिर तो मैं थैंक यू बोलता है। बाप, वो क्या है कि मैं उधर लोटस क्लब गया था। क्लब को तो कुशवाहा की मौत के बाद से ही ताला है, पर एक चौकीदार उधर था। मैं उससे उस आदमी का पता लगवाया जो कि कत्ल वाले रोज क्लब के बाजू वाले दरवाजे पर ड्यूटी भरता था, जिसे कि अंग्रेजी में शायद डोर का मैन कहते हैं।
डोरमैन। वही। बाप, वो बोलता है कि उसने कत्ल से पहले बाजू वाले दरवाजे से किसी बिरादरी भाई को भीतर आते जाते नहीं देखा था। मैं उसकी ठुकाई भी किया पर उसने ये जिद न छोड़ी कि उसके सामने कोई भीतर नहीं गया था। बाप, उसकी ये जिद ही साबित करती है कि वो सिखाया पढ़ाया बोल रहा था। तू फिर खफा न हो जाए, इसलिए झिझक से पूछ रहा हूँ, कैसे साबित करती है? बाप, पुलिस बोलता है कि कोई आया और मार के चला गया। वो डोर का मैन और उधर चौकस ड्यूटी भरता था तो बिरादरी भाइयों को न सही, उसने वो क्या कहते हैं? अंग्रेजी में कातिल को क्यों न देखा? उसी से पूछा होता। पूछा था। बोला, धार मारने चला गया था। ओ बाप, मैं बोलता कि असल में उसने ऐसे किसी भीड़ को इसलिए नहीं देखा था क्योंकि ऐसा कोई था ही नहीं। अगर ऐसा कोई था ही नहीं तो फिर जाहिर है कि खून खराबे का जो मंजर भीतर पेश हुआ था वो बिरादरी भाइयों के सदके हुआ था। हूँ। उन्होंने खून खुद क्यों किया? ऐसे काम तो ऐसे पहुंचे हुए दादा अपने कारिंदों से कराते हैं। बाप, वो उधर घर से ही खून करने का इरादा करके नहीं आए होंगे। वहीं ऐसे हालात पैदा हो गए होंगे कि उन्हें, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में खड़े पैर कुशवाहा को शूट कर देना पड़ा होगा। दम तो है मियाँ तुम्हारी बात में। बाप, कीमती इस बात की गारंटी करता है कि वो खून खराबा उन चारों बिरादरी भाइयों में से किसी के भी कारिंदे का काम नहीं था। कैसे गारंटी करता है? कत्ल की मोटी फीस मिलती है बिरादरी भाइयों से। दोहरे कत्ल की और भी मोटी फीस मिलती है जो कि लाखों हो सकती है। कीमती कहता है कि किसी कारिंदे के पास एकाएक इतना रोकड़ा आ जाए तो वो उसे चमकाए बिना नहीं रह सकता। हाल ही में किसी ने ऐसा रोकड़ा नहीं चमकाया। ये इस बात का, वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में काफी सबूत है कि वो कत्ल किसी कारिंदे ने नहीं किए थे। दूर की कौड़ी है मियाँ, लेकिन दम है इसमें। इसी बात पर मैं एक और बात बोलता है। क्या? मैं अपने धोबियों से सारे दादाओं के सारे कारिंदों प्यादों की शिनाख्त कराना मांगता है। क्या फायदा होगा? कोई तो होगा। जानकारी वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में ताकत बाप।
बहुत पते की बात सोची मियाँ। तुम्हारे दिमाग से सोचेला है बाप, तुम्हारे दिमाग से बढ़िया। बाप, मैं आगे ये कहना मांगता है कि अगर तू ये मान चले कि कुशवाहा का कत्ल बिरादरी का काम है, तो तेरे को ये भी मानना होगा कि सुमन बीबी के साथ जो बीती बिरादरी की वजह से बीती। तुका और वागले का कत्ल बिरादरी ने कराया। दिल्ली बैठे बैठे उस अल्लामारे ब्रजवासी को भूल गया जो मैं बोला कि मुंबई पहुंचा हुआ है। ओ, अब इधर शुक्ला साहब का कत्ल। पाप, इन तमाम वारदात से तेरे को कुछ नहीं सूझता। यही सूझता है कि बिरादरी को कहीं से शह मिली है जिसके दम पर वो एकाएक शेर हो गई है। उसको मेरी वार्निंग का कोई खौफ बाकी नहीं रहा है और वो मुझे कमजोर करने के लिए, बल्कि मेरा मुंह चिढ़ाने के लिए मेरे हमदर्दी, मेरे हिमायतियों, मेरे अपनों को चुन चुन के मार रहे हैं। बढ़िया। अब सोच कि अगला नंबर किसका हो सकता है। मुझे एक पांडे का नाम सूझ रहा है, लेकिन वो तो एक लंबे अरसे के लिए शहर छोड़ गया। और सोच नीलम, लेकिन उसकी उन्हें खबर नहीं लग सकती। और और खुद तू। मुबारक अली हंसा। हंसता है। बाप, मुबारक अली की लाश गिराने के लिए अभी बिरादरी को क्यों, किसी को भी बहुत चांद सूरज देखने होंगे। फिर भी खबरदार रहने में क्या हर्ज है? खबरदार तो मैं अभी है। बाप, कोई और नाम सोच। सलाउद्दीन। नक्को। बाप, इतने लंबे अरसे में जिसकी कभी कंपनी को खबर न लगा सकी, उसकी इन जुम्मा जुम्मा आठ रोज के मुसलमानों को कैसे लग गई होगी? फिरोजा, उस कमजोर औरत पर जो हाथ डालेगा वो जरूर इबलीस की असली औलाद होगा, परंतु फिर भी उसे, वो क्या कहते हैं अंग्रेजी में, खबरदार करके रखना। ठीक है। और और तो एक ही नाम बचता है जिसे कि तू जानता नहीं। कौन? शेषनारायण लोहिया। इधर का बड़ा कारखानेदार है। इब्राहिम कालिया मरहूम के सदके मेरी उससे मुलाकात हुई, लेकिन वो मुलाकात हालिया है और अभी भी बहुत मामूली है, इसलिए दिल्ली बैठे किसी शख्स की निगाह में आने वाली तो है नहीं, इधर के किसी शख्स की निगाह में भी नहीं आने वाली। यहाँ पहुंचने के बाद मैंने मुश्किल से चार दिन उसकी मेहमानी की है। मुझे नहीं लगता कि कोई लोहिया से मेरा संबंध जोड़ पाएगा। फिर भी मैं इस बाबत उससे बात करूंगा। और और तू बोल बाप।
बोलता हूँ। वो लूथरा। सब इंस्पेक्टर, जो कि आजकल मुअत्तली में चल रहा है। अजीत लूथरा। वही। तू उसे तलाश कर और मेरा हवाला देकर उससे बात कर है तो वो आजकल नौकरी से सस्पेंड लेकिन फिर भी बड़ा पहुंच वाला पुलिसिया है और किसी थाने से कोई खबर निकलवानी हो तो बहुत काम आ सकता है। मियाँ, तू उससे दुआ सलाम बनाकर रख, मेरे हवाले से वो तेरे बहुत काम आएगा। एक इश्तिहारी मुजरिम की पुलिस वाले से यारी करा रहा है। तो क्या हुआ? क्या मेरी योगेश पांडे से यारी नहीं है? मैं समझ गया। ठीक है। करेंगा। तब कहीं जाकर उस असाधारण रूप से लंबे फोन वार्तालाप का पटाक्षेप हुआ। चैप्टर दो। एक चमचम करती टयोटा वैन बापू बालघर के दरवाजे पर आकर रुकी। विलायती गाड़ी का ऐसा रौब था कि दरवाजे पर बैठे चपरासी ने बीड़ी फेंकी और उठ के खड़ा हो गया। कार में से शिवांगी बाहर निकली। सेठ जी आए हैं। वो रौब से बोली, मैनेजर से मिलना है। वो है इस वक्त यतीम खाने में? जी हाँ। चपरासी अदब से बोला, ऑफिस में बैठी है। बैठी है। मैनेजर औरत है। जी हाँ। मिसेज फिरोजा घड़ीवाला नाम है। जाके खबर करो। चपरासी भीतर गया और उल्टे पाव वापस लौटा। आइए। वो बोला। शिवांगी ने तत्परता से वैन का पिछला दरवाजा खोला तो धोती कुर्ते से सुसज्जित ब्रजवासी ने बाहर कदम रखा। वो आंखों पर चश्मा लगाए था, सिर पर गोटे वाली गोल टोपी पहने था और हाथ में एक चांदी की मूठ वाली छड़ी थामे था। चपरासी ने उसे ठोक कर सलाम किया। रास्ता दिखाओ। शिवांगी बोली। चपरासी ने उठकर उनका स्वागत किया और बैठने को कहा। वो दोनों उसके सामने बैठ गए तो चपरासी ने उन्हें पानी सर्व किया। ब्रजवासी ने पानी का एक घूंट पिया। शिवांगी ने अपने गिलास की तरफ हाथ न बढ़ाया। फरमाइए फिरोजा बोली, मैं आपका क्या खिदमत करना सकता? ब्रजवासी ने शिवांगी की तरफ देखा। सेठ जी दिल्ली से हैं। शिवांगी बोली, हाल ही में मुंबई में सेटल हुए हैं। मैं इनकी सेक्रेटरी हूँ। सेठ जी की परोपकार और दान पुण्य में बहुत आस्था है।
दिल्ली के कई धर्म संस्थानों को सेठ जी से नियमित अनुदान प्राप्त होता था। वही सिलसिला ये मुंबई में भी कायम रखना चाहते हैं। ये तो बड़ा खुशी का बात है। फिरोजा बोली, किसी ने इन्हें इस यतीमखाने का नाम सुझाया था, इसलिए ये यहाँ तशरीफ लाए हैं। वेलकम वेलकम. कितने बच्चे हैं यहाँ? सौ। फिर तो हम ठीक ही सामान लाए हैं। सामान? बाहर वैन में चार पेटियां पड़ी हैं, यहाँ मंगवाइए। फिरोजा ने चपरासी की तरफ इशारा किया। लकड़ी की चार पेटियां फिरोजा के ऑफिस में पहुंची। पेटियां काफी भारी थी, इसलिए चपरासी और वैन के ड्राइवर के अलावा यतीमखाने के दो बड़े बच्चों को भी उन्हें यहाँ पहुंचाने में मदद देनी पड़ी थी। शिवांगी के इशारे पर ड्राइवर ने लकड़ी का ढक्कन उमेट कर एक पेटी खोली। ये टेरीकाट के पांच थान है। शिवांगी बोली, ऐसे ही थान बाकी की तीन पेटियों में है। सेठ जी को उम्मीद है कि इतने कपड़े में सौ बच्चों की वर्दियां बन जाएंगी। इजीली। फिरोजा बोली। ये दस हजार रुपए शिवांगी ने नोटों की एक गड्डी मेज पर रखी सिलाई के लिए है। Very considerate of you sir. सेठ जी को अंग्रेजी नहीं आती। फिरोजा हड़बड़ा गई। आप बहुत ख्याल किया सर। फिर वो बोली। ब्रजवासी केवल मुस्कराया। I am very thankful. Sorry, मैं बच्चों की ओर से आपका शुक्रिया बोलता है। मैं अभी इसका रसीद बनाता है। जरूरत नहीं। शिवांगी बोली। रसीद तो जरूर होना। ये यतीमखाने सरकारी ग्रांट से चलता है। ऐसा कोई दान अलग से मिलता है तो उसका रसीद होना ऐसा जरूरी। सरकारी हुक्म। ठीक है, हमें तो जरूरत नहीं है। आप चाहती हैं तो रसीद बना दीजिए। मैं बनाता। फिरोजा ने दराज से रसीद बुक निकाली, उस पर कपड़े के बीस थान और दस हजार रुपए दर्ज किए और फिर बोली, सेठ जी का नाम? हीरालाल शालवाले। पता? तीन सौ पंद्रह कटड़ा नील, चांदनी चौक, दिल्ली छह।
फिरोजा ने नाम पता दर्ज किया और रसीद फाड़ कर शिवांगी को सौंपी। Thank you a lot madam. वो बोली, शुक्रिया सेठ, बच्चा लोग आपको बहुत बहुत दुआएं देगा। ब्रजवासी मुस्कराया। वन वीक में आप इधर आएगा तो बच्चा लोग आपका वर्दी पहनकर आपको गार्ड ऑफ ऑनर देगा। ब्रजवासी फिर मुस्कराया। सेठ जी जरूर आएंगे। शिवांगी उठती हुई बोली, बल्कि अब तो आते ही रहेंगे। यस, वेलकम ऑलवेज। आप जैसा दानी लोग न हो तो यतीम बच्चा लोग भूखा नंगा मर जाए। ऊपर वाले की सब पर नजर है, वो ऐसा नहीं होने देगा। Yes, you said the rightest thing. अब हम चलते हैं। Yes, of course. फिरोजा उन्हें वैन तक छोड़कर आई। विमल ने यतीम खाने फोन किया। तत्काल उसकी फिरोजा से बात हुई। मैं बोलता हूँ। विमल बोला, पहचाना? यस मैन। फिरोजा की आवाज आई, कैसे नहीं पहचानेगा? गुड। कैसे फोन किया? कोई खास वजह नहीं, तुम्हारा हालचाल जानने के लिए ही फोन किया। हालचाल फिट है। फिरोजा, मैं एक बात पूछना चाहता हूँ। पूछो मैन। तुम्हारे लिए खतरा बन के कोई मवाली उधर घुस आए तो तुम क्या करोगी? क्या करेगा मैन? क्या करना सकता? यानी कि कुछ नहीं कर पाओगी। वो गजरे जब अपने प्यादे लेकर इधर आया था तो मैं क्या किया था? मेरा हस्बैंड क्या किया था? तुम खुद क्या किया था? वो जुदा मसला था जो कि खत्म हो गया। गजरे और उसका प्यादा लोग तुम्हारे पीछू आयला था। पुअर फिरोजा को कोई क्या बोलेगा? फिरोजा, किसी को अभी भी ये खुशफहमी हो सकती है कि तुम्हारे जरिए मेरे तक पहुंच बनाई जा सकती है। तो भी क्या करेगा मैन? यतीम खाना छोड़कर तो नहीं जाना सकता। ऐसा नहीं हो सकता। कैसा? तुम कुछ दिनों के लिए यतीम खाना छोड़कर कहीं और नहीं जा सकती। No man, that is out of question. ओ, पन तुम ऐसा क्यों बोलता? फिरोजा, मेरे को तुम्हारी फिक्र है। जो हरकत गजरे ने की थी, मुझे लगता है कि वो फिर दोहराई जा सकती है। कौन दोहराएगा मैन?
मेरा ही कोई दुश्मन दोहराएगा और कौन दोहराएगा? मैं किस्मत ही ऐसी पाई है कि जिस पर मेरी परछाई भी पड़ जाए, मौत जैसे उसका घर देख लेती है। You are talking nonsense, man. मेरे को इधर कोई खतरा नहीं। होगा तो क्या करोगी? क्या करना सकता? मैं कुछ सुझाना चाहता हूँ। क्या? कुछ अरसा एक हथियारबंद आदमी यतीमखाने में अपने पास रखो। एक आदमी? हाँ। और कोई गजरे का माफिक अपने प्यादों का फौज लेकर आ गया तो? वैसा अब नहीं होगा। पर एक आदमी। मेरी तसल्ली के लिए कबूल करो। तुम बहुत फिक्र करता है, मैन। मेरे को कुछ नहीं होना सकता। कौन पुअर फिरोजा की? कबूल करो। ओके। तुम बोलता है तो ओके। Thank you. पर मैं फिर बोलता है कि इधर फिरोजा को कुछ नहीं होना सकता क्योंकि गॉड आलमाइटी पहले ही मेरे को काफी पनिश किया। अब और पनिशमेंट। एकाएक इतने जोर की धड़ाम की आवाज हुई कि विमल के कान का पर्दा हिल गया। एक तीखी जनाना चीख उसके कान में गूंजी। फिरोजा, विमल आतंकित भाव से माउथपीस में बोला, फिरोजा। जवाब नदारद। फिर उसे ऐसा लगा जैसे लाइन कट चुकी थी। उसने कई बार पलंजर ठकठकाया और फिरोजा को पुकारा। तभी उसे डायल टोन सुनाई देने लगी। उसने फिर से यतीम खाने का नंबर डायल किया। Line busy. उसने फिर डायल किया, फिर लाइन बिजी। उसने रिसीवर क्रेडल पर पटका और इरफान को आवाज लगाई। शोहाब वहां पहुंचा। इरफान भाई अभी इधर नहीं है। वो बोला, मेरे को बोलो जनाब। गोली की तरह चर्चगेट जा। विमल बोला, चर्चगेट कहाँ? यतीम खाने। बापू बालघर। विक्टर को साथ लेकर जा, उसे पता मालूम है। वहां जाके फिरोजा की खैरियत की खोज खबर ले। मैं अभी जाता हूँ, लेकिन हुआ क्या? मैं अभी फोन पर उससे बात कर रहा था कि एकाएक फोन पर ऐसी धड़ाम की आवाज हुई जैसे बम फटा हो। एक बार मुझे फिरोजा की चीख सुनाई दी और फिर लाइन कट गई। अल्लाह! फिर एक क्षण भी और नष्ट किए बिना शोहाब वहां से बाहर को लपका।
फिरोजा के अनिष्ट की आशंका से विचलित विमल ने अगला पौना घंटा, जब तक कि फोन की घंटी न बजी, अंगारों पर लौटते गुजारा। बाप, मैं विक्टर। आवाज आई चर्चगेट से। बोलो बोलो। विमल व्यग्र भाव से बोला, बोलो, क्या हुआ? बाप, बुरी खबर। क्या? क्या? फिरोजा खलास। चपरासी खलास। पंद्रह सोलह बच्चे जख्मी। बहुत पावरफुल बम फटा इधर यतीम खाने में। फिरोजा के अपने बच्चे? आदिल? यास्मीन? सलामत है। वारदात के वक्त यतीम खाने में नहीं थे। पड़ोस में कहीं खेलने गए हुए थे। कैसे हुआ? किसने किया? कुछ मालूम नहीं, बाप। अभी कोई बताने वाला नहीं, अभी तो बस हाहाकार मचा हुआ है। बम की वारदात को कोई और ही रंग दिया जा रहा है इधर। इलाके में बहुत टेंशन है, बाप। दो गाड़ी भर के पुलिस इधर पहुंचेला है। विमल खामोश रहा। उसके जेहन में मुबारक अली की आवाज गूंजने लगी। उस कमजोर औरत पर जो हाथ डालेगा वो जरूर इब्लीस की असली औलाद होगा। भाग्य की कैसी विडंबना थी। जिस औरत ने ताजिंदगी यतीम बच्चों की परवरिश की थी, अब उसके खुद के बच्चे यतीम थे। कौन था वो जिसने वो घिनौना काम किया था? ब्रजवासी। उसके दिल ने गवाही न दी। दिल्ली से आए उस दादा को फिरोजा की खबर होना उसे दूर की कौड़ी लगा। छोटा अंजुम। जरूर वही। जरूर जरूर वही। जरूर वो तुका और वागले की बाबत भी कल झूठ बोल रहा था। अपने बनाने वाले की कमस खा के झूठ बोल रहा था। कमीना। कमीना। पाप विक्टर की आवाज आई लाइन पर है? हाँ। विमल बड़ी मुश्किल से बोल पाया, हमारे लिए क्या हुक्म है? उधर ही रहो। जानने की कोशिश करो कि वारदात कैसे हुई, किसके किए हुई। ठीक। कुछ पता लगे तो फिर फोन करना। करेंगा। संबंध विच्छेद हो गया। उसने छोटा अंजुम का नंबर डायल किया। तत्काल उत्तर मिला। छोटा अंजुम को फोन दे। विमल तीखे स्वर में बोला। कौन बोलता है? पूछा गया।
वही जो कल भी बोलता था। साले, तू मेरी आवाज बाखूबी पहचानता है। सफेद गुलाब? वही। अब छोटा अंजुम अभी इधर नहीं है, किसी काम से गया है, एक घंटे में लौटेगा। कहाँ गया है? चर्चगेट? चर्चगेट? यतीम खाने में बम लगाने? क्या बोलता है बाप? आए तो उसको बोलना उसका बाप याद करता था। बाप, नंबर बोलना अपना ताकि। उसने संबंध विच्छेद कर दिया। फिर उसने वो दूसरा नंबर डायल किया जो कि बकौल छोटा अंजुम भाई के मोबाइल फोन का नंबर था। तत्काल उत्तर मिला, भाई बोलता है। विमल खूंखार लहजे में बोला, हाँ। कौन? उसे आवाज छोटा अंजुम की न लगी। तो क्या ये उसका वहम था कि भाई ही छोटा अंजुम था या भाई को आवाज तब्दील करने में महारत हासिल थी? कहाँ है? फिर भी उसने पूछा, भिंडी बाजार में। अरे कौन हो भाई तुम? भिंडी बाजार में है तो बोल ताकि मैं फोन पर बात करने की जगह तेरे पास पहुंचूं। लानत, आखिरी बार पूछता हूँ, कौन बोलता है? मेरे कई नाम है, लेकिन जो नाम तू सुनना पसंद करेगा वो सोहल है। सोहल? जहन सी। शुक्र है आखिर तूने मेरे से बात करने की दानिशमंदी दिखाई। तो फिर क्या फैसला किया तूने? वैसे तेरे से पूछे बिना ही मुझे मालूम है कि तूने क्या फैसला किया होगा। क्या फैसला किया होगा? तूने भाई का कहना मानने का ही फैसला किया होगा, वरना तूने मुझे फोन न किया होता। छोटे अंजुम ने मुझे झुकाने के लिए जुल्म ढाया। घड़ी वाला, वो शख्स जो तेरे धोखे में गजरे के हाथों मारा गया था। ऐसा? हाँ। मैंने तुझे इसलिए फोन नहीं किया। अच्छा, तो किस लिए किया? तेरी सूरमाई पर थूकने के लिए किया। क्या बता है? उस भाई की जात औकात को लानत भेजने के लिए किया जिसने मुझ पर वार करने के लिए एक लाचार आसरा औरत को अपना हथियार बनाया और साबित किया कि जाबर पर जोर चलाने की ताकत कंपनी की तरह तेरे में भी नहीं है। अरे क्या पहेलियां बुझा रहा है। गजरे ने मर्द पर ताकत आजमाई, तूने औरत को मरवा डाला। किस औरत की बात कर रहा है? कोई नाम भी लेगा या नहीं?
मैं फिरोजा घड़ीवाला की बात कर रहा हूँ जिस पर तेरे वही उसकी बीवी मर गई। शाबाशे। हैरान हो के यूं दिखा रहा है जैसे खबर ही न हो। लेकिन कल तेरा चीफ चमचा अपने पाक परवरदिगार की कसम खाकर कहता था कि तुका और वागले की मौत में उसका हाथ नहीं थी। अब मुझे पूरा यकीन है कि उसने झूठ बोला था। कितने अफसोस की बात है कि मुझे झुकाने के लिए तेरे छोटे अंजुम को ईमान की तिजारत करना भी कबूल हुआ। तू गलत समझ रहा है। छोटा अंजुम ईमान फरोश नहीं। हम में से कोई ईमान फरोश नहीं। सब कहने की बातें हैं। ठीक है, ऐसा है तो ऐसा ही सही। यानी कि कबूल करता है कि कल तुका और वागले का कत्ल तूने करवाया, आज फिरोजा का कत्ल भी तूने करवाया। मेरे कुछ कबूल करने या नाकबूल करने से क्या होगा? तू तो वह समझना है जो तू समझे बैठा है। मैं क्या गलत समझे बैठा हूँ? अब मैं क्या कहूँ? तू न कहे तो और कौन कहे? देख, मेरी बात सुन। क्या सुनूं? जो हुआ उससे सबक ले। सबक ले ताकि जो होने वाला है वो न हो। क्या होने वाला है? सोच। आखिर सिर्फ तुका वागले और फिरोजा ही तो तेरे करीबी नहीं थे। ओ, तो तू मुझे धमकी दे रहा है, उन लोगों के आइंदा अंजाम से मुझे डरा रहा है जो मेरे करीबी है और अभी सलामत है। मैं तुझे कोई धमकी नहीं दे रहा, लेकिन मौजूदा हालात अगर तू अपने करीबी लोगों की खैरियत चाहेगा और इस बाबत कुछ करेगा तो समझदारी ही करेगा। तुझे लगता है कि जब मेरा करीबी कोई नहीं बचेगा तो मैं तेरी शागिर्दी कबूल कर लूंगा? अरे शागिर्द कौन बनाना चाहता है तुझे? तू उस्ताद बन मेरा, मेरे सिर माथे बैठ, मेरा हम प्याला हमने वाला बन, मेरा हमनशी हमकदम बन, लेकिन मुखालफत छोड़। महसूस कर इस बात को कि कंपनी के ऊंचे तख्त पर बैठने का जो मौका तुझे खामखा हासिल हो रहा है, उसे हासिल करने के लिए तेरे जैसे कई सिर पटकते मर गए। अरे ताकतवर की सोबत करेगा तो ताकतवर बनेगा, वरना इस खुशफहमी में एक दिन कुत्ते की मौत मारा जाएगा कि तूने आबेहयात पिया है, तुझे कुछ नहीं हो सकता।
ये खुशफहमी मुझे है, तुझे नहीं है। मुझे तो नहीं है। तो दुबई में छुप के क्यों बैठा हुआ है? क्यों कुत्ते की तरह दुम दबा के अपने वतन से भाग गया? इतना ताकतवर है तो फासले से वार क्यों करता है? करीब क्यों नहीं आता? करीब तो मुझे आना ही पड़ेगा। क्या जरूरत है? तेरा चीफ चमचा जो है करीब, दिल्ली वाले जो है करीब, जो लगता है कि आजकल तेरी हमलावर बाह बने हुए हैं। कौन दिल्ली वाले? वही दिल्ली वाले जो आजकल तेरे सगे वाले बने हुए हैं, जो कल तक भीगी बिल्ली बने बैठे थे और आज तेरी या तेरे से भी बड़े बाप रिकियो फिगुएरा की शह पर उछल रहे हैं, जिनमें से एक तेरी गोद में बैठने का तमन्नाई बना बाकायदा मुंबई पहुंचा हुआ है। पता नहीं क्या बक रहा है। कब आएगा करीब? जब मैं तेरी तरफ से पूरी तरह से नाउमीद हो जाऊंगा। अभी हुआ नहीं? नहीं। और अभी तू मुझे खुशफहम बता रहा था। सोहल, तू मूर्ख है। और तू महामूर्ख है जो नहीं समझता कि आग और पानी का मेल नहीं हो सकता, जो नहीं समझता कि करीबी हर किसी के होते हैं। क्या मतलब है तेरा? तेरे तक मेरी पहुंच शायद फौरन न हो सके, लेकिन तेरे करीबी मुझसे दूर न होंगे। अब मतलब खुद समझ और ईंट के जवाब में पत्थर के लिए तैयार रह। विमल ने रिसीवर वापस क्रेडल पर पटक दिया। दाता, दुख सुख तेरे भाग होवे, किस थे जाए रुआइए। हवलदार तरसेमलाल और हवलदार हरपाल सिंह नेगी रेस्टोरेंट के पिछवाड़े में बने एक केबिन में मौजूद थे। केबिन का दरवाजा बंद था। कोई वेटर उनका कोई आर्डर लेकर आता था तो पहले दरवाजे पर दस्तक देता था और फिर भीतर दाखिल होता था, इसलिए वहां उन्हें मुकम्मल प्राइवेसी हासिल थी। वो केबिन वास्तव में ग्राहकों के लिए था ही नहीं। वो एक तरह से रेस्टोरेंट के मालिक का दफ्तर था जो कि उसने उन लोगों के लिए खाली कर दिया था। बाहर रेस्टोरेंट में काफी शोर शराबा था, लेकिन दरवाजा बंद होने की वजह से वो शोर शराबा उन्हें डिस्टर्ब नहीं कर रहा था। मेज पर नेगी की लाई डिप्लोमेट की बोतल पड़ी थी जो कि तीन चौथाई खाली हो चुकी थी। तरसेमलाल को इस बात का कतई इम्कान नहीं था कि जितनी विस्की उसने पी थी उससे आधी भी उसके मेजबान ने नहीं पी थी। वो हरपाल के साथ साथ खुद की सूरत देख पाता तो उसे मालूम होता कि हरपाल के सौम्य शांत चेहरे के मुकाबले में खुद उसका चेहरा बुरी तरह से तमतमाया हुआ था और आंखों में लाल डोरे तैर रहे थे।
उसने अपना गिलास खाली करके मेज पर रखा और मूंछ पर हाथ फेरता हुआ बोला, मजा आ गया। मुस्कराया और उसके गिलास में विस्की डालने लगा। वाह! तरसेमलाल एक सिगरेट सुलगाता हुआ बोला, क्या चीज बनाई है बनाने वाले ने? वो तो है, छूटती नहीं है, जालिम मोह की लगी हुई। भाई वाह! तरसेमलाल, तू तो शायरी करने लगा। भाई मेरे, आदमी के अंदर खुशी हो तो शायरी अपने आप निकलती है। मेरे अंदर भी तो खुशी है, तीन लड़कियों के बाद लड़का हुआ है, मेरे मुंह से तो शायरी नहीं निकल रही। निकलेगी, अभी तो आए हैं, आके बैठे हैं, आगे आगे देखिए होता है क्या। नेगी ने हंसते हुए विस्की में सोडा और बर्फ डाली और गिलास उसकी तरफ सरका दिया। अरे तू तो ले, तरसेमलाल बोला। मेरे पास अभी है, खाली कर यार, कब से दूसरे ही पैक की चुसक चुसक कर रहा है। चौथे की, तू फिक्र न कर, मैं अभी खाली करता हूँ। हाँ, ये हुई न मर्दों वाली बात। इसी बात पर एक शेर सुन। सुना। साकी मुझे इतनी पिला कि मैं होश खो बैठूं। या बोतल मुझे, या बोतल मेरे। यार भूल गया, लगता है मुझे नशा हो गया है। अभी कहाँ? जब नशा होता है तो ये कहना नहीं सूझता कि नशा हो गया है। ये भी ठीक है। हाँ, याद आ गई शेर की दूसरी लाइन मुझे। अगर बाटली, वो बोतल। यार फिर भूल गया, कोई बात नहीं। असल शेर तो भूल गया, लेकिन वही शेर में तुझे अपनी मादरी जुबान में सुनाता हूँ, उसमें याद है। हाँ सुन। इरशाद। साकी मेकू हैंडी पिला की मैं गुम थी वंजा, या बोतल मेरे ढिड विच होवे या मैं बोतल च वड़ वंजा। एक अक्षर भी नेगी की समझ में न आया, लेकिन वो बोला वाह वाह, मजा आ गया। अब तेरे लिए अर्ज किया है, माहौल बेमजा है तेरे प्यार के बगैर, कैसे पिए शराब कोई यार के बगैर। भाई वाह, कुर्बान। मैकशी का है यही बज़्मे मोहब्बत में मजा, दिले शाहरुख हो कबाब और लबे काजोल हो शराब। लानत। हरपाल मन ही मन बोला।
यहाँ लिबास की कीमत है, आदमी की नहीं, मुझे गिलास बड़ा दे, शराब कम कर दे। यार, अब बड़ा गिलास कहाँ से आएगा? अरे, बात का मतलब समझ। शेर कहाँ है? ओहो, शेर कहाँ है? मैं तो समझा था कि सच में बड़ा गिलास मांग रहा है। नहीं, शेर है शेर। और शराब कम कर दे दिल से कह रहा है। नहीं यार, तू ऐसा कर, तू ये शेर भूल जा। जैसे बाकी मुझे याद पड़े हैं। क्या? क्या कहा? कुछ नहीं। समझ ले मैं आखिरी शेर भूल गया। हाँ। और अब उसकी जगह नया शेर सुन। इरशाद। कतरे कतरे का है नसीब जुदा। कोई गौहर कोई पेशाब हुआ। यार, तुझे सच में नशा हो गया है। क्यों? कोई गलती हुई शेर में? हाँ। क्या बोला मैं? तू शराब की जगह बोला पे। जाने दे। तू ठीक ही बोला होगा। शेर मेरी समझ में नहीं आया होगा। हाँ। मैं भला गलती कैसे कर सकता हूँ शेर कहने में? वही तो। अब और सुन। अभी और भी? समझ ले कि आखिरी। ओ। फिर तो बोल। तरन्नुम में बोलूं? हाँ हाँ। कैसे भी बोल। ओ नेगी रे, वो हाथ लगाकर गाने लगा सोडे बिना भी क्या पीना। सोडे बिना भी क्या पीना। ठर्रे में विस्की में, उसकी में इसकी में, सोडे बिना ज़िंदगी न। सोडे बिना भी क्या पीना। वाह, तरसेम लाल, वाह। आज तो तूने मोहम्मद रफी की आँख में डंडा कर दिया। तरसेम लाल खुश हो गया। उसने अपना गिलास खाली करके बोतल की तरफ़ निगाह डाली तो उसके चेहरे पर से खुशी काफूर होने लगी। क्या हुआ? नेगी सशंक भाव से बोला। टाइम क्या हुआ है? सवा आठ। सत्यानाश। क्यों? क्या हुआ? ठेके बंद हो चुके होंगे। आज सही मायनों में मजा आना शुरू हुआ तो बोतल खाली हो गई। अभी आठ नौ बजे होते तो एक अद्धा और।
नेगी ने विस्की की एक आधी बोतल जेब से निकालकर मेज पर रखी। तरसेमलाल ने वो बोतल देखी तो उसने उठकर हरपाल को गले लगाने से कसर न छोड़ी। यार वो बोला, पार्टी देना तो कोई तेरे से सीखे। एक के इंतजाम की जरूरत हो तो सवाए का करके रखता है। ड्योढ़े का ये पव्वा नहीं अद्धा है। अरे हाँ, फिर तो यार तू सौ साल जिए। आजकल मेरा हाथ तंग है, वरना डबल का इंतजाम करता। यार वो तू थाने में भी बोला था, क्यों हाथ तंग है तेरा? मैंने बताया था, भूल गया। डिलीवरी की वजह से जिस पर की उम्मीद से ज्यादा खर्चा हो गया। तो क्या हुआ? हाथ की तंगी तो आरी जारी रहती है, लड़का कोई रोज रोज थोड़े ही होता है, वो भी तीन लड़कियों के बाद। वो तो है। अब हाथ की तंगी तो यार भी दूर कर सकता है, लड़का पैदा करने में तो मदद नहीं कर सकता ना। वो बड़े अश्लील भाव से हंसाया कर सकता है। नहीं कर सकता। हाँ, नहीं कर सकता। लेकिन अगर तू, यार बातें तो होती ही रहेंगी, पहले पैक तो बना। नेगी पैक तैयार करने लगा। उस दौरान तरसेमलाल ने नया सिगरेट सुलगा लिया। फिर से चीयर्स। नया गिलास हाथ में आते ही तरसेमलाल बोला, चीयर्स। नेगी बोला, तेरा लड़का सौ साल जिए, आलम फाजिल बने और ऐसी बढ़िया नौकरी करे जैसी कि हम अनपढ़ों को नसीब न हुई। तू मेरा यार है ना? कोई शक? कोई शक नहीं। तो मैं डरते झिझकते तेरे से एक सवाल पूछूं? दो। पूछती। तू मुझे दस हजार रुपए उधार दे सकता है? नहीं। हरपाल हक पकाया। लेकिन तरसेमलाल ने ठहाका लगाया, बीस हजार दे सकता हूँ। यार तरसेमलाल, तूने अभी बड़ी कायदे की बात कही थी। क्या? भूल भी गया। अरे क्या? तूने कहा था तंगी तो यार भी दूर कर सकता है। हाँ, कहा तो था। ओ। नेगी हर्षित भाव से बोला, क्या सच में? और क्या मैंने झूठ बोला? नहीं, दस ही देना, मैं दो महीनों में लौटा दूंगा। जब मर्जी लौटाना, क्या फर्क पड़ता है? लगता है हाल ही में कोई बड़ा हाथ मारा है। अरे मैंने नहीं मारा, अपने आप ही लग गया। क्या मतलब?
मतलब तू यूं समझ मेरे जिगरी कि फर्ज कर तेरे घर कोई चीज पड़ी हो जिसकी कि तू जात औकात न पहचानता हो, तू उसे सौ पचास रुपए में कबाड़ी को बेचने की सोच रहा हो या किसी को यूं ही दे देने की सोच रहा हो, तो कोई आके तुझे बताए कि वो तो नायाब आइटम थी और तुझे उसके पचास हजार रुपए देने की पेशकश करे तो तू ये कह सकेगा कि वो बड़ा हाथ तूने मारा? नहीं, बस लग गया, यही कहेगा ना? हाँ। समझ ले कि ऐन ऐसा ही मेरे साथ हुआ। हमारे थाने में एक चीज थी जो हमारे लिए बेकार थी लेकिन किसी दूसरे के लिए नायाब थी। उस चीज तक थाने के सौ मुलाजिमों की पहुंच थी, लेकिन जिसे उस चीज की कद्र थी, कोई इस्तेमाल था, वो मेरी तकदीर देखो कि मेरे पास पहुंचा। नतीजतन मेरे वारे न्यारे हो गए। तब तक तरसेमलाल पूरी तरह से टुन्न हो चुका था और बिना सोचे विचारे मुंह फाड़ रहा था। उसे उसी स्टेज पर पहुंचा नेगी देखना चाहता था। चीज क्या थी? इधर कान मेरे करीब कर। वो तो मैं करता हूं, लेकिन यहां कौन सुन रहा है? अरे दीवारों के भी कान होते हैं। ओ। नेगी ने अपना सिर तनिक आगे किया। वो चीज थी तरसेमलाल राजदाराना अंदाज से बोला, मायाराम बावा। मायाराम चौंकने का अभिनय करता नेगी बोला, वो कैदी जो हमारे थाने में बंद था और जिसे पंजाब पुलिस आकर अपने साथ ले गई थी? हाँ, जिसे करनाल के पास पुलिस पार्टी पर हमला करके छुड़ा लिया गया था? वही। मुझे तो ये भी मालूम है कि वो वारदात किसके इशारे पर हुई थी। अच्छा, कैसे मालूम है? अंदाजा लगाया है मैंने। ओ, अंदाजा लगाया है। ऐसे ही दाएं बाएं का अंदाजा नहीं, पक्का मजबूत फिट अंदाजा लगाया है। दो में दो जोड़कर जवाब चौकस चार निकाला है। मैं समझा नहीं कुछ। मैं समझाता हूँ। देख, मैंने बोला न कि किसी को नायाब चीज की कद्र थी, बेतहाशा कद्र थी, इतनी कद्र थी कि उसने उसके लिए पचास हजार खर्च कर डाले। पचास हजार रुपए मायाराम को उसके हवाले कर देने की एवज में। पागल हुआ है। वो काम तो पांच लाख में नहीं हो सकता था, दस लाख में नहीं हो सकता था। तू खुद हवलदार है, तू बता तेरे को कोई पैसा देता तो तू मायाराम को लाकअप से निकालकर उस शख्स के साथ चलता कर दिया। सवाल ही नहीं पैदा होता। मैं नौकरी से तो जाता ही जाता, जेल भी जाता।
तो फिर? जो काम तेरे लिए खतरनाक था, वो क्या मेरे लिए खतरनाक नहीं था? तू सयाना है तो मैं क्या पागल हूँ? वो तो तू नहीं है। इतना पागल तो कोई भी नहीं होता। वही तो। तू मुझे बात को जरा तरतीब से समझने दे। तू ये कहता है कि किसी ने तेरे को उस कैदी मायाराम बावा के चक्कर में पचास हजार रुपए दिए? हाँ। इतनी बड़ी रकम के बदले में तूने क्या खिदमत की? ऐसे दाता की? मैंने उसे मायाराम की दिल्ली से अमृतसर की रवानगी का सारा शेड्यूल दिया। मैंने उसे पंजाब पुलिस के मुकम्मल प्रोग्राम की खबर की, उस जेल वैन तक की खबर की जिसमें बंद करके मायाराम को ले जाया जाने वाला था। तभी तो वो लोग वैसी डुप्लीकेट वैन तैयार कर पाए। तभी तो वो जीटी रोड पर पूरी तैयारी के साथ जेल वैन के इंतजार में मौजूद रह पाए। अरे हरपाल सिंह नेगी, मेरे दोस्त, मेरे बिरादर, मायाराम के अगवा की वो वारदात हो चुकने के बाद मुझे एहसास हुआ था कि मेरी जानकारी पचास हजार रुपए से ज्यादा कीमती थी। मुझे लाख नहीं तो पिचहत्तर हजार तो जरूर ही मिलने चाहिए थे। देने वाला लोकल आदमी था। हाँ। फिर क्या बात थी? बाद में मांग लेता। बाद में कौन देता है? कोशिश तो करता। मैं सोच ही रहा था ऐसी कोई कोशिश करने की बाबत की चार पैसे और कमाने का जुगाड़ अपने आप सामने आ गया। उसी आदमी के जरिए? हाँ। अब वो क्या चाहता था? बता दूं? बता ही दे। ठीक है, बताता हूँ, लेकिन पहले मेरे लिए नया पैक बना। फुर्ती से उस काम को अंजाम दिया। तब तक तरसेमलाल ने बचे हुए सिगरेट से नया सिगरेट सुलगा लिया। अब कुछ बोल भी तो सही। हरपाल उतावले स्वर में बोला। मामूली काम था वो। तरसेमलाल बोला, लेकिन हुआ नहीं। खामखा बीच में फच्चर फंस गया। फच्चर? वो कमीना एस आई जनकराज, वो साला धर्मराज, जैसे खुद पुलिसिया न हो, महात्मा हो, जैसे खुद कभी रिश्वत न खाई हो। बहन ने मेरे पांच हजार रुपए मरवा दिए। काम क्या था?
अरे, मायाराम के पास कुछ तस्वीरें थी जो कि उसने अपनी हमारे थाने में गिरफ्तारी के दौरान जनकराज को सौंपी थी। मायाराम की अपनी तस्वीरें? पागल है तू। अरे, जिनके कब्जे में खुद मायाराम ही आ गया हो, वो क्या उसकी तस्वीरों को सिर में मारेगा? सॉरी। मशहूर इश्तिहारी मुजरिम सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल की तस्वीरें जो कि सिर्फ मायाराम को मालूम था, अरविंद कौल नाम का एक बाबू बनकर दिल्ली में बसा हुआ था। झामनानी उन तस्वीरों की कापियां चाहता था। झामनानी? लो, मैंने कमस खाई हुई थी कि उस आदमी का नाम तुम्हारे सामने नहीं लूंगा, लेकिन साला अपने आप ही मुंह से निकल गया। तो फिर क्या हुआ? किसी गैर के सामने थोड़े ही निकला है। तू किसी को आगे बोल तो नहीं देगा? अरे तरसेमलाल, तू मेरे से ऐसी उम्मीद करता है? करता तो नहीं, लेकिन। कोई लेकिन वेकिन नहीं। तू समझना कि यहाँ की बात यहीं खत्म हो गई। हाँ यार, इसी बात पर कायम रहना। तू चिंता न कर। अब तू तस्वीरों के किस्से को आगे बढ़ा। वो क्या है कि मुझे बताया गया था कि वो तस्वीरें हमारे एसआई जनकराज ने मायाराम की फाइल में लगाकर फाइल आगे एसीपी को सौंप दी थी। मैंने महज इतना करना था कि एसीपी की गैरहाजिरी में उस फाइल में से वो तस्वीरें निकालनी थी, उनकी जेरोक्स कापियां बनवानी थी और असल तस्वीरें फाइल में वापस रख देनी थी। कल शाम एसीपी के जाने के बाद मैं उसके कमरे में घुसा था। मैं उसको काबू में करने ही लगा था कि एकाएक प्रेत की तरह वो एसआई का बच्चा मेरे सिर पर आ खड़ा हुआ था। तू रंगे हाथों पकड़ा गया तरसेमलाल? पकड़ा तो गया, लेकिन बाल बाका न कर सका मेरा न वो एसआई और न S H O. S H O के कमरे में मैंने ऐसा हाई टेंशन ड्रामा किया कि दोनों को पनाह मांगते ही बना। छोड़ दिया साहब ने तुझे? छोड़ दिया। नाक रगड़वा दी मैंने जनकराज एस आई की। शक्ल देखने वाली थी उसकी जब एस एच ओ मुझे उस इल्जाम से ये कह के बरी किया था कि जनकराज को जरूर मेरी बाबत कोई गलतफहमी हो गई थी। वाह वाह, इसे कहते हैं एक तो चोर ऊपर से चतुर। लेकिन यार जो कोड में खाद जैसी बात हुई थी वो पता है क्या थी? क्या थी? वो तस्वीरें उस फाइल में थी ही नहीं जो मैंने इतनी शिद्दत से एसीपी का ब्रीफकेस खोलकर बरामद की थी।
तो कहाँ थी? एस आई जनकराज के पास। क्या? यानी कि जनकराज ने वो तस्वीरें पहले ही फाइल में से निकाल ली थी? क्या पता क्या किया था उसने? निकाल ली थी या रखी ही नहीं थी? अब झामनानी क्या कहता है? उसने क्या कहना है? वो ये थोड़े ही कहेगा कि बेटा तरसेमलाल पांच हजार रुपए तो ले ही ले, तस्वीरें नहीं मिली तो न सही। उनकी कापियां हासिल होने के मामले में वो तेरे से तो नाउम्मीद हो ही गया होगा। वो तो है ही। मेरी तो अब उन तस्वीरों की तरफ झांकने की मजाल नहीं हो सकती। उनकी खातिर फिर कोई शिश करना तो आप बैल मुझे मार जैसी बात होगी। झामनानी क्या करेगा? वो भी अपनी कोशिश छोड़ देगा? मुझे तो उसने दोबारा कुछ करने के लिए नहीं कहा। यानी कि कोशिश छोड़ देगा? उम्मीद तो नहीं। वो रसूख वाला, पहुंच वाला और सौ बातों की एक बात, पैसे वाला आदमी है। वो अपनी आई पर आ गया तो इस बाबत सीधे एसीपी के पास पहुंच जाएगा। तब फर्क सिर्फ ये होगा कि चवन्नी के खर्चे में हो सकने वाला उसका काम एक रुपए में होगा, दो रुपए में होगा। क्या कह रहा है तरसेमलाल? वो एसीपी को भी रिश्वत ऑफर कर देगा? तू तो ऐसे कह रहा है जैसे कि वो ऐसा करेगा तो कोई अनर्थ हो जाएगा। अरे बड़े लोगों का ईमान बड़ा नहीं होता, उनकी फीस बड़ी होती है। तू कैसा हवलदार है जो इतनी सी बात नहीं समझता? अगर ऐसा है तो उसने इस काम के लिए तुझे क्यों कहा? मुझे क्यों कहा? हाँ, तुझे क्यों कहा? उसने चोर की मां को क्यों न पकड़ा? सीधे जनकराज को ही क्यों न अप्रोच किया जिसके पास की वो तस्वीरें थी? वो उसी को क्यों न बोला कि भाई अपनी फीस बोल और तस्वीरें मेरे हवाले कर। अब्बे! तरसेमलाल नेत्र फैलाता बोला, ये तो मुझे सूझा ही नहीं। अब सूझा है तो क्या जवाब है? तो ये जवाब है कि किसी वजह से वैसे झामनानी की दाल नहीं गली थी। जनकराज मेरे से पूछ भी रहा था कि मुझे वो काम करने के लिए झामनानी ने कहा था या देवीलाल ने। देवीलाल कौन? इंस्पेक्टर। कनाट प्लेस थाने का एस एच ओ ओ।
जरूर झामनानी ने उस काम के लिए पहले देवीलाल ट्राई किया होगा। देवीलाल के फेल हो जाने के बाद ही उसने मेरे से बात की थी। अब जब तू भी फेल हो गया है तो झामनानी किससे बात कहेगा? क्या पता, शायद जनकराज से ही करे जिसे कि तूने चोर की मां कहा। अब भले ही वो किसी को भी कहे, मेरे तो पांच हजार रुपए गए न। कोई बात नहीं, पचास हजार रुपए तो झामनानी से कमा ही लिए न। वो तो है, आगे फिर कोई मौका आ जाएगा। वो भी है। इन दादा लोगों की एक बात तो माननी पड़ेगी, उजरत जी खोल के देते हैं खिदमत की, कंजूसी नहीं करते। माले मुफ्त दिले बेरहम। क्या? कुछ नहीं, गिलास खाली कर। यार तू मेरे में ही डाले जा रहा है, अपने में तो डालता तू नहीं। मैंने स्कूटर चलाकर घर पहुंचना है, जबकि तेरे क्वार्टर का यहाँ से पैदल का रास्ता है। तू और नहीं लेगा? नहीं तो तू ऐसा कर, ये अद्धा मेरे हवाले कर, बाकी की मैं घर जाके पीऊंगा। कबूल। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। छोटा अंजुम ने भाई को फोन किया। किधर था? भाई सख्ती से बोला, दो बार फोन लगाना पड़ा, अपने एक काम से गया था। छोटा अंजुम खेदपूर्ण स्वर में बोला, अभी मैसेज मिला, अभी का अभी फोन लगाया। क्या हुक्म है? हुक्म भी बोलता हूँ, पहले कुछ और सुन। बोलो बाप। सोहल का फोन आया था। आया आखिरकार? हाँ। क्या कहता था? बहुत तड़प रहा था, बहुत वाही तबाही बक रहा था। यानी कि तुका की मौत का उसका गुस्सा अभी ठंडा नहीं हुआ जो सुनता नहीं, बीच में टोकता है। खता हुई बाप। चर्चगेट के यतीम खाने वाली फिरोजा घड़ीवाला का हो गया है। बम फटा वहां बहुत तबाही मची बताते हैं। यतीम खाना समझा कौन सा? जहां से सोहल को अरामत करके गजरे ने उसे अपनी गिरफ्त में लिया था। मालूम बाप। बहुत भड़का हुआ था वो फिरोजा की मौत पर। मुझे जिम्मेदार ठहरा रहा था। मैंने भी ठहराने दिया। मैंने तो उसे भी इशारा दिया कि वैसा अंजाम उसके और करीबी लोगों का भी हो सकता था। तूने कोई करीबी तलाश किया उसका?
तलाश तो जारी है बाप, पर अभी हाथ कुछ नहीं लगा। इस मामले में हमारे दिल्ली वाले नए जोड़ीदार ज्यादा जानकार मालूम होते हैं। तू इस बाबत ब्रजवासी से बात कर और ये भी पता कर कि उन लोगों का आगे क्या प्रोग्राम है। ठीक है, मैं अभी अभी नहीं, अभी वो तुझे टाल देगा। कल सुबह मिलना उससे। छोटा अंजुम की जान में जान आई। एन उसकी पसंद की बात कही थी भाई ने। कल नौरोजी रोड नहीं जा सका था वो, मन ही मन बोला आज कल की भी कसर निकाल कर आऊंगा। ठीक है। प्रत्यक्षता वो बोला मैं कल मिलता हूँ उससे। बढ़िया। तेरे को मालूम है कि मोबाइल पर फोन आए तो फोन करने वाले का नंबर फोन पर रिकॉर्ड हो जाता है? हाँ बाप, मालूम। सोहल ने जिस फोन से मुझे कॉल लगाई थी उसका नंबर भी मेरे फोन पर रिकॉर्ड हो गया था। मैंने पता लगाया है, वो नंबर होटल सीव्यू का है, लेकिन होटल तो बंद है। जाके देख, शायद खुल गया हो। वो सीव्यू में होगा। क्या बड़ी बात है, पहले भी दो बार वो सीव्यू को अपना अड्डा बना चुका है और चिराग तले अंधेरा वाली मसल कायम कर चुका है। क्या पता वो वहां के किसी पब्लिक टेलीफोन का नंबर हो। जाएगा तो कुछ मालूम होगा ना। नंबर नोट छोटा अंजुम ने किया। अगर वो वहां है, भाई की आवाज आई तो यकीनन न उसका नाम हमारा जाना पहचाना होगा और न शक्ल सूरत। इसलिए इतने बड़े होटल में उसकी मौजूदगी की तस्दीक करना बहुत होशियारी का और बहुत सब्र का काम होगा। मैं करेंगा बाप। वो वहां हुआ तो तेरा काम आसान हो जाएगा। मेरा काम? सोहल को खलास करने का काम। यानी कि अब उसकी तुम्हारे से बात कराना जरूरी नहीं बाप। बात हो तो गई, उसका हमारा मेल मुमकिन नहीं है। वो दो टूक ऐसा बोला बोला आग और पानी का मेल नहीं हो सकता। उस टेलीफोन नंबर की वजह से अब कम से हमें ये सूझ गया है कि वो कहाँ हो सकता है। अब तू दुआ कर कि वो सीयू में ही हो। अब तू उसे ढूंढ और बिना उसे कोई वार्निंग दिए खलास कर, ताकि उधर मुंबई में तेरा काम खत्म हो और मैं तुझे वापस बुला सकूं। मैं करेगा बाप। एक बात और। बोलो बाप।
उसे तेरे भिंडी बाजार वाले ठिए की खबर जान पड़ती है। जैसे उसके फोन नंबर से मैंने पता लगा लिया था कि वो होटल सीव्यू से कॉल कर रहा था, वैसे ही उसने तेरे फोन नंबर से तेरा भिंडी बाजार वाला पता जान लिया मालूम होता है। इसलिए मैं तेरे को बहुत खबरदार रहना माँगता है बाप। इधर ट्रैवल एजेंसी में तो क्या, वो भिंडी बाजार में भी कदम रखेगा तो। खामखा फैल रहा है मूर्खों की तरह। खता माफ बाप। तू क्या समझता है मुंबई में उसका कोई हिमायती नहीं होगा? हर जगह अकेला विचरता होगा वो प्रेत की तरह। वो खुद तेरे पीछे लगने की जगह किसी की तेरे पीछे लगाएगा तो तुझे क्या खबर लगेगी? मैं समझ गया। मैं खबरदार रहेगा और कहीं अकेले नहीं जाने का है, बॉडीगार्ड साथ रखने का है। बरोबर। वो टेलीफोन पर ईंट का जवाब पत्थर से देने की धमकी दे रहा था, इसलिए वो मेरे किसी करीबी पर वार करने की कोशिश कर सकता है। जिस एक ऐसे करीबी को वो जानता पहचानता है वो तू है, इसलिए बहुत खबरदार रहने का है। इसलिए और भी जरूरी है कि इससे पहले कि उसका वार चल सके, तेरा वार चल जाए। समझ गया? बरोबर बाप। बढ़िया। संबंध विच्छेद हो गया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। इरफान ने अपने जिस आदमी को बाबू कामले की निगरानी पर लगाया था उसका नाम पिचड़ था। रात साढ़े आठ बजे के करीब वो इरफान के पास पहुंचा तो इरफान ने सबसे पहले उससे यही सवाल किया कि वो उधर की निगरानी क्यों छोड़ आया था। अब उधर कुछ नहीं रखा। पिचड़ बोला, उधर मालूम होना था, हो गया। क्या मालूम हो गया? कैसे मालूम हो गया? अभी एक घंटा पहले कमाठीपुरे के ईरानी के उसी रेस्टोरेंट में, जो कि बाबू कामले का अड्डा था, चार आदमियों की मीटिंग हुई थी जिनमें से एक बाबू कामले था और बाकी के तीन, उनमें से किसी को पहचाना? दो को पहचाना। कौन थे वो? दोनों कंपनी के प्यादे थे। एक का नाम भौमिक है और दूसरे का इंदौरी। जब तीन कंपनी के प्यादे थे तो बाकी एक जिसे तूने नहीं पहचाना वो भी ऐसा ही होगा, जाहिर है। और और ये कि हैरानी की बात थी कि बराबर के दर्जे के प्यादे इंदौरी के साथ बहुत अदब से पेश आ रहे थे और उसकी हर बात बड़े गौर से सुन रहे थे। बाबू कामले भी? हाँ, वो भी। इसका क्या मतलब हुआ? मेरे को जो मतलब समझ में आता है वो ये है कि वो लोग इंदौरी के ही अंडर में काम कर रहे हैं। ये नहीं हो सकता। एक मामूली प्यादे की बिना किसी ऊपरी हुक्म के सोहल पर हाथ डालने की वो भी एक नहीं, दो बार मजाल नहीं हो सकती। बाप, जो मेरे को लगा वो मैं बोला। तेरे को गलत लगा। तेरे को ये लगा कि वो इंदौरी नाम का प्यादा सारे फसाद की जड़ है तो गलत लगा। उससे ज्यादा दम और हैसियत वाला प्यादा तो बाबू कामले हैं। कंपनी के खात्मे के बाद शायद न रहा हो। और एक दूसरे प्यादे ने, इंदौरी ने, बावजूद कंपनी के खात्मे के तरक्की कर ली हो। हाँ। इरफान ने दृढ़ता से इनकार में सिर हिलाया। अब जो मेरे को लगा वो मैं बोला। आगे बढ़। क्या मीटिंग हुई उनमें कुछ जान पाया? कील ठोक के तो नहीं जान पाया लेकिन अंदाजा लगा पाया। क्या? अंदाजा ही बोल। उनमें जिक्र का खास मुद्दा होटल सीव्यू के करीब का वो गोदाम था जिसमें से होकर होटल का खुफिया रास्ता है। बाप, उनकी खूब कुसर से लगता था कि या तो सोहल उस रास्ते से होटल में दाखिल होने वाला था और या फिर वो पहले से भीतर था और उधर से बाहर निकलने वाला था। कब? कभी भी। वो क्या करेंगे? वो गोदाम की निगरानी करेंगे। और अगर उनकी सोच सच निकली तो वो सोहल पर तीसरा वार करेंगे। हाँ, ये तो बड़ी लंबी निगरानी का काम है। पता नहीं यो मुराद पूरी हो न भी पूरी हो तो किसी हद तक उन्हें निगरानी बरकरार रखनी पड़ेगी ना। वो तो है। कब से चलेगा निगरानी का ये सिलसिला? अभी से जारी है, लेकिन उनकी बातों से लगता था कि कल सुबह से वो इस पर खास तवज्जो देंगे। हूँ, ठीक है, फिलहाल तेरा काम खत्म। पिचड़ ने सहमति में सिर हिलाया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। नक से शिक तक सजे धजे विमल शोराब और विक्टर नौरोजी रोड वाले ठिए पर पहुंचे। वो रात साढ़े नौ के करीब का वक्त था। मदाम सीक्वेरा ने खुद आगे बढ़कर अपने नए ग्राहक नैरोबी के बाके सरदार का स्वागत किया। क्या प्रोग्राम मानता है? वो एक कान से दूसरे कान तक मुस्कराती हुई बोली।
बोलो भाई, नौनिहालो, राजा साहब शोहाब और विक्टर से बोले। प्रोग्राम। शोहाब ने बड़ी मासूमियत से पलकें झपकाई। इमीडिएट ऊपर जाना माँगता है या पहले नीचे? ऊपर। शोहाब बोला। फिर नीचे भी। विक्टर जल्दी से बोला। टाइम लगा तो विमल बोला फिर ऊपर। मैं समझ गया। क्या समझ गया, मैडम? पहले क्विकी माँगता, फिर सोचेंगा। यस, एग्जैक्टली। ओके, तुम छोकरी लोग को देखो, मैं रूम का पोजीशन देखता है। जरूर। बार के पीछे छोकरी लोगों का ड्रेसिंग रूम था जहां की तीनों पहुंचे। वहां कई लड़कियां मौजूद थी जो आपस में बतिया रही थी, टीवी देख रही थी, पत्रिकाओं के पन्ने पलट रही थी। तुम अपना काम करो, विमल बोला, मैं मैडम को पेमेंट करके और पाँच दस मिनट रॉलेट पर किस्मत आजमा के आता हूँ। ठीक है, शोहाब बोला। विमल रॉलेट टेबल पर पहुंचा। उसने कुछ अरसा वहां छोटे छोटे दाव लगाए जिनमें वो हर बार जीता। फिर वो मिसेस सिक्वेरा के पास पहुंचा जो कि उसे अपने ऑफिस में ले गई। विमल ने अपनी जेब से पाँच पाँच सौ के नोटों का एक मोटा लंदा निकाला और बोला, यस थर्टी। मिसेस सिक्वेरा बोली, फार वन आवर राजा साहब के और उनके फ्रेंड्स के लिए स्पेशल रेट, हमारे स्पेशल पैट्रन मिस्टर लोहिया की वजह से। Thank you madam. विमल ने उसे तीस हजार रुपए सौंपे। आज ऊपर रूम का प्रॉब्लम नोट संभालती वो बोली, जो तीन रूम में दिया उनमें से एक एक स्पेशल गेस्ट के लिए एडवांस में बुक है, इसलिए उस रूम को ग्यारह बजे से पहले हर हाल में खाली कर देना माँगता है। ऐसा ही होगा। Thank you. आपका फ्रेंड गर्ल्स को लेकर ऊपर गया, हम भी जाते हैं। विमल बाहर निकला और फिर सीढ़ियां तय करके पहली मंजिल पर पहुंचा। शोहाब उसे गलियारे में मिला। सात नंबर मिल गया। वो बोला, मुझे नीचे खबर लग गई थी, लगता है आज कामयाबी जरूर हाथ लगेगी। लड़की भीतर है। लड़की? सात नंबर में जाने का टिकट। ओ, मैं देखता हूँ। तू इरफान को खबर कर। अभी। विमल सात नंबर कमरे के दरवाजे पर पहुंचा। उसने उस पर हौले से दस्तक दी और भीतर दाखिल हुआ।
भीतर एक निहायत कमसिन, निहायत हसीन लड़की अपने बालों में कंघी फिरा रही थी। विमल को आया जानकर उसने कंघी फेंक दी, उसकी तरफ घूमी और बड़े मशीनी अंदाज से मुस्कराई। हेलो माय डियर, विमल बोला। हेलो सर, वो मीठे स्वर में बोली। हालांकि हमने खुद तुम्हें नहीं चुना, लेकिन जो दिखाई दे रहा है वो हमें पसंद है। थैंक यू सर। मैं आपके लिए ड्रिंक बनाऊं? नहीं, अभी नहीं, बाद में। हाँ, no problem. Shall I undress? तब विमल को उसकी बाद में का मतलब समझ में आया। नहीं, वो जल्दी से बोला, अभी नहीं, एज यू विश सर। आज हम बहुत खुश हैं। अच्छा, आज नीचे रॉलेट टेबल पर हमारी किस्मत ने हमारी बहुत साथ दिया। Very good. हम अपनी खुशी और अपनी अच्छी किस्मत किसी से शेयर करना चाहते हैं। किससे? तुम्हारे से। कैसे सर? ऐसे। विमल जेब से पाँच पाँच सौ के दस नोट निकालता बोला, ये पाँच हजार रुपए हैं। नीचे जाकर रॉलेट टेबल पर दस बार दस दाव लगाओ। हार हमारी, जीत तुम्हारी। ओह no, oh yes sir, I may win fifty thousand rupees which will be all yours. लेकिन हारोगी तो सिर्फ पाँच हजार रुपए हारोगी, लेकिन वो हार हमारी होगी, वो नुकसान हमारा होगा। That is very nice of you sir. Now get along. मैं बहुत जल्दी लौटने की कोशिश करूंगी। कोई जल्दी नहीं। You take your own time. आधे घंटे में भी लौट आओगी तो अभी बहुत टाइम बाकी होगा। विमल एक क्षण ठिठका और फिर एक आंख दबाता बोला, क्विकी के लिए। Yes sir, you will have great experience today. Thank you my dear. उसके जाते ही विमल ने दरवाजे को भीतर से चिटखनी लगाई और खिड़की के करीब पहुंचा। उसने खिड़की पर से पर्दा एक तरफ सरकाया, उसके दोनों पल्ले खोले और बाहर झांका। नीचे पिछवाड़े की गली में विक्टर की टैक्सी मौजूद थी। विमल ने हौले से सीटी बजाई। तत्काल सीटी का जवाब सीटी से मिला।
विमल ने फुर्ती से अपनी कमीज पतलून से बाहर निकालकर ऊपर सरकाई और कमर के गिर्द लिपटी नायलॉन की पतली, लंबी रस्सी को खोलकर वहाँ से अलग किया। उसने रस्सी का एक सिरा खिड़की की ग्रिल में से गुजारा और रस्सी को ढील देनी शुरू कर दी। जल्दी ही रस्सी को एक हल्का सा झटका लगा। उसका मतलब था कि रस्सी नीचे पहुँच चुकी थी और इरफान के हाथ में आ चुकी थी। विमल प्रतीक्षा करने लगा। थोड़ी देर बाद रस्सी को इकट्ठे दो झटके लगे। विमल ने रस्सी को वापस खींचना शुरू कर दिया। दूसरा सिरा ग्रिल के पास पहुँचा तो उसके साथ उसे डायनामाइट की चार स्टिक और दो लीड वाली बिजली की तार जैसा तार का एक बारीक गुच्छा बंधा दिखाई दिया। उसने ग्रिल से बाहर हाथ निकालकर रस्सी की गांठ खोली और फिर एक एक करके तार का गुच्छा और चारों स्टिक भीतर खींच ली। फिर उसने रस्सी खिड़की से बाहर फेंक दी और वापस डबल बेड के करीब पहुँचा। विशाल बेड की सज धज बहुत फैसी थी। उस पर जो साटन की गुलाबी चादर बिछी हुई थी, वो बेड के दोनों पहलुओं से नीचे कालीन बिछे फर्श तक पहुँचती थी। उसने बेड का अपनी ओर का सिरा उलटकर पलंग पर डाल दिया और नीचे झांका। बेड का तला फर्श से कोई एक फुट ऊँचा था। उसने तार के गुच्छे को खोला, उसके एक सिरे को स्टोमाइट की स्टिक्स के साथ जोड़ा और स्टिक्स को पलंग के नीचे रखकर चादर को पूर्ववत नीचे की तरफ़ लटका दिया। कालीन ऐसा था जो कि पलंग के करीब तक ही पहुँचता था, उसके नीचे भी नहीं बिछा हुआ था। उसने उसको रोल करके एक तरफ़ किया और तार को खिड़की तक उसके नीचे बिछाकर उसे वापस यथास्थान कर दिया। खिड़की के करीब ही रेफ्रिजरेटर रखा था। उसने तार को रेफ्रिजरेटर के नीचे से गुजारा और उसके पीछे ले जाकर खिड़की की चौखट के पास निकाला। उसने तार को ग्रिल में से गुजारकर बाकी सारी की सारी तार को नीचे लटका दिया और खिड़की को बंद करके आगे पर्दा सरका दिया। फिर उसने परे हटकर पलंग से खिड़की तक निगाह दौड़ाई। रेफ्रिजरेटर और खिड़की की साइड के बीच के कोई छह इंच के हिस्से में तार दीवार पर नुमाया हो रही थी, जिसे छुपाने का एक ही तरीका था कि वो रेफ्रिजरेटर को छह इंच खिड़की की तरफ़ सरका देता। उसने ऐसा किया लेकिन तत्काल रेफ्रिजरेटर को यथास्थान कर दिया।
रेफ्रिजरेटर के चार पायों के निशान कालीन में बहुत गहरे बने हुए थे, जिसका दिखाई देना तार दिखाई देने से कहीं ज्यादा खतरनाक था। पायों के निशान न भी दिखाई देते तो भी उस कमरे में रोज रात बिताने वाला शख्स एक निगाह में भांप सकता था कि रेफ्रिजरेटर के साथ कोई छेड़खानी की गई थी। वो पलंग के करीब पहुंचा। उसके पहलू में बने स्विच बोर्ड से उसने कमरे की कुछ फालतू बत्तियां बुझाई तो कमरे पहले जैसी जगमग न रही। तब उसने दीवार की तरफ निगाह दौड़ाई तो बारीक तार उसे न दिखाई दी। गुड। उसने दरवाजे पर जाकर उसकी चिटकनी गिरा दी, वापस आकर पलंग पर ढेर हुआ और प्रतीक्षा करने लगा। लड़की वापस लौटी। उसकी आंखों में जीत की चमक थी, लेकिन वो आवाज मायूसी उंडेलती हुई बोली, सॉरी हनी, दाव न लगा। नो प्रॉब्लम। विमल बोला, लगता है मेरी किस्मत और तुम्हारी किस्मत सहेलियां न बन सकी। No. Yes. I will have that drink now. Yes sir. यहाँ पीटर स्कॉट है। कोई फैंसी ड्रिंक या कांच विस्की मांगता है तो पेमेंट करके नीचे से मंगाना पड़ेगा। Peter Scott will do. Right sir. अपने लिए भी बनाना। Yes sir. आधे घंटे में दो पैग विस्की के विमल ने लड़की के साथ पिए, जिसके दौरान लड़की ने बीस बार कपड़े उतारने की पेशकश की, जिसे कि विमल ने अभी नहीं कहकर टाला। आखिरकार उसने घड़ी पर निगाह डाली और उठता हुआ बोला, सॉरी स्वीट हार्ट, आज मूड नहीं बना। आपने मौका ही न दिया मुझे। लड़की बोली, मूड तो यूं उसने चुटकी बजाई बनता। हाँ शायद। दरअसल जुए में जीत का भी अपना मजा होता है। जिस दिन हमें वो मजा हासिल होता है उस दिन बाकी के सारे मजे हैच हो जाते हैं। You understand our point? Yes sir. हम नीचे जाकर एक दो घंटे फिर रॉलेट पर किस्मत आजमाएंगे, फिर जीतेंगे और फिर तुम्हें तलब करेंगे। सर, पेमेंट फिर करना पड़ेगा। We won't mind. You are very generous person sir. अब चलें? विमल फिर घड़ी देखता हुआ बोला, मैडम ने ग्यारह बजे से पहले ये कमरा खाली कर देने के लिए कहा था। सर, अभी पौने ग्यारह बजे हैं। आप पाँच सात मिनट अभी यहाँ टिक सकते हैं। आप चाहें तो इतने में भी मैं आपको।
पूर्ण ढंग से विमल को देखती वो खामोश हो गई। नहीं। विमल बोला, हम मैडम से वादा खिलाफी नहीं करना चाहते। Sir, I will be real quick. I will do a great job upon you. Sorry honey, better luck next time. As you wish. Vimal उसके साथ कमरे से बाहर निकला। नीचे हॉल में पहुंचकर वो उससे अलग हो गया और बार पर पहुंचा। शहाब वहां पहले से मौजूद था। विमल ने उससे निगाह मिलाई, सहमति में सिर हिलाया और फिर बार से एक ड्रिंक हासिल करके उसे चुसकने लगा। ग्यारह बजने में दस मिनट पर छोटा अंजुम वहां पहुंचा और सीधा लड़कियों के ड्रेसिंग रूम में घुस गया। उसके साथ आए दो बॉडीगार्ड पीछे ठिठके खड़े रहे। पांच मिनट बाद वो मुर्गी की तरह एक लड़की को बगल दबोचे वहां से बाहर निकला और सीढ़ियों की तरफ बढ़ा। आज तो ये पहले से टुन्ना मालूम होता है, शोहाब विमल के कान में फुसफुसाया। अच्छा है। दीवार पर नुमायां होती बारूद की फ्यूज वायर को याद करता विमल बोला, हमारे लिए अच्छा है। सीढ़ियों के दहाने पर मिसेस सिक्वेरा खड़ी थी। मेरा कमरा तैयार है, छोटा अंजुम बोला। यस मैन, वो बोली, पहले ऑफिस में आने का था, पेमेंट का वास्ते। छोटा अंजुम ने लड़की की कमर से हाथ निकालकर जेब में डाल और नोटों की एक मोटी गड्डी यूं मिसेस सिक्वेरा की तरफ उछाली जैसे वो उसने उसके मुंह पर मारी हो। मिसेस सिक्वेरा ने जरा बुरा न माना, उसने नोट काबू में किए और दांत चमकाती बोली, थैंक यू। छोटा अंजुम लड़की के साथ आगे बढ़ा। उसके दोनों गार्ड उसके पीछे सीढ़ियां चढ़ने लगे। ये क्या हो रहा है? विमल हड़बड़ाया। लौट आएंगे, शोहाब अनिश्चित भाव से बोला, पहुंचा कर लौट आएंगे। पीछे जा। अगर उन्होंने कमरे की तलाशी भी ली तो हमारा यहाँ से खिसक चलना ही ठीक होगा। ठीक है। मैडम ने रोका तो क्या बोलेगा? नहीं रोकेगी। विक्टर अभी ऊपर है। मेरे वाली लड़की भी अभी ऊपर है। मैडम को मालूम है। ठीक। शहाब सीढ़ियों की ओर बढ़ चला। कुछ क्षण बाद विमल ने वैट उनहत्तर की एक बोतल और दो तंदूरी चिकन से सजी प्लेट ट्रे पर रखे एक वेटर को ऊपर को लपकते देखा। पांच मिनट बाद शोहाब वापस नीचे आया।
आज गार्डों की ड्यूटी का प्रोग्राम बदल गया जान पड़ता है। वो दबे स्वर में बोला, एक सात नंबर कमरे के दरवाजे के बाहर कुर्सी डाले बैठा है और दूसरा ऊपर सीढ़ियों के दहाने पर खड़ा है। कोई कमरे के भीतर न गया? एक गया था लेकिन वो इतनी जल्दी वापस लौट आया था कि उतने में ये ही तस्दीक हो सकती थी कि कमरा खाली था, कोई बारीक तलाशी मुमकिन नहीं थी। आई सी। ऊपर से अपना जवान उतावला हो रहा था। गार्ड को उसकी जल्दी कर जल्दी कर की हिदायत बाहर तक सुनाई दे रही थी। लिहाजा हालात काबू में है। फिलहाल ऊपर वाले ने चाहा तो आगे भी काबू में ही रहेंगे। ऐसा है तो हमारा यहाँ रुकना क्यों जरूरी है? लड़की की वजह से। लड़की जो छोटा अंजुम के साथ है, उसकी जान की परवाह न होती तो हम ऊपर टाइम बम लगाते जो कि आसान काम होता। मैं नहीं चाहता कि वो बेचारी खामखा गेहूं के साथ घुन की तरह पिसे। ओ, तुमने कहा था कि उसके साथ की लड़की एक बार वापस नीचे आ जाए तो लौट कर ऊपर नहीं जाती। उसके बाद वो खाना मंगा कर खाता है और सो जाता है। हम उसको खाना सर्व किए जाने तक इंतजार करेंगे। शोहा ने खामोशी से सहमति में सिर हिलाया। छोटा अंजुम लड़की पर से लुढ़क कर परे और हुआ उसके कूल्हे पर एक धौल जमाता हुआ बोला, फूट। सहमति में सिर हिलाती लड़की जबरन मुस्कराई और उठकर अपने कपड़े पहनने लगी। उसने वॉल क्लॉक पर निगाह डाली तो पाया कि अभी मुश्किल से बारह बजे थे। साहब मूड में नहीं, उसने मन ही मन सोचा, पीने पर ज्यादा जोर दिया। एन वो ही बात छोटा अंजुम के जेहन में बज रही थी। भाई की इस वार्निंग ने कि उस पर सोहल का वार हो सकता था, उसे डरा तो नहीं दिया था लेकिन विचलित जरूर कर दिया था। इसीलिए अपनी रूटीन के खिलाफ और मदाम के एतराज के बावजूद वो दोनों बॉडीगार्डों को ऊपर तक लाया था, जिनमें से एक तो ऐन उसके दरवाजे के बाहर बैठा हुआ था। बिल्कुल तो सेफ था वो वहां। सोहल को तो उसके उस ठिये की भनक तक नहीं लग सकती थी। और भिंडी बाजार में किसी का उस पर वार करने की कोशिश करना तो अपनी आ बैल मुझे मार जैसी हालत करना था। बाकी जहां कहीं भी वो जाता था, चार बॉडीगार्ड साथ लेकर जाता था जो कि बहुत काफी थे।
उन तमाम तसल्लियों के बावजूद आज उसका मूड उखड़ा हुआ था। जो आदमी चलता फिरता प्रेत कहलाता था, वन मैन आर्मी कहलाता था, जो जैसे शेर की मांद में घुसकर बखिया के सिर पर जा खड़ा हुआ था, उसकी निगाह क्रम अब उस पर हो सकती थी। ये छोटा अंजुम के लिए यकीनन विचलित करने वाली खबर थी। छोटा अंजुम खुद एक खतरनाक मवाली था और दुर्दांत हत्यारा था। वो न मरने से डरता था, न मारने से डरता था, लेकिन अपनी पास्कल के बार में सोहल से मुलाकात को वो जब भी याद करता था, उसे यही एहसास होता था कि वो आदमी किसी और ही मिट्टी का बना हुआ था। कोई धमकी उस पर कारगर नहीं होती थी, कोई अंजाम उसे डरा नहीं पाता था। बड़े से बड़े गैंगस्टर के गिरहबान में हाथ डालने को तड़पता जान पड़ता था। क्या बला था ये शख्स सोहल? उसके साथ तो जैसे पेश आया सो आया, भाई को भी कड़क बोल दिया। दरवाजे पर दस्तक पड़ी। तब उसे ख्याल आया कि लड़की वहां से कब की रुखसत हो चुकी थी। उसने अपनी कमर के गिर्द एक चादर लपेटी और उच्च स्वर में बोला, खुला है। एक वेटर भीतर दाखिल हुआ जो उसे डिनर सर्व करके चला गया। उसने वैट उनहत्तर की बोतल पर निगाह डाली। अमूमन लड़की के जाने तक वो बोतल खाली हो चुकी होती थी, लेकिन आज वो आधी भरी हुई थी। उसकी वजह ये भी थी कि आज तीन पैग विस्की चढ़ाकर ही वो वहां पहुंचा था, जैसा कि वो अमूमन नहीं करता था। आज तो दो तंदूरी चिकन में से भी एक तीन चौथाई बाकी था। खामखा क्या लड़की, क्या विस्की, क्या चिकन, सब कुछ बदमजा हो गया था। डिनर में भी उसकी वैसी ही औनी पौनी रुचि थी। खाने की तरफ हाथ बढ़ाने की जगह उसने अपने लिए विस्की का एक पैक तैयार किया। उसने उसे जबरन और फौरन अपने हलक में उंडेला जैसे उसे अंदेशा हो कि कहीं उसका इरादा न बदल जाए और फिर एक पैग और तैयार किया। उस पैग में से उसने एक चुस्की मारी और फिर उसे हाथ में उठाए बाथरूम में पहुंचा। कमोड की जगह उसने सिंक में पेशाब किया और फिर लड़खड़ाता हुआ वापस लौटा। बाथरूम से बाहर कदम रखते ही वो ठिठका। कोई बात थी जो उसे खटक रही थी। क्या? कोई बात जो पहले नहीं होती थी लेकिन आज थी। उसने अपने सिर को एक जोर का झटका दिया और विस्की का एक घूंट पिया। पलंग से उठकर बाथरूम की तरफ आते समय खिड़की की तरफ उसकी पीठ थी, लेकिन अब लौटती बार खिड़की की तरफ मुंह था।
तब उसे रेफ्रिजरेटर और खिड़की के बीच में तनी वो बारीक तार दिखाई दी। दीवार पर कोई लकीर जान पड़ती है। नहीं, लकीर नहीं है, कुछ और है। पूर्ववत लड़खड़ाता कमर से लिपटी चादर से उलझता, उसे संभालता वो खिड़की के करीब पहुँचा। तार ही थी। उसने उसे टटोला। कहाँ जा रही थी? कालीन के नीचे। उसकी निगाह धीरे धीरे सरकती कालीन के दूसरे सिरे तक पहुँची जहाँ की पलंग था। नशे को अपने जेहन से झटकने की कोशिश करता वो पलंग के करीब पहुँचा। उसने विस्की के गिलास को अपने बाएँ हाथ में स्थानांतरित किया और नीचे झांका। तभी भीषण विस्फोट हुआ। विस्फोट ऐसा शक्तिशाली था कि पलंग फर्श से कई फुट ऊपर तक उछल गया और उसके परखच्चे उड़े गए। फर्श के लेवल तक नीचे झुके छोटा अंजुम का सिर धड़ से अलग हो गया, बाईं बाह कंधे से उखड़कर पीछे दीवार से जाकर टकराई और उसके खून का कमरे में जैसे फव्वारा छूटा। सब कुछ पलक झपकते हुआ। छोटा अंजुम अभी कुछ समझ भी नहीं पाया था कि वो अपने बनाने वाले के रूबरू हाजिरी भर रहा था। चैप्टर तीन। शनिवार, तेरह मई, मुंबई, दिल्ली। टेलीफोन की घंटी बजी। विमल ने रिसीवर उठाया और माउथपीस में बोला, हल्लो। इरफान बोलता हूँ, बाप। आवाज आई कल की अफरातफरी में एक खास बात बोलना भूल गया। क्या? होटल से बाहर जाएँ तो गोदाम के रास्ते जाने का नहीं है, न ही गोदाम के रास्ते वापस लौटने का है। वजह? मुलाकात पर बोलूंगा, ठीक है। उसने रिसीवर वापस क्रेडल पर रख दिया। होटल में राजा साहब तो स्थापित हो ही चुके थे, उनका सेक्रेटरी और चीफ असिस्टेंट कॉल भी स्थापित हो चुका था। दोनों की होटल में मौजूदगी का भरम बनाए रखने के लिए बवक्त जरूरत विमल का होटल से बिना किसी की निगाह में आए चुपचाप खिसकना जरूरी था, जो कि गोदाम के रास्ते संभव था। अब इरफान उस रास्ते के इस्तेमाल पर पाबंदी लगा रहा था तो जरूर कोई खास ही वजह थी। उसने भाई का मोबाइल नंबर निकाला और उस पर फोन लगाया। तत्काल उत्तर मिला। मैं तुझे रात को ही फोन करना चाहता था, विमल बोला, लेकिन तेरा लिहाज किया, तुझे सोते से न जगाया, तुझे डिस्टर्ब न किया। क्या चाहता है? भाई की आवाज आई। खबर लग गई? हाँ लग गई। रात को ही लग गई थी या अभी लगी? रात को ही लग गई थी।
यानी कि तेरे सगे वालों ने, तेरे करीबियों ने तेरा वो लिहाज न किया जो कि मैंने किया। अब क्या चाहता है? मैंने बोला था कि ईंट का जवाब पत्थर से मिलेगा। सोहल, तूने एक बेगुनाह का खून किया जिसके लिए तेरा खुदा तुझे कभी माफ नहीं करेगा। तेरे कहने से बेगुनाह हो गया तेरा छोटा अंजुम? हाँ, क्योंकि मेरे से बेहतर कौन जानता हो सकता है कि वो फिरोजा का कातिल नहीं था, उसका तुका और वागले की मौत से कुछ लेना देना नहीं था। तेरे बारे में ये बहुत मशहूर है कि तूने कभी किसी बेगुनाह की जान नहीं ली, लेकिन आज के बाद ऐसा दुनिया तेरे बारे में कहे तो कहे, तू खुद अपने बारे में ऐसा नहीं कह सकेगा। ये वो शख्स बोल रहा है जो अभी कल इन्हीं वाकयात की एवज में बधाइयाँ बटोरने की कोशिश कर रहा था। मैंने कभी ये नहीं कहा था कि वो कत्ल मैंने करवाए थे, लेकिन ये भी नहीं कहा था कि नहीं करवाए थे। साथ हुआ, उससे मुझे सबक लेने की राय दी थी, मुझे खुली धमकी दी थी कि सिर्फ तुका, वागले और फिरोजा ही मेरे करीबी नहीं थे। तू जो मर्जी बकता रह, लेकिन हकीकत यही है कि अभी तक भाई ने कुछ नहीं किया, जो किया किन्हीं और लोगों ने ही किया। किन्होंने? नाम ले उनका। लेकिन अब आइंदा जो करेगा भाई करेगा। कोई शेर की मूछ का बाल नोच ले और शेर खामोश रहे, ये नहीं हो सकता। यानी कि तू इधर आ रहा है, आ रहा है तो मैं तेरे लिए लाल कालीन बिछा कर रखूंगा और शाही दस्तरख्वान सजा कर रखूंगा। नहीं आ रहा तो मैं आता हूँ। तू आता है? हाँ, तेरे से गले लग के मिलने के लिए। मैंने पासपोर्ट का इंतजाम कर लिया है। बहुत जल्द तू मुझे अपने सिरहाने खड़ा पाएगा। मैं उस मुबारक दिन का इंतजार करूंगा, लेकिन तब तक मेरी एक बात सुन ले। तुका वगैरह के कत्ल से भड़क कर मेरे खिलाफ तू जो कदम उठाएगा, दुश्मन को पहचाने बिना वार करने वाला आदमी हमेशा खुदकुशी का तमन्नाई होता है। पहले अपने दुश्मन पहचान, वरना बेमौत मारा जाएगा। अगर तेरा इशारा दिल्ली वालों की तरफ है तो समझ कि वो भी अब चंद घड़ियों के ही मेहमान है। और दोस्तों को भी पहचान। दोस्त यानी कि तू? यकीनन मैं। सोहल, या मेरी दोस्ती कबूल कर या चौतरफा हमले के लिए तैयार रह। दोस्ती कबूल करूं तो चौतरफा हमला नहीं होगा।
नहीं होगा। फिर मैं छोटा अंजुम की मौत का भी गम खा जाऊंगा। फिर तेरे दुश्मन मेरे दुश्मन होंगे। फिर मैं ही उनका सफाया कर दूंगा जो कि तेरे पीछे पड़े हैं, लेकिन जिनसे आजकल तू हाथ मिला रहा है। यही समझ ले। लिहाजा सगा तो तू किसी का न हुआ न। आज जैसे तू सोहल की खातिर उनकी दोस्ती पर थूकेगा, कल तू किसी और की खातिर सोहल की दोस्ती पर थूक देगा। ऐसा नहीं होगा। क्या गारंटी है? भाई की जुबान गारंटी है। भाई की जुबान न हुई टकसाली सिक्का हो गई। तू बहुत बोलता है भाई, लगता है मैं तेरे से बहस में नहीं जीत सकता। तू मेरे से कैसे भी नहीं जीत सकता। वहम है तेरा। तूने मिसेस सिवेरा के ठिए का एक कमरा उड़ाया, मैं पूरा होटल सीव्यू उड़ा दूंगा तो सोच तू कहाँ होगा और तेरे हिमायती कहाँ होंगे। विमल सकपकाया। सीव्यू का नाम किस लिए? वो बोला। सोच, समझ जाएगा। समझाने के लिए ही नाम लिया है। अभी नहीं समझ पा रहा तो सब समझ जाए तो फिर फोन करना। तब तक के लिए खुदा हाफिज। संबंध विच्छेद हो गया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। दस बजे एस एच ओ नसीब सिंह अपने थाने में अपने ऑफिस में आकर बैठा। आते ही उसने हवलदार तरसेमलाल को तलब किया। बैठ, वो बोला। तरसेमलाल सकपकाया सा उसके सामने एक कुर्सी पर बैठ गया। कितनी उम्र ही गई? एस एच ओ ने सहज भाव से पूछा। जी, सकपकाया सा तरसेमलाल बोला। ऊंचा सुनता है? जी नहीं। मैंने पूछा था कितनी उम्र हो गई? चालीस। चालीस तो कोई खास उम्र नहीं। ठीक दिखाई देता होगा? ठीक सुनाई देता होगा? जी हाँ, अभी तो सब चौकस है। मैंने अभी का ही पूछा, खासतौर से सुनाई देने के बारे में। सब बढ़िया है जनाब। बढ़िया ही होना चाहिए। एस एच ओ ने घंटी बजाई तो एक सिपाही ने भीतर कदम रखा। दरवाजा बंद कर दे। एस एच ओ ने आदेश दिया, जब तक मैं न बुलाऊं कोई भीतर कदम न रखे। सिपाही ने सहमति में सिर हिलाया और फिर आदेश का पालन किया। तरसेमलाल को एकाएक फिजा भारी लगने लगी। किस फिराक में था एस एच ओ?
एसएचओ ने दराज में से टेप रिकॉर्डर निकाला, उसमें एक ऑडियो कैसेट डाला और फिर बोला, मैं तुझे एक टेप सुनाने जा रहा हूँ। गौर से सुनना। वॉल्यूम कम लगे तो बताना। कोई बात समझ में न आए तो भी बताना ताकि मैं टेप को पीछे सरका कर वो हिस्सा तुझे फिर सुना सकूँ। समझ गया? समझ तो गया, साहब, लेकिन बात क्या है? बात भी समझ जाएगा। तो मैं शुरू करूँ? मर्जी है आपकी। एसएचओ ने टेप चालू किया। तरसेमलाल को खुद अपनी आवाज साफ सुनाई दी तो वो चौंका। फिर हवलदार हरपाल सिंह नेगी की आवाज, फिर उसकी, फिर नेगी की। माजरा समझते उसे देर न लगी। पिछली रात नेगी ने खामखा ही उसकी दावत नहीं की थी। जल्दी ही उसकी समझ में आने लगा कि नेगी ने जो किया था एसएचओ के सिखाए पढ़ाए किया था। ज्यों ज्यों टेप आगे बढ़ता गया, तरसेमलाल के चेहरे का रंग उड़ता गया। आखिर में जब टेप खत्म हुआ तो उस घिसे हुए करप्ट पुलिसिए का चेहरा कागज की तरह सफेद था। टेप समाप्त हुआ। एक बार फिर सुनेगा? एसएचओ बोला। तरसेमलाल का सिर मशीन की तरह इनकार में हिला। यानी कि सब पल्ले पड़ गया। चौकस तरसेमलाल के मुंह से बोल न फूटा। अब क्या कहता है? बचा लो माई बाप, तरसेमलाल गिड़गिड़ाता सा बोला, पाव पकड़ता हूँ। सारी हेकड़ी निकल गई। एसएचओ व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला, परसों तो बहुत फैल रहा था। एसआई जनकराज को जलील कर दिया, खुद मेरी बोलती बंद करा दी। खता हुई माई बाप। परसों रात की वारदात तो छोटा वाक्या था। तेरी कमीनगी की वजह से मायाराम बावा को लेकर कितनी बड़ी वारदात हुई। जान तक गई एक पुलिस अधिकारी की। सब तेरी वजह से हुआ। तरसेमलाल, तू तो गया काम से, लंबी सजा पाएगा। तरसेमलाल के रहे सहे हवास भी उड़ गए। सजा? वो घबराकर बोला। हाँ भैया, जेल तो तू जाए ही जाए, उससे पहले ही तेरा खून भी हो जाए तो बड़ी बात नहीं। खून? जिसकी बाबत तू नशे में मुंह फाड़ा, जब उसको तेरी करतूत की खबर लगेगी तो तेरा मुंह बंद करने के लिए वो और क्या करेगा? साहब, मेरे से खता हुई, बस इस बार बचा लो, कैसे भी बचा लो। मैं ताजिंदगी आपके पाव धो धो के पीऊंगा। जिंदगी बचेगी तो ऐसा कुछ करेगा ना?
साहब आप बचाएँगे तो बच जाएगी। मैं क्यों बचाऊँगा? साहब, मैं आपकी भेड़, मैं आपका पालतू कुत्ता, बचा लीजिए। मुझे गरीबी ने मारा। गरीबी ने नहीं कमबख्त, लालच ने मारा, अय्याशी ने मारा, हराम के माल की अंधा कर देने वाली चमक ने मारा। थाने की मुखबिरी करते वक्त अपनी करतूत का अंजाम न सोचा। कोई मरे चाहे जिए, सुथरा घोल बताशा पिए वाली मसल सच करके दिखाई तूने। साहब बचा लो, बस एक बार बचा लो। ठीक है, इतना गिड़गिड़ा रहा है तो बचा लेते हैं, भगवान आपका भला करे साहब। एस एच ओ ने उसके सामने एक फुलस्केप कागज और बाल पेन रखा। ये ये क्या? इस पर अपना इकबालिया बयान दर्ज कर। साहब, बयान ही दर्ज कर दिया तो फिर क्या बचा मैं? बचेगा। बयान का क्या होगा? उसे झामनानी को फांसने के लिए उसके खिलाफ इस्तेमाल किया जाएगा और तरसेमलाल पहले ही इनकार में सिर हिलाने लगा। क्या हुआ? साहब, झामनानी ने मेरे से कोई बात नहीं की थी, न मायाराम की बाबत और न सोहल की तस्वीरों की बाबत। तो किसने बात की थी? उसके एक आदमी ने जिसकी बाबत तक मैं अलग से जानता था कि वो झामनानी का आदमी था। यानी कि उसको झामनानी का आदमी समझकर तूने अंदाजा लगाया था कि तेरी खिदमत का खरीदार असल झामनानी था। हाँ साहब। टेप में तो तू झामनानी का जिक्र यूं कर रहा था जैसे वो तेरा हमप्याला हमने वाला हो। नेगी पर रौब गांठने के लिए साहब, नेगी पर रौब गांठने के लिए। इतना बड़ा और रसूख वाला आदमी भला क्यों कर मेरा एक मामूली हवलदार का हमप्याला हमन वाला होगा। एस एच ओ के चेहरे पर असंतोष के भाव आए। फिर क्या बात बनी? वो हड़बड़ाया। तरसेमलाल खामोश रहा। उस आदमी का नाम बोल, एस एच ओ बोला, जो इस बाबत तेरे से मिला था। तरसेमलाल ने एक फर्जी नाम बोला। पता बोल। उसने एक फर्जी पता बोला।
अब कागज पर अपना इस्तीफा लिख। तरसेमलाल जैसे आसमान से गिरा। जी। उसके मुंह से निकला। लिख कि किन्हीं व्यक्तिगत कारणों से तू पुलिस की नौकरी करता नहीं रह सकता। तू स्वेच्छा से अपने पद से इस्तीफा दे रहा है, जिसे कि आज ही से लागू माना जाए। साहब, रहम। ये रहम ही हो रहा है, कमीने। साहब, मेरे बच्चे भूखे मर जाएंगे। फौरन तो नहीं मर जाएंगे, क्योंकि अभी तेरे पल्ले पचास हजार रुपए हैं। साहब, साहब मैं तरसेमलाल अभी जेल में बंद नहीं होना चाहता तो फौरन मैं जो कहता हूँ वो कर। तेरी रिहाई इसी शर्त पर हो सकती है कि तू महकमे से इस्तीफा दे। साहब, इतनी बड़ी सजा न दीजिए, ट्रांसफर करा दीजिए, लाइन हाजिर करा दीजिए। नो। साहब, महकमे में क्या मैं अकेला करप्ट हूँ? जिस हमाम में सब नंगे हों वहां पकड़ा तू गया है। कोई और पकड़ा जाएगा तो उसका भी अंजाम तेरे से जुदा नहीं होगा, बल्कि तेरे से बुरा होगा, क्योंकि उसके सिर पर बचा लेने की दुहाई से पिघल जाने वाला कोई इंस्पेक्टर नसीब सिंह नहीं होगा। तरसेमलाल, अपने आप को खुशकिस्मत जान और फौरन हुक्म की तामील कर, वरना अभी हवालात में बंद होने के लिए तैयार हो जा। कांपते हाथों से तरसेमलाल ने बाल पेन उठाया और कुलजहान को खास तौर से अपनी तकदीर को और अपने दगाबाज सहकर्मी हरपाल सिंह नेगी को कोसता अपना इस्तीफा लिखने लगा। Asterisk asterisk asterisk. Vimal Nepean Hill पहुंचा। लोहिया कोठी में मौजूद था। वो विमल को अपने ऑफिसनुमा कमरे में मिला। वेलकम, वो बोला, सुबह सवेरे आए हो तो कोई खास ही बात होगी। बात तो खास ही है लोहिया साहब, विमल बोला। क्या? मुझे हाल में इशारा मिला है कि मेरी वजह से आप पर आंच आ सकती है। क्या? कुछ लोग मेरे पर प्रेशर बनाने के लिए उन लोगों पर हमले कर रहे हैं जो मेरे करीबी हैं, मेरे मेहरबान हैं। ऐसे एक शख्स आप भी हैं। तुम्हारा मतलब है कि मेरे पर भी हमला हो सकता है। जानलेवा, लेकिन आपसे किसी जाती अदावत की वजह से नहीं। तो मेरे से दुश्मनी निकालने के लिए, मेरे तक पहुंच बनाने के लिए। कमाल है, ऐसा भी कहीं होता है? होता है, हो रहा है। इसलिए आपको चेताने के लिए मैं खुद चल कर आया हूँ। चेत तो मैं गया भाई, लेकिन चेत कर क्या करूं? घर बंद होकर बैठ जाऊं? उसका क्या फायदा होगा? ऐसी कोई गारंटी नहीं है कि घर पर हमला नहीं हो सकता। तो मेरी आपसे दरख्वास्त है कि आइंदा चंद दिन आप बहुत सावधान रहें, कहीं अकेले न जाएं, गैर नावाकिफ लोगों से परहेज रखें और डेली रूटीन का भेद तो किसी को दे ही नहीं, उसे बदलते भी रहें। किसी ऐसे शख्स का कोई दावतनामा कबूल न करे जिसे कि आप जाती तौर से न जानते हो। हूँ। लोहिया साहब, ये चंद दिनों की जहमत है, फिर बहुत जल्द सब ठीक हो जाएगा। ठीक है। आप करेंगे ये सब? जरूर करूंगा भाई, मरना कौन चाहता है। एग्जैक्टली। तो मैं निश्चिंत हो जाऊं? हाँ। कोई खुदाई मार पड़ गई तो बात दूसरी, वरना इंसानी मार से तो मैं पूरी तरह से सावधान रहूंगा। Thank you. अब एक सवाल मेरा भी फरमाइए। कल रात मदाम सिक्वेरा के बादल में बम फटा और उसकी चपेट में आकर उसका एक स्टेडी कस्टमर मारा गया। तुम्हारा तो उस वारदात से कुछ लेना देना होगा नहीं। कैसे होगा? मेरा भी यही ख्याल था। अब तो वहां विजिट करना भी जरूरी नहीं रहा होगा। जी हाँ, समझ लीजिए कि जो एक बार देखा उसे दोबारा देखने की कोई हवस नहीं। ठीक। Asterisk asterisk asterisk. Vimal hotel Sea View के नए जनरल मैनेजर के ऑफिस में उसके सामने बैठा था। उस घड़ी वो अपने उस बहुरूप में था जिसमें उसने ओरिएंटल होटल्स एंड रिजॉर्ट्स के ऑफिस में पहली बार कदम रखा था। सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है? हाँ। आगे आगे भी ठीक ही चलेगा, बल्कि बेहतर चलेगा। मेरी कई ट्रैवल एजेंसीज में और टूर ऑपरेटर्स से बात हो गई है। आइंदा दिनों में हमें फॉरेन टूरिस्ट की बल्क बुकिंग्स बहुतायत में हैंडल करनी पड़ेंगी। ये बिजनेस हासिल करने के लिए हमने दो महीने के लिए अपने नॉर्मल रेट्स पर 40% डिस्काउंट की घोषणा की है। इतने डिस्काउंट के बाद होटल को प्रॉफिट हो पाएगा।
ऑक्यूपेंसी 50 से 75 परसेंट तक रही तो नहीं हो पाएगा, लेकिन नुकसान भी नहीं होगा। पिचहत्तर से ऊपर गई तो शर्तिया प्रॉफिट होगा। पचास से नीचे गई तो नुकसान होगा। आई सी। बस यही पूछना चाहते थे आप? नहीं। कुछ कहना चाहता था। कहिए, क्या कहना चाहते हैं? मुझे हिंट मिला है कि कुछ जराइम पेशा लोग अंडरवर्ल्ड से ताल्लुक रखते बाहर से आए कुछ लोगों की शह पर होटल को नुकसान पहुंचाने की कोशिश कर सकते हैं। होटल को या होटल के बिजनेस को? होटल को। होटल को नुकसान पहुंचेगा तो बिजनेस को नुकसान तो अपने आप पहुंचेगा। होटल को नुकसान से आपकी क्या मुराद है? कोई खामखा का खून खराबा हो सकता है, कोई बम फट सकता है। उदैनिया के नेत्र फैले। फिर वो विचलित भाव से बोला, ऐसा तो नहीं होना चाहिए। इन्हीं बातों से तो पहले होटल की साख बिगड़ी थी। होना तो नहीं चाहिए, लेकिन रोका कैसे जाए? पुलिस प्रोटेक्शन हासिल करने का तो सवाल ही नहीं पैदा होता। क्यों? ऐसे होटल में कौन ठहरेगा जहां हर जगह उसे पुलिस तैनात दिखाई देगी? तो फिर हमें अपनी सिक्योरिटी को मजबूत करना पड़ेगा। मैं भी यही कहना चाहता था। मिस्टर उदैनिया, मुझे होटल चलाने का तो कोई तजुर्बा नहीं, लेकिन कुछ ऐसी बातों का तजुर्बा है जिनका कि आपको नहीं है। मसलन? सुनिए, फाइव स्टार होटल के पैट्स का लगेज तो हम चेक नहीं कर सकते, लेकिन इतनी सावधानी जरूर बरत सकते हैं कि कोई लावारिस लगेज लॉबी में न दिखाई दे। ऐसा न हो कि कोई चेक इन की नीयत से अपने ऐसे लगेज के साथ लॉबी में पहुंचे जिसमें कि बम रखे हुए हो और फिर लगेज को लावारिस छोड़कर खुद खिसक जाए। अरे यूं इस होटल की लॉबी में पहले एक बार विस्फोट हो चुका है। आपको कैसे मालूम? सुना है। आई सी। होटल की रसद वगैरह की सप्लाईज को भी डेली चेक कराना होगा और ऐसा इंतजाम करना होगा कि सप्लाईज होटल से बाहर ही पिछले यार्ड में सर्विस एंट्रेंस के सामने डिलीवर हो ताकि सप्लायर का प्रतिनिधि बनकर कोई अवांछित व्यक्ति होटल में दाखिल न हो सके। गुड आइडिया। ये इंतजाम हो जाएगा। पार्किंग में सिक्योरिटी स्टाफ इक्का दुक्का ही होता है।
वहाँ ज्यादा आदमी होने चाहिए ताकि तस्दीक हो सके कि वहाँ होटल के मेहमानों के ही वाहन खड़े थे। इसी तरह टैक्सी स्टैंड पर रेगुलर टैक्सी वालों की पहचान बनानी होगी। ठीक। लेकिन इन तमाम सावधानियों के बावजूद कोई मवाली संभ्रांत व्यक्ति बनकर होटल में चेक इन कर सकता है और अपने सामान में बम ला सकता है। मैंने खुद कहा था कि ऐसा हो सकता है, लेकिन यूं लाया गया बम होटल नहीं उड़ा सकता जबकि किसी की मंशा होटल उड़ा देने की है। ओह नो, मंशा है, पूरी नहीं होगी। हम पूरी नहीं होने देंगे। ऐसा कुछ हो गया तो राजा साहब का बहुत नुकसान हो जाएगा। वो तो है, फिर भी हमारा मारल डाउन करने के लिए यूं किसी कमरे में कोई बम फट सकता है, लेकिन ऐसा बम मेहमान मौजूदगी में नहीं फट सकता। वो खिसक चुका होगा तो तभी कोई बम फटेगा। इस समस्या से पार पाने के लिए आप हर फ्लोर पर दो सिक्योरिटी वाले वेटर्स की यूनिफॉर्म में तैनात कीजिए जो कि मेहमान के जाते ही पास की से कमरा खोले और मेटल डिटेक्टर की सहायता से उसका लगेज चेक करें। हो जाएगा। ये वो सावधानियां हैं जो कि मुझे सूझी। अब आप अपना भी माइंड अप्लाई कीजिए और सिक्योरिटी चीफ और फ्लोर मैनेजर्स को भी माइंड अप्लाई करने के लिए कहिए। जरूर। मैं आज ही लंच के बाद तमाम अधिकारियों की एक मीटिंग बुलाता हूँ। गुड। अब मुझे इजाजत दीजिए। उदैनिया का सिर सहमति में हिला। विमल वहां से रुखसत हुआ और दो मंजिल सीढ़ियां चढ़कर चौथी मंजिल पर पहुंचा जहां के राजा साहब का ऑफिस था। वहां रिसेप्शन पर इरफान और पिचड़ मौजूद थे। दोनों ने विमल का अभिवादन किया। ये पिचड़ है, इरफान बोला, ये वो शख्स है जिसे बाबू की निगरानी पर लगाया था। पिचड़ ने फिर अभिवादन किया। कल नौरोजी रोड वाली अफरातफरी में इरफान बोला, मैं बताना भूल गया था कि इसे उधर कमाठीपुरे में निगरानी के अपने काम में थोड़ी कामयाबी हासिल हुई है। वेरी गुड। क्या मालूम हुआ? बता भीड़ू। वो सब बोल जो कल तू मेरे को बोला। पिचड़ ने अपनी पिछली रात वाली भौमिक और इंदौरी संबंधित कहानी दोहराई। ओ। पिचड़ खामोश हुआ तो विमल बोला, कोई पहुंचा गोदाम की निगरानी के लिए? पहुंचा। इरफान बोला, गोदाम से काफी परे तीसरी सड़क पर एक चार मंजिला इमारत है जो खाली पड़ी है। उसकी दूसरी मंजिल के एक कमरे में दो आदमी मौजूद हैं जो कि गोदाम और सिर्फ गोदाम की ताक में है। कैसे जाना?
गोदाम के ऑफिस की एक झिरी में दूरबीन लगा के जाना। उन्हें किसके दर्शन की आस है? ये भी कोई पूछने की बात है। जाहिर है कि तेरे ऐसे दर्शनाभिलाषियों को हमें मायूस नहीं करना चाहिए। आस वालों की आस पूरी होनी चाहिए। क्या करना मांगता है बाप? विमल ने बताया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। लंबी मार करने वाली टेलीस्कोपिक राइफल एक स्टैंड पर फिक्स थी। राइफल की नाल का रुख गोदाम के फाटक की तरफ था और इंदौरी खुद कई बार चेक कर चुका था कि गोदाम के फाटक में से वो बाहर कदम रखता या भीतर कदम रखता तो राइफल के निशाने पर होता। उसके साथ जो आदमी था उसका नाम बाबिया था। वो दिवंगत अब्दुल गनी की शागिर्दी में रह चुका था और उसी की तरह से क्रैक शॉट था। इस बार इंदौरी को यकीन था कि वो फेल नहीं होने वाला था। काम बड़े सब्र वाला था लेकिन उसमें कामयाबी निश्चित थी। बाबू कामले और भौमिक गोदाम वाली सड़क पर उससे थोड़ा परे एक काले शीशों वाली वैन में मौजूद थे और उनकी तरह शिकार की ही ताक में थे। राइफल का निशाना चूकने वाली तो कोई बात ही नहीं थी। किसी वजह से उनका शिकार राइफल के सामने न आ पाता तो काबू कामले और भौमिक अपना कोई करतब दिखा सकते थे जो कि कदरन ज्यादा खतरनाक कारनामा होता। दरवाजा खुल रहा है, एकाएक बाबिया फुसफुसाया। इंदौरी ने तत्काल सामने देखा तो पाया कि गोदाम का शटर नहीं उठ रहा था बल्कि उसके पहलू में बना एक साधारण दरवाजा खुल रहा था जो कि वो जानता था कि गोदाम के ऑफिस का था। वो एकटक सामने देखता रहा। दरवाजे में से चार सिक्योरिटी गार्ड निकलकर बाहर सड़क पर आए। उन्होंने सड़क पर दाएं बाएं निगाह डाली तो सबकी निगाह काले शीशों वाली वैन पर टिकी। फिर दृढ़ कदमों से चलते हुए चारों वैन के करीब पहुंचे। उनमें से एक, जो कि उनका सरगना जान पड़ता था, वैन की ड्राइविंग सीट पर बैठे भौमिक से बात करने लगा। क्या हो रहा है? बाबिया सस्पेंस भरे स्वर में बोला। चुप रहा, इंदौरी बोला, जो हो रहा है अभी सामने आ जाएगा। एकाएक वैन स्टार्ट हुई और वहां से रवाना हो गई। थोड़ी देर बाद वो दूर दूर तक उस सड़क पर कहीं दिखाई नहीं दे रही थी।
मैं समझ गया। इंदौरी उत्तेजित भाव से बोला, बाबिया, तैयार हो जा। अपना काम होने वाला है। मैं तो तैयार है, बाप, पन तू क्या समझ गया? वो उधर से बाहर निकलने वाला है। इसलिए पहले सिक्योरिटी वाले आए और उन्होंने सड़क पर से वो हमारी वैन हटवा दी। भौमिक वैन की वहाँ मौजूदगी की कोई वजह तो बता नहीं सकता था, इसलिए न हटाता तो क्या करता? न हटाता तो वो क्या करते? जरूर जोर जबरदस्ती करते। चार जनों की पेश न चलती तो और सिक्योरिटी वाले बुला लेते। ओ तभी एक टैक्सी आकर गोदाम के सामने रुकी। वही टैक्सी है, इंदौरी और उत्तेजित हो उठा, अब तो मुझे फुल गारंटी है कि हमारा शिकार गोदाम से बाहर निकला कि निकला। बाबिया, तैयार हो जा। मैं तैयार है, बाप। की मुकम्मल तो उस दरवाजे की तरफ लग गई जिसमें से कि सिक्योरिटी वाले बाहर निकले थे। वो दरवाज़ा उस घड़ी बंद था। उसे खोलकर दो सिक्योरिटी गार्ड भीतर चले गए और दो दरवाजे के दाएं बाएं खड़े हो गए। बढ़िया। इंदौरी खुशी से हाथ मलता हुआ बोला, बढ़िया। तभी कोई चीज उसकी कनपटी से लगी। उसने सिर उठाया तो सन्न रह गया। आदमी उसकी निगाह में बस गोदाम से निकलकर टैक्सी में सवार होने ही वाला था। वो उसकी कनपटी से रिवॉल्वर की नाल सटाए उसके सिर पर खड़ा था। वैसा ही हाल इरफान ने बाबिया का किया हुआ था। वो दोनों उनके सिर पर पहुंच गए थे और उन्हें भनक भी नहीं लगी थी। तब उसकी समझ में आया कि गोदाम के सामने जो कुछ हुआ था वो एक ड्रामा था जो उनकी मुकम्मल तवज्जो उधर लगाए रखने के लिए स्टेज किया गया था ताकि वो दोनों निशब्द उनके सिर पर आन खड़े होते। इस बात का सबूत ये भी था कि अब सड़क पर से प्यादे गायब थे, टैक्सी गायब थी और शटर के पहलू का दरवाजा बंद था। विमल ने नाल से इंदौरी की कनपटी को टहोका। क्या? वो थूक निगलता बोला। उठ के खड़ा हो विमल बोला और राइफल से परे हट। तू भी। इरफान क्रूर स्वर में बाबिया से बोला। दोनों ने आदेश का पालन किया। इरफान ने राइफल को अनलोड किया और उसे पांव की ठोकर से परे फेंक दिया। शहाब भीतर दाखिल हुआ। उसने किसी के कहे बिना ही दोनों की तलाशी ली तो इंदौरी के पास से एक पिस्तौल बरामद हुई। ये वही है न विमल बोला जिसने पांच दिन पहले सोमवार आठ मई की रात को ईश्वर भवन के करीब मेरे पर गोली चलाई थी।
इंदौरी ने ज़ोर से थूक निगली। तलवार कहाँ रखता है? पीठ पर। शोहाब पीठ देखी इसकी? देखी, जनाब। शोहाब बोला नहीं है। मैं अपना काम करूँ विमल इंदौरी को घूरता हुआ बोला या मरने से पहले कुछ कहना चाहता है। इंदौरी ने बेचैनी से पहलू बदला। मैंने कुछ नहीं किया, बाप एकाएक बाबिया बोला मैंने कुछ नहीं किया। नहीं किया क्योंकि कर नहीं सका। आया तो करने ही था ना। तभी तो राइफल थामे बैठा था। बाप, ये मेरे को बोला किसी पर गोली चलानी थी पर मेरे को नहीं मालूम था कि किस पर गोली चलानी थी। अब मालूम? उसने भयभीत भाव से सहमति में सिर हिलाया। तेरे को तो मालूम ही मालूम। विमल इंदौरी से बोला नहीं। इंदौरी ने जवाब न दिया। विमल ने एक फायर किया। गोली इंदौरी के दोनों पैरों के बीच में फर्श पर टकराई। तत्काल उसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी। हाँ हाँ। वो फंसे कंठ से बोला हाँ। कैसे पता था? रा, राजा साहब की वजह से। राजा साहब, राजा गजेंद्र सिंह, जो होटल का नया मालिक बताया जाता था। मेरे को पक्की कि वो तुम्हारा ही नया बहुरूप था। विमल चौंका, उसने घूर कर उसकी तरफ़ देखा। कैसे पक्की? फिर वो सख्ती से बोला। नए मैनेजर ने होटल के स्टाफ में से कंपनी के प्यादों का छंटनी किया पर मुकम्मल तौर से न कर सका। अभी भी कई प्यादे स्टाफ में हैं, जिनमें से कई मेरे करीबी हैं। वो गारंटी से बोले कि राजा साहब और उनका खास असिस्टेंट कभी इकट्ठे दिखाई नहीं देते थे। राजा साहब सामने तो असिस्टेंट गायब, असिस्टेंट सामने तो राजा साहब गायब। ऐसी होता था। यानी कि सोहल या बॉस था, सोहल ही असिस्टेंट था। ऐसी सोचा मैं। फिर तो तेरे लिए एक ही बात थी कि राइफल के सामने बॉस आता था या उसका असिस्टेंट? हाँ। अगर तेरी सोच गलत निकलती? मेरे को पक्की की। मैं अगर बोला। अगर अगर तेरी सोच गलत निकलती तो?
तो राजा साहब मारा जाता। उसके बाद अगर होटल राजा साहब का असिस्टेंट दिखाई देना बंद हो जाता तो इसका साफ मतलब होता कि तू ही राजा साहब। अगर असिस्टेंट मारा जाता तो राजा साहब दिखाई देना बंद हो जाता। इसका भी साफ मतलब कि राजा साहब और असिस्टेंट एक ही आदमी। वो आदमी सोहल में सोहल को मारा। काफी खुराफाती दिमाग पाया है तूने। अब बोल किसका हुक्का भरता है, भाई का या दिल्ली वालों का? या दोनों का? भाई? दिल्ली वाले? कुछ नहीं जानता। भाई तो कुछ कुछ समझा, पण दिल्ली वाले? गोलमोल बकवास मत कर। इरफान डपट कर बोला, जो बोलना है साफ बोल। हाँ। विमल बोला, कौन बोला तेरे को मेरी लाश गिराने को? कोई नहीं। इंदौरी बोला, तो क्यों मेरे पीछे पड़ा है? तेरी लाश गिराने पर कंपनी की तरफ से पचास पेटी नकद और ओहदेदारी का इनाम था। अब कौन बैठा है वो इनाम तुझे देने वाला? अगर मैं तेरी लाश गिराने में कामयाब होता तो ओहदा मैं खुद हथिया लेता, फिर ओहदा ही मेरा इनाम होता। विमल भौचक्का सा उसका मुंह देखने लगा। तू, वो बोला, मामूली प्यादा कंपनी की गद्दी हथियाने के सपने देख रहा है? मैं मामूली प्यादा नहीं हूँ। इंदौरी के स्वर में गर्व का पुट आ गया। मैं वो शख्स हूँ अपनी मौत से पहले बिग बॉस गजरे ने जिसे श्याम डोंगरे की जगह कंपनी का नया सिपहसालार बनाया था। मैं वो शख्स हूँ जिसने अपनी जान पर खेल कर पोखरा में इकबाल सिंह और उसकी बीवी लवलीन की लाश गिराई थी और बीस पेटी नकद और कंपनी में ओहदेदारी का हकदार बनकर दिखाया था। ओहदेदारी मुझे मिली जो तेरी वजह से छह घंटे भी न चली, बीस पेटी मिलने की नौबत ही न आई। एक अकेले तूने मुझे बर्बाद किया। इसी का बदला उतारने के लिए पहले मेरे पर दो हमले किए। हाँ, लेकिन तू कुछ ज्यादा ही खुशकिस्मत है जो दोनों बार बच गया। तीन बार, इस बार को भी जोड़। हाँ, तीन बार। तू बहुत खुशकिस्मत है। वो तो मैं हूं ही, और मैं बहुत बदकिस्मत। तू ये कहना चाहता है कि जो कुछ तू मेरे खिलाफ कर रहा है अपनी जाती हैसियत से कर रहा है? और कैसे करूंगा? किसी भाई की हुक्मबरदारी नहीं कर रहा, किन्हीं दिल्ली के दादाओं का हुक्का नहीं भर रहा।
मैं नहीं जानता किन्हीं दिल्ली के दादाओं को, लेकिन बाजरिया छोटा अंजुम भाई को जानता है जो तेरे को सोहल की लाश गिराने को बोला। बिल्कुल गलत। तू एयरपोर्ट पर मेरी ताक में मौजूद नहीं था। कब? कभी भी। मसलन इसी इतवार को, सात तारीख को। मेरे साथी थे उधर। मेरी ताक में? हाँ। जो कि मुझे देखते ही वहीं मेरी लाश गिरा देते। वहीं नहीं, वो नहीं। मतलब? वो मुझे खबर करते, फिर ये काम मैं करता। कहीं और? एयरपोर्ट पर नहीं? जाहिर है। तुका और वागले का तो ऐसा लिहाज न किया तूने। मेरा उनसे कोई मतलब नहीं था। तूने एयरपोर्ट पर तुका और वागले को नहीं मारा? नहीं। चर्चगेट के यतीम खाने में बम नहीं लगाया? नहीं। दिल्ली जाके भी कोई गुल नहीं खिलाया? नहीं। सच कह रहा है? हाँ। मेरी लाश गिराना तेरा खुद का प्रोजेक्ट था क्योंकि तुझे उम्मीद थी कि तू बखिया बन सकता था, इकबाल सिंह बन सकता था, गजरे बन सकता था। हाँ। वो पूरी ढिठाई के साथ बोला, सौ बार भी पूछेगा तो यही जवाब मिलेगा। मैं जो किया उसका मेरे को कोई अफसोस नहीं। जंग में हार जीत होती ही रहती है। क्या कहने, गजरे न बन सका लेकिन गजरे जैसी जुबान बोलना बाखूबी सीख गया। तू तकदीर का बादशाह है बाप। मेरी न चली तो सिर्फ तेरे पर पेश न चली, अब और तो चलेगी भी नहीं। अब तो तेरी कहानी खत्म है। जिस आदमी ने तीन बार मेरी जान लेने की कोशिश की, उसकी जान लेने का तो मुझे पूरा अख्तियार होना चाहिए। नहीं, मैंने कुछ नहीं किया। बाबिया एकाएक विक्षिप्तों की तरह चिल्लाया, मैंने कुछ नहीं किया। इरफान के खुले हाथ का एक करारा झांपड़ उसके चेहरे से टकराया। पॉन्ट। आवाज न निकले। वो घुड़क कर बोला, वरना गला हंसता होगा। बाबा ने होंठ भींच लिए। जवाब नहीं दिया तूने। इस वक्त वक्त तेरे साथ कुछ भी कर सकता है। विमल इंदौरी से बोला। इंदौरी बोला, तू।
अगर मैं तुझे छोड़ दूं तो तू मेरा पीछा छोड़ देगा। तू मुझे नहीं छोड़ने वाला, इसलिए झूठ बोलना बेकार है। मैं तेरी साफगोई की दाद देता हूँ। इंदौरी खामोश रहा। कंपनी खत्म है। उसके मुर्दा जिस्म में जान कोई नहीं फूंक सकता। तू भी नहीं। तू ऐसा कह सकता है, बाप, क्योंकि तू तू है। न होता तो कोई न होता ऐसा कहने वाला। जो जुबान बोल रहा है, उससे तू जानबख्शी का ख्वाहिशमंद नहीं लगता। उसने फिर होंठ भींच लिए। उन प्यादों के नाम बोल जो अभी भी होटल के स्टाफ में घुसपैठ किए बैठे हैं। उसने मजबूती से इनकार में सिर हिलाया। विमल ने बाबिया की तरफ देखा। ये कुछ नहीं जानता। इंदौरी बोला, ये कंपनी का आदमी नहीं। ये सिर्फ राइफल से फासले से निशाने लगाने का स्पेशलिस्ट है। बाबू कामले और भौमिक के बारे में क्या ख्याल है? वो तेरी पकड़ाई में नहीं आने वाले। विमल ने शोहाब को इशारा किया। शोहाब ने सहमति में सिर हिलाया और कमरे से बाहर निकल गया। एक मिनट बाद वो वापस लौटा तो उसके साथ आकरे और विक्टर भी थे जो हाथ में थमी रिवॉल्वरों से बाबू कामले और भौमिक को पीठ पीछे से टोकते आगे चलाते कमरे में दाखिल हो रहे थे। अब क्या कहता है नेपाल का हीरो विमल बोला और कंपनी का ताजारीन सिपहसालार? इंदौरी ने विमल से निगाह न मिलाई। अब उसके चेहरे पर पराजय के गहन भाव स्पष्ट अंकित थे। उसके मुंह से बोल न फूटा। बाप, तू जा इरफान बोला, इधर मैं देखता है। विमल ने सहमति में सिर हिलाया। उसने अपनी रिवॉल्वर भी इरफान को थमा दी और वहां से रुखसत हुआ। अभी उसने सीढ़ियों पर कदम डाला ही था कि उसे पीछे से पहली गोली चलने की आवाज आई। मंदे कम्मी नानका जद कद मंदा हुए। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। एक कार कोलीवाड़े में होटल मराठा के सामने आकर रुकी। कार में टोकस, चिरकुट, हुमने और कोली सवार थे। कोली ड्राइविंग सीट पर स्टीयरिंग के पीछे था। उसको छोड़कर बाकी तीनों कार से बाहर निकले। कोई पंगा दिखाई दे हमने बोला तो हान बजाना। कोली ने सहमति में सिर हिलाया।
तीनों होटल में दाखिल हुए। रिसेप्शन पर उस घड़ी सलाउद्दीन का सबसे छोटा लड़का आमिर मौजूद था। यस, सर। वो स्वागतपूर्ण स्वर में बोला। सलाउद्दीन साहब से मिलना है। टोकस रौब से बोला। क्या काम है? उन्हीं को बताएँगे। आपकी तारीफ? टोकस नाम है मेरा। कहाँ से आए हैं, जनाब? सब सवाल खुद ही पूछेगा या कुछ सलाउद्दीन को भी पूछने का मौका देगा? सॉरी, सर। मैं अभी साहब को खबर करता हूँ। उसने फोन उठाकर पीछे ऑफिस में घंटी दी और माउथपीस के साथ मुंह लगाकर कुछ कहा। आ रहे हैं। फिर रिसीवर रखता वो बोला। टोकस ने सहमति में सिर हिलाया। ऑफिस का दरवाजा खुला। सलाउद्दीन रिसेप्शन पर पहुंचा। फरमाइए। वो मीठे स्वर में बोला, बंदा हाजिर है। सलाउद्दीन? टोकस बोला। जी हाँ। जो कि इस होटल के मालिक है। जी हाँ। मुझे ये फख्र हासिल है। आपसे कुछ खास बातें करनी है। खुफिया किस्म की। कहीं अकेले में हो हो सकती हैं? जी हाँ। तशरीफ लाइए। सलाउद्दीन उन्हें ऑफिस में ले आया। उसकी टेबल पर एक खास किस्म का हैंड फ्री इंटरकॉम मौजूद था जिससे भीतर की बातें रिसेप्शन पर सुनी जा सकती थी। उसने चुपचाप उसका स्विच ऑन कर दिया। वैसा ही एक और स्विच दबाने पर रिसेप्शन की बातें भीतर सुनी जा सकती थी। वो इंटरकॉम खास मौकों पर ही इस्तेमाल होता था और सलाउद्दीन का दिल गवाही दे रहा था कि सूरत से हल्के लगने वाले उन लोगों की वहां आमद खास मौका ही था। फरमाइए। सलाउद्दीन बोला। हमें सोहल की तलाश है। टोकस बोला। कौन सोहल? आप किसी सोहल को नहीं जानते? नहीं। हमें पता चला है कि आप सोहल के करीबी हैं, पक्के दोस्त हैं उसके। किससे पता चला है? आप बताइए कि क्या ऐसा नहीं है? हजरात, जिस शख्स के मैं नाम तक से वाकिफ नहीं, वो कैसे मेरा दोस्त हो सकता है? वो आपके होटल में अक्सर ठहरता है। बाहर रजिस्टर मौजूद है। आप खुशी से उसकी पड़ताल कर सकते हैं।
उसमें किसी सोहल का नाम दर्ज दिखाई दे तो कहिएगा। ठहरता तो वो हमेशा यही है, अलबत्ता किसी और नाम से ठहरता हो सकता है। और नाम? हाँ। कौल। अरविंद कौल। कौल साहब तो जनाब हमारे स्टेडी कस्टमर है, लेकिन हमें नहीं मालूम था कि वो सोहल के नाम से भी जाने जाते थे। अब मालूम हो गया? जी हाँ। कौल साहब तो इत्तफाक से आजकल भी यहीं ठहरे हुए हैं। तत्काल टोकस के चेहरे पर रौनक आई। उसने अपने साथियों की तरफ देखा। वो भी उस खबर से उसकी तरह ही प्रसन्न थे। क्यों न होते? वो तो सलाउद्दीन पर दबाव बनाकर सोहल का कोई अतापता निकालने की फिराक में आए थे, यहाँ तो सोहल ही मिला जा रहा था। ऐसा वो बोला। जी हाँ, सलाउद्दीन ने जवाब दिया। इस वक्त वो अपने कमरे में मौजूद है। मैं रिसेप्शन से पता करता हूँ। सलाउद्दीन ने फोन उठाकर रिसेप्शन का नंबर डायल किया, एक क्षण बात की और फोन वापस रख दिया। जी हाँ, वो बोला, होटल में ही है कौल साहब इस वक्त। कौन से कमरे में? वही जिसमें हमेशा आकर ठहरते हैं। चौथी मंजिल पर एक ही डबल रूम है, उसमें। हम उनसे उनके कमरे में जाकर मिल सकते हैं। शौक से। हम उन्हें सरप्राइज देना चाहते हैं, इसलिए आपसे निवेदन है कि आप फोन पर हमारी बाबत उन्हें कोई खबर न करें। नहीं करेंगे। आइए मैं आपको रास्ता दिखाता हूँ। सलाउद्दीन के साथ बाहर निकले। एक क्षण को सलाउद्दीन की निगाह आमिर से मिली तो आमिर ने हौले से सहमति में सिर हिलाया। वो लिफ्ट की तरफ बढ़े। उनके आगे चलता सलाउद्दीन रास्ते में ही ठिठक गया। लिफ्ट के बंद दरवाजे के आगे लिफ्ट खराब है का का बोर्ड लगा हुआ था। सॉरी साहबान, वो खेदपूर्ण स्वर में बोला, लिफ्ट एकाएक खराब हो गई जान पड़ती है, आपको सीढ़ियों से जाना पड़ेगा। कोई बात नहीं, टोकस बोला। आप खुद टॉप फ्लोर पर पहुंच जाएंगे या मैं किसी को साथ भेजूं? पहुंच जाएंगे। गुड। तीनों सीढ़ियां चढ़ने लगे। उनके सीढ़ियों का पहला मोड़ काटते ही एक बेलबॉय ने आगे बढ़कर लिफ्ट के सामने रखा लिफ्ट खराब है का बोर्ड हटा दिया। रिसेप्शन के पीछे से निकलकर आमिर लिफ्ट के सामने पहुंचा। लिफ्ट के पहलू के एक बंद दरवाजे के पीछे से निकलकर जावेद और आरिफ वहां पहुंचे।
चारों लिफ्ट में सवार हुए। लिफ्ट ऊपर को बढ़ चली। टोकस, चिरकुट और हमने चौथी मंजिल पर पहुंचकर वहां के इकलौते कमरे के सामने ठिठके। तीनों के हाथ कोट की जेबों में सरक गए जहां की रिवॉल्वरें मौजूद थी। टोकस ने खाली हाथ से दरवाजे पर दस्तक दी। खुला है। भीतर से आवाज आई। तीनों ने चैन की सांस ली। टोकस ने दरवाजा खोला। तीनों ने भीतर कदम रखा। भीतर डबल बेड पर कोई मौजूद था जो कि अपने दोनों हाथों में खुला अखबार थामे था, जिसकी वजह से उसकी कमर के ऊपर से लेकर सिर तक का सारा हिस्सा अखबार के पीछे छुपा हुआ था। सोहल, टोकस धीरे से बोला। हाँ। अखबार के पीछे से जवाब मिला, कौन? अखबार का पीछा छोड़ेगा तो जानेगा न। अभी लो। अखबार फड़फड़ाता हुआ एक और जा गिरा। पीछे से जो आदमी प्रकट हुआ उस पर निगाह पड़ने पर टोकस सकपकाया। तू कौन है? वो सख्ती से बोला। सोहल। नासिर बोला, उर्फ कौल। तू सोहल नहीं है। ठीक पहचाना। पीछे से आवाज आई, सोहल तो इधर है। तीनों ने चिहुंक कर पीछे देखा तो उनके छक्के छूट गए। पीछे सलाउद्दीन और उसके तीन बेटे मौजूद थे। तीनों बेटों के हाथ में रिवॉल्वरें थी, खुद सलाउद्दीन के हाथ में स्टेनगन थी। मैं सोहल हूँ, आमिर बोला। नहीं, मैं सोहल हूँ, आरिफ बोला। इस बार मेरी बारी है। तेरी बारी पिछली बार थी, जावेद बोला। इस बार मैं सोहल हूँ। अरे कमबख्तो, सलाउद्दीन बोला, जो सोहल के करीबी है उन्हें फैसला करने दो कि कौन सोहल है। तीनों को जैसे एकाएक सांप सूंघ गया था। टोकस ने घूमकर पलंग की तरफ देखा तो पाया कि अब वहां मौजूद लड़के के हाथ में भी रिवॉल्वर थी। बोलो हजरात, सलाउद्दीन बोला, कौन सा सोहल पसंद है ताकि वो अपना काम शुरू करे। काम? टोकस के मुंह से निकला। और तुम लोगों का भी। तू तुम्हारी यहां गोली चलाने की मजाल नहीं हो सकती। क्यों भाई, तुम्हारी हो सकती है तो हमारी क्यों नहीं हो सकती?
हमने अपना काम करके चले जाना था, तुम लोगों ने यहीं रहना है, इसलिए। साबान, मैं पहले ही बोला कि इस मंजिल पर एक ही कमरा है। यहाँ चली गोली की आवाज किसी को सुनाई नहीं देने वाली। ला लाशें, चार लाशें भरे पूरे होटल से बाहर निकालना हंसी खेल न होगा। बाहर कौन निकालेगा? तो क्या करोगे? यही तुम्हारा कीमा कूटेंगे और कबाब बनाकर मेहमानों को परोस देंगे। सलाउद्दीन ने वो शब्द ऐसे नृशंस भाव से कहे कि तीनों की रूह कांप गई। हमारी हमारी टोकस बोला तू, तुम्हारे से कोई अदावत नहीं, हमारी है। क्यों? क्योंकि तुम सोहल के दुश्मन हो। हमारी उससे भी कोई अदावत नहीं, हम सिर्फ हुक्म के गुलाम हैं। किसके गुलाम हो? नाम बोलो उसका। ब्रजवासी। पूरा नाम? माता प्रसाद ब्रजवासी। कौन है? कहाँ पाया जाना है? दिल्ली से आया बड़ा आदमी है। आदमी है या मवाली है? गैंगस्टर है या दिल्ली में दादा बोलते हैं? वही है। क्या? यहाँ कहाँ पाया जाना है? होटल में। कौन से होटल में? एक ही बार सब कुछ बोल। गॉडविन में। कोलाबा में है। गार्डन रोड पर। कमरा नंबर बोल। नहीं मालूम। क्या? सलाउद्दीन ने खा जाने वाली निगाहों से उसे घूरा। नहीं मालूम। वो हमें कमरे में आने कभी न बोला। जब भी मुलाकात हुई लॉबी में हुई या कार पार्किंग में हुई। हूँ। फिर सलाउद्दीन हुमने की तरफ घुमा, तू तो लोकल मालूम होता है। हुमने ने जल्दी से सहमति में सिर हिलाया। मेरे को जानता है? उसका सिर फिर सहमति में हिला। फिर भी यहां आने की हिम्मत की। मजबूरी बाप। अंगूठे और उंगली से थाम कर अपने अपने हथियार जेब से निकालो और फर्श पर फेंको। जिसका हाथ जरा भी सीधा हुआ उसको गोली।
पलक झपकते तीन रिवॉल्वरें कालीन बिछे फर्श पर आकर गिरी। मैं तुम्हारी जानबख्शी कर रहा हूँ। सलाउद्दीन बोला, इसलिए नहीं क्योंकि तुम ऐसी किसी नवाजिश के काबिल हो, बल्कि इसलिए क्योंकि मैं खामखा का खून खराबा पसंद नहीं करता। टोकस की जान में जान आई। तो तो हम जाएं? वो बोला। ऐसे कैसे जाओगे? शहर में अजनबी हो, कहीं भटक जाओगे। मैं तुम्हें भिजवाने का इंतजाम करता हूँ। क्या? जावेद? जी अब्बाजानी। पुलिस को फोन कर। बोल, लूटपाट मचाने की गरज से होटल में हथियारबंद मवाली घुस आए हैं, आकर उन्हें गिरफ्तार करें। जी अब्बाजानी। टोकस का चेहरा उतर गया। वही हाल उसके जोड़ीदारों का भी हुआ। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। ये विमल ने कपिल उदैनिया के सामने एक लिस्ट रखी। होटल के मौजूदा स्टाफ के ग्यारह आदमियों के नाम हैं। इनमें से कोई वेटर है, कोई बेलबॉय है, तो कोई क्लर्क है। राजा साहब का हुक्म है कि इन्हें फौरन डिसमिस कर दिया जाए। वजह? उदैनिया बोला। मवाली है, कंपनी के आदमी है। आपकी परसों की स्क्रीनिंग से बच गए। ओ, राजा साहब को कैसे खबर लगी इनकी? मैं पूछूंगा उनसे। विमल का स्वर शुष्क हो उठा, अगरचे की मेरी मजाल हुई। सॉरी। इशारा समझकर तत्काल उदैनिया खेदपूर्ण स्वर में बोला। इतने ढेर स्टाफ में अभी ऐसे आठ दस लोग और भी हो सकते हैं। सिक्योरिटी चीफ से कहिएगा कि वो इन्हीं लोगों से कुबुलवाने की कोशिश करे कि ऐसे और लोग कौन हैं और हैं भी या नहीं हैं। ठीक है। विमल वापस चौथी मंजिल पर पहुंचा। तभी फोन की घंटी बजी। उसने रिसीवर उठाया। राजा साहब के लिए कॉल है। ऑपरेटर की आवाज आई। कौन है? होटल मराठा से कोई मिस्टर सलाउद्दीन है। राजा साहब इस वक्त होटल में नहीं है। कॉल मुझे दीजिए, मैं मैसेज रिसीव कर लूंगा। Yes sir.
एक क्लिक की आवाज हुई और फिर सलाउद्दीन की आवाज उसके कान में पड़ी। आदाब विमल मीठे स्वर में बोला, मैं आपका खादिम। पहचान लिया। सलाउद्दीन की आवाज आई, कोई खास ही बात होगी जो इधर फोन लगाया। खास ही बात है। क्या? इधर कुछ लोग तेरी फिराक में आए थे, हथियारबंद थे और मेरे से जबरन तेरे बारे में कुबुलवाने के तमन्नाई मालूम होते थे। उन्हें मैंने गिरफ्तार करा दिया है। खत्म भी करा सकता था, लेकिन मैंने खामखा के खून खराबे से परहेज किया। खास बात ये नहीं है कि ऐसे लोग मेरे यहाँ पहुँचे, खास बात ये है कि वो सोहल को पूछते हुए पहुँचे। वो मेरे नाम तक से वाकिफ थे। बखिया से लेकर गजरे की बादशाहत तक जिस नाम से कोई कंपनी में वाकिफ न हुआ, उससे वो मामूली टपोरी वाकिफ थे। ये खास बात है। कैसे वाकिफ थे? सोच। कोई तो होगा उनकी राह दिखाने वाला जो कि सोहल का रिश्ता सलाउद्दीन से जोड़ सकता था, मराठा से जोड़ सकता था। कोई तो होगा जो तेरे बारे में कंपनी के झंडा बरदारों से भी ज्यादा जानता था। कम से कम एक बात ज्यादा यकीनी तौर से जानता था कि सोहल का किसी सलाउद्दीन से भी गठजोड़ था। सोच, कौन हो सकता है ऐसा आदमी? मायाराम विमल के मुंह से स्वयमेव ही निकल गया। वो कौन हुआ? है एक कमबख्त जो मेरी गुज़श्ता जिंदगी में से प्रेत की तरह सिर उठा के खड़ा हो गया था। वो ही कमीना दावा करता था कि उसने दस महीने लगाकर तिनका तिनका जोड़कर मेरी मुकम्मल क्राइम लाइफ को रिकंस्ट्रक्ट किया था। जरूर वो ही कहीं से आपकी भनक पा गया था। उसी के भेजे वो मवाली मराठा में पहुंचे थे? नहीं, उसके भेजे तो नहीं पहुंचे हो सकते, क्योंकि पहले वो गिरफ्तार था और फिर उसका पुलिस कस्टडी से अगवा हो गया था। आज की तारीख में तो अभी ये भी नहीं मालूम कि वो जिंदा है या मर गया। लेकिन आपकी बात सुनकर अब मेरी समझ में ये आ गया है कि क्यों उसको पुलिस कस्टडी से छुड़वाया गया था। तेरी बाबत जानकारी हासिल करने के लिए? यकीनन। उस जानकारी की ही बिना पर मेरे कुछ खास दुश्मन हर उस शख्स के पीछे पड़े हुए हैं जो कि मेरा खास या करीबी है। ऐसे ही एक शख्स आप हैं। दुश्मन जाने पहचाने मालूम पड़ते हैं।
जी हाँ। वो दुश्मन ऐसे हैं जिनकी अपनी जान इसी सूरत में बच सकती है कि वो मेरी जान ले ले। कहाँ है? दिल्ली में। लेकिन उनमें से एक आजकल मुंबई में है। माता प्रसाद ब्रजवासी। विमल के मुँह से हैरान भरी सिसकारी निकली। आपने कैसे जाना, वो बोला। उन्हीं तीन मवालियों से जाना जो तेरी फिराक में मराठा पहुँचे थे। उनमें से एक बढ़ बढ़ के बोल रहा था और बाकियों का लीडर जान पड़ता था। दिल्ली से इस ब्रजवासी के साथ ही आया जान पड़ता था। बाकी दो जने हमने और चिरकुट लोकल थे। बस तीन ही थे। होटल में तो तीन ही पहुँचे थे। बाहर आजू बाजू कोई रहा हो, जो माहौल गड़बड़ाता देख के खिसक गया हो तो कुछ नहीं सकता। ओ, इस ब्रजवासी का लोकल पता मालूम हो पाता तो। है न मालूम। वो भी तो वजह है जो मैंने तेरे को फोन लगाया। दैट्स वेरी गुड. बताइए पता। Hotel Godwin, garden road, Colaba. Room number नहीं मालूम। विमल ने पता नोट किया और फिर बोला, वैसे मवाली लोग वैसी ही नियत के साथ फिर आ सकते हैं। तू फिक्र न कर बच्चे। सलाउद्दीन का दिल हमेशा ही नहीं पसीजता। इस बार जो आएगा, चार भाइयों के कंधों पर सवार होकर वापस जाएगा। या फिर मैं सच ही उसका कीमा कूट दूँगा। वो कई हो सकते हैं। एक बार खता खा चुकने के बाद वो ज्यादा ताकत के साथ आप पर हावी होने की कोशिश कर सकते हैं। आम असलाह के अलावा मेरे पास एक तोप भी है जो काफी अरसे से इस्तेमाल में नहीं आई। मैं उसे निकाल के चमकाता हूँ और रवा करता हूँ। आप मजाक कर रहे हैं। नहीं भाई, मैं एकदम संजीदा हूँ। आपके कहने का मतलब ये है कि आप सब संभाल लेंगे? हाँ, यही मतलब है मेरा। तो मैं आपकी तरफ से निश्चिंत हो जाऊं? बिल्कुल। खुदा हाफिज। लाइन कट गई। विमल ने रिसीवर वापस क्रेडल पर रखा और इरफान को बुलाया। होटल में ठहरे एक आदमी से निपट लेगा विमल बोला, या मैं साथ चलूं?
निपट लेगा के क्या मायने? इरफान निसंकोच बोला, खलास करना है या पकड़ के लाना है? दोनों में से जो काम आसान लगे, वो करना है। अंत पंत तो खलास ही होगा। पकड़ के ले आएगा तो उसका गाना सुन लेंगे। मैं समझ गया। पता बोल। विमल ने वो कागज उसे थमा दिया जिस पर उसने ब्रजवासी का पता नोट किया था। आंधी तूफान की तरह कोली कोलाबा पहुंचा। पीछे मराठा में पुलिस पहुंचते ही वो समझ गया था कि पंगा पड़ गया था। उसने फौरन अपनी कार मराठा के सामने से हटा ली थी और फासले से उस पर निगाह रखे इंतजार करने लगा था। पांच मिनट बाद जब उसने पुलिस को अपने साथियों को गिरफ्तार करके ले जाते देखा था तो उसने फौरन ब्रजवासी को उसके होटल में फोन लगाया था। लेकिन मालूम हुआ था कि वो अपने कमरे में नहीं था। तब उसने उसके होटल पहुंचना ही मुनासिब समझा था। वो रिसेप्शन पर पहुंचा। मालूम हुआ कि मिस्टर ब्रजवासी अपने कमरे में नहीं थे तो कहाँ थे? किसी को कोई खबर नहीं थी। उनके कमरे की चाबी क्योंकि कीबोर्ड पर मौजूद थी, इससे लगता था कि वो होटल में मौजूद नहीं थे। लॉबी में बैठकर उसका इंतजार करने अलावा कोली के पास कोई चारा नहीं था। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। झामनानी अपने ऑफिस से उठने की तैयारी कर रहा था जबकि तरसेमलाल वहां पहुंचा। झामनानी ने अप्रसन्न भाव से उसकी तरु देखा और फिर भुनभुनाता सा बोला, वड़ी, इधर कैसे आ गया नी? परेशान हाल तरसेमलाल झामनानी की मेज के पीछे पहुंचा और उसकी टांगों से लिपट गया। बर्बाद हो गया साहब, वो कलपता हुआ बोला, बर्बाद हो गया। अब तो आप ही रक्षक हो, आप ही पालनहार हो। चढ़िया हुआ है नी? क्या ड्रामा कर रहा है? साहब, ये ड्रामा नहीं, फरियाद है। मैं पाव छोड़ नी। झामनानी उसे घुड़कता हुआ बोला, नहीं छोड़ूंगा। जब तक आप मुझे अपनी गुलामी में लेने की हामी नहीं भरोगे, जब तक नहीं छोड़ूंगा। अरे कमबख्त मारे, कुछ कहेगा तो मैं कुछ समझूंगा न। कहूंगा साहब, कहने ही आया हूं। मेरे घुटने को कहेगा नहीं? नहीं साहब। तो उठ के खड़ा हो। तरसेमलाल खड़ा हुआ। सामने जाके कुर्सी पर बैठ। तरसेमलाल ने आदेश का पालन किया। अब बोल, क्या हुआ?
साहब, नौकरी चली गई इस उम्र में। बेइज्जत हुआ सो अलग। वडी, कुछ बोल भी अब की क्या हुआ? कैसे हुआ? तरसेमलाल ने बोला। वडी, तरसेमलाल झामनानी उसके खामोश होते ही भड़का तेरे पर खुदा की मारनी। वडी क्यों नशे में भौंका नी? खता हुई, साहब। अक्ल मारी गई। ऊपर से मेरे ही यार ने मेरे दगा दिया। एस एच ओ का चमचा बन गया। मुझे इतनी पिला दी कि अब मैं क्या बोलूं? मेरा नाम भी भौंका होगा। नहीं, साहब, बिल्कुल नहीं। तरसेमलाल साफ झूठ बोलता हुआ बोला, अगर ऐसा हुआ होता तो क्या मैं आपको यहाँ आकर मुंह दिखाने के काबिल बचा होता? तो किसका नाम लिया नी? क्या बोला नी? किसके कहने पर वो काम किया? मैंने एक फर्जी नाम ले दिया, फर्जी ही पता भी बता दिया। साहब, यकीन कीजिए, ऐसे चोर टक्करें ही माता रह जाएगा, कुछ नहीं जान पाएगा। वडी, शक तो करेगा नी वो मेरे पर? शक से क्या होता है साहब? शक तो बड़े लोगों पर किए ही जाते हैं। आज जैसे बड़े और रसूख वाले आदमी पर शक की बिना पर तो कमिश्नर भी हाथ नहीं डाल सकता, एक मामूली एसएचओ की क्या बिसात है। हूँ। अब तू चाहता क्या है नी? तेरे एसएचओ को कहूँ कि तुझे नौकरी पर बहाल करे? नहीं साहब, वो तो अब मुमकिन भी नहीं रहा है। उसने तो मेरे सामने ही मेरा इस्तीफा डीसीपी के पास भेज दिया था। तो क्या चाहता है नी? साहब, अपनी खिदमत में ले लो, नहीं तो बाल बच्चे भूखे मर जाएंगे। मेरी खिदमत उल्टी भी पड़ सकती है। हो सकता है कि जहां है वहां के काबिल भी न रहे। सोच ले। सोच लिया साहब। सोच क्या लिया, निश्चय कर लिया। अब तो मरना जीना आपके साथ है। झूलेलाल कितनी लंबी लंबी छोड़ रहा है। साहब, मैं जो कह रहा हूँ दिल से कह रहा हूँ। हूँ। तू मेरे काम आया, भले ही नावा लेके कमाया, इसलिए तेरे लिए करना तो पड़ेगा कुछ न कुछ। भगवान आपका भला करे। वडी, कल दिन में आना नी, मैं तेरे लिए कोई काम निकालूंगा।
शुक्रिया, साहब। आपने तो मुर्दे में प्राण फूंक दिए। उसने फिर झामनानी की चरण रज लेने की कोशिश की, लेकिन झामनानी ने उसे डांट कर भगा दिया। Asterisk asterisk asterisk. Ali Wali Sujan Singh park के टैक्सी स्टैंड पर मुबारक अली के इंतजार में मौजूद थे। उस घड़ी अंधेरा हो चुका था और टैक्सी स्टैंड के खोखे में बल्ब जलने लगा था। संयोग की बात थी कि उतना बिजी टैक्सी स्टैंड उस घड़ी सूना था। वहां जो दो टैक्सियां खाली मैदान के एक कोने में खड़ी थी, वो दोनों बिगड़ी हुई थी और ड्राइवर खोखे के पहलू में लगे तख्तपोश पर बैठे ताश खेल रहे थे। उसी तख्तपोश पर अली वली विराजमान थे। हुक्मनी और अमरदीप वहां पहुंचे। ताश खेलते एक ड्राइवर ने पत्तों पर से सिर उठाया और बोला, टैक्सी नहीं है। टैक्सी नहीं चाहिए। हुक्मनी बोला, तो मुबारक अली से मिलना है। वो तो है नहीं यहाँ, सवारी लेके गया है। लौटेगा तो यहीं? हाँ, लौटेगा तो जरूर यहीं। पक्का अड्डा है ये उसका। बारह बजे तक वो इधर ही होता है। अभी तो आठ भी नहीं बजे। ओ, आपको क्या काम है उससे? मिलना है। हम उसके गांव से हैं। अली वली के कान खड़े हुए। दोनों ने गौर से हुक्मनी की सूरत देखी। अच्छा, लेकिन हम उसे पहचानते नहीं हैं। आप बताइए कैसे पहचानेंगे हम उसे? कोई हुलिया बता दे तो हमें सहूलियत होगी। अमरदीप बोला, अरे भाई, मुबारक अली की पहचान उसके हुलिये से नहीं होती, उसके जूते से होती है। क्या? बारह नंबर का जूता पहनता है। कभी देखा किसी बारह नंबर का जूता पहनते? ओ, वैसे उसकी टैक्सी का नंबर क्या है? डी एल टी दो हजार छह सौ उन्नीस इंच। ठीक है, हम थोड़ी देर में लौट के आते हैं। जब मर्जी आना, हम मुबारक अली को बोल देंगे, वो तुम्हारे लिए रुक जाएगा। शुक्रिया। दोनों वहां से हटे और खाली मैदान में चलते अंधेरे में विलीन हो गए।
अली वली की नजरें मिली। फिर वली अपने स्थान से उठा और टहलता हुआ उधर बढ़ा जिधर वो दोनों गए थे। दस मिनट बाद वो वापस लौटा। दो और हैं। वो धीमे स्वर में वली से बोला, उधर मैदान में दाखिले के रास्ते पर खड़े हैं। अली ने सहमति में सिर हिलाया। वली वापस तख्तपोश पर बैठ गया। दोनों के चेहरों पर चिंता के किसी प्रकार के कोई भाव नहीं थे। अलबत्ता वे चौकन्ने जरूर हो गए थे। आधा घंटा यूं ही गुजरा। उस दौरान तीन चार टैक्सियां वहां आई और चली गई। फिर मैदान में दाखिले के रास्ते पर एक टैक्सी की हेडलाइट्स चमकी। टैक्सी मैदान में दाखिल हुई ही थी कि रुक गई। वहीं उसकी हेडलाइट्स ऑफ हुई, लेकिन यूं अंधेरा होने से पहले उन्होंने देखा कि चार आदमी टैक्सी के ड्राइविंग सीट की ओर के पहलू में खड़े थे। टैक्सी की हेडलाइट्स पूरी तरह से ऑफ हुई तो प्रत्यक्ष हुआ कि उसकी पार्किंग लाइट्स जल रही थी। मामू, वली दबे स्वर में बोला। अली ने सहमति में सिर हिलाया। तभी उधर से कोई जोर से बोला। ताश खेलते दोनों ड्राइवरों की तवज्जो आवाज की तरफ गई। फासले से भी उन्होंने अपने सहयोगी टैक्सी ड्राइवर का पहाड़ जैसा आकार साफ पहचाना। अरे, एक बोला, ये तो अपना मुबारक अली है। चार जने गले पड़ रहे हैं उसके। दूसरा बोला, लड़ रहे हैं। एक से चार। पहले ने पत्ते फेंक दिए, चल ओए करतारिया। दूसरे ने भी पत्ते फेंके। दोनों तख्तपोश से नीचे उतरे। बैठे रहो, वली बोला। बैठे रहें। करतारे के नाम से पुकारा जाने वाला व्यक्ति बोला, ये तेरे मामे नू। बैठे रहो और नजारा करो। वली बोला। ओए काका, वो चार हैं, काफी नहीं है। मामू को किसी मदद की जरूरत नहीं पड़ने वाली। कमाल की बात करता है यार तू। बैठे रहो, नजारा करो, अली बोला। उधर मुबारक अली एक जने का चाकू वाला हाथ दबोचे था और दूसरे को गर्दन से पकड़कर यूं उठाए था कि उसके पांव जमीन पर नहीं लग रहे थे। बाकी दो उसे पकड़ने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन वो मछली की तरह तड़पता उनके काबू में नहीं आ रहा था। चाकू वाले के हाथ से चाकू निकल गया तो मुबारक अली ने उसे परे धकेल दिया और दूसरे हाथ में थमे दूसरे को भी उसके ऊपर फेंका।
एक के हाथ में डंडा था जो उसने मुबारक अली के सिर को निशाना बनाकर चलाया। डंडा मुबारक अली के सिर की जगह उसके बैल जैसे कंधे से टकराया। डंडे वाले दूसरा वार किया तो उसने डंडे को हवा में ही थाम लिया। वारे तो रुक गया लेकिन बाकी के तीनों झपट कर मुबारक अली से लिपट गए। या अली। एकाएक मुबारक अली ने घनगर्जन किया मदद। चारों मुबारक अली के जिस्म से छिटक कर परे जाके गिरे। फिर मुबारक अली ने उन्हें लाद घूंसों पर धर लिया और बले की तरह उनके बीच घूमता उन्हें रुई की तरह धुनने लगा। अब वो चारों मुकाबला नहीं कर रहे थे, सिर्फ पिट रहे थे। फिर एकाएक वो वहां से भाग निकले। ठहर जाओ, अल्लाह मारो। किसी का जूता, किसी का चाकू, किसी का डंडा उनके पीछे उछालता मुबारक अली चिल्लाया, अभी तो हाथ भी नहीं गर्म हुए। चारों अंधेरे में कहीं गायब हो गए। भाग गए साले। मुबारक अली हाथ झाड़ता हुआ बोला। अली वली ने ड्राइवरों की तरफ देखा। बल्ले भाई, करतारा मंत्रमुग्ध स्वर में बोला। कमाल है। दूसरा बोला, हम तो तुम्हें कोस रहे थे कि अच्छे भांजे हो, जाके मामू की मदद नहीं करते। मदद करने जाते तो मामू भड़क जाता। अली बोला, सिर्फ चार ही तो थे। वली बोला, मामू दस दस जनों में अकेला लंगोट घुमा चुका है। शाबाशे भाई, करतारा बोला। मुबारक अली की टैक्सी करीब पहुंची और वो झूमत सा उसमें से बाहर निकला। मामू वली बोला, मजा नहीं आया। दो मिनट में खदेड़ दिया। वली बोला, कुछ देर तो धुनना था। कमबख्त मारो। मुबारक अली बोला, सब देख रहे थे? हाँ मामू। फिर भी करीब न फटके। फटकते तो अब चार पिट रहे थे, फिर छह पिटते। मुबारक अली हंसा। उसने केवल एक क्षण को स्नेहसिक्त भाव से अपने भांजों की तरफ देखा, फिर तत्काल उसके चेहरे पर पहले जैसे कठोर भाव आ गए। वो तो है। वो सख्ती से बोला, नसीब मारो, तुम्हारी मदद की जरूरत मुझे एक ही बार पड़ेगी जबकि तुम मेरी मैयत उठाओगे और मुझे कब्रिस्तान छोड़ को आओगे। वहां भी तुम्हारी जिद होगी। अली बोला, कब्र मैं खुद खोदूंगा। मुबारक अली की हंसी छूट गई। उसने एक जोर की धौल अली की पीठ पर जमाई।
थे कौन वो? करतारा उत्सुक भाव से बोला। क्या पता कौन थे? मुबारक अली बोला। तेरी ही ताक में थे। यहाँ पहले पूछताछ कर गए थे तेरे बारे में। लेकिन दूसरा बोला, तेरी शक्ल नहीं पहचानते थे। अब ताजिंदगी नहीं भूलेंगे। मुबारक अली बोला, सपनों में देखेंगे और वो क्या कहते हैं, अंग्रेजी में चौक चौक के उठ के भागेंगे। वो तो ठीक है, वीर मेरे। करतारा बोला, लेकिन वो फिर आ सकते हैं। ज्यादा बड़ी तादाद में आ सकते हैं। दूसरा बोला, अब नहीं आएंगे। मुबारक अली इत्मीनान से बोला। क्यों? क्योंकि पहले मैं ही उनके यहाँ पहुंच जाऊंगा। अच्छा, पहचानता है उन्हें? उन्हें नहीं पहचानता, लेकिन उन्हें पहचानता हूँ जिनकी ये तमाम के तमाम नाजायज औलाद हैं। श्रोता फिर न बोला। चलो। मुबारक अली ने भांजों को हुक्म दिया। तत्काल अली वली टैक्सी में आगे सवार हुए। मुबारक अली पिछली सीट पर पसर गया तो टैक्सी वहां से रवाना हो गई। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। इरफान और शोहाब होटल गॉडविन के रिसेप्शन पर पहुंचे। मिस्टर ब्रजवासी कौन से कमरे में हैं? शोहाब ने पूछा। मिस्टर ब्रजवासी। रिसेप्शनिस्ट बोला, वो तो चेक आउट कर गए। अरे, उनका तो बड़े लंबे स्टे का प्रोग्राम था। सर, वो एकाएक बहुत अफरातफरी में चेक आउट करके गए। कब? अभी बस कोई पंद्रह मिनट पहले। कोई फॉरवर्डिंग एड्रेस छोड़ कर गए? नो सर, वो आपके होटल से चले गए या मुंबई से ही चले गए? हमें ऐसी कोई खबर नहीं सर। ओके, थैंक यू। दोनों रिसेप्शन पर से हट गए। यकायक गया। इरफान धीरे से बोला, अफरातफरी में गया। इसका एक ही मतलब हो सकता है। क्या? शोहाब बोला, हमारी आमद की खबर लग गई उसे? खबर न लग गई, अंदेशा हो गया। किसी तरीके से मालूम पड़ गया कि उसका लोकल पता कोई राज नहीं रहा था, इसलिए पता बदलना उसके जरूरी समझा। हाँ, फिर तो वो मुंबई में ही कहीं होगा। हाँ, वो भी किसी दूसरे होटल में ही। होटल में क्यों?
वो किसी के साथ रह सकता होता तो पहली बार ही। क्यों होटल में ठहरता? दुरुस्त। तो अब पूछताछ करनी होगी। शायद किसी बेलबवाय ने उसकी मंजिल की बाबत कुछ सुना हो। शायद डोरमैन ने कुछ सुना हो। शायद वो टैक्सी वाला मिल जाए जो उसे इधर से कहीं लेकर गया था। बशर्ते कि वो किसी प्राइवेट कार पर इधर से न गया हो। देखेंगे। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। वो शराब और शबाब की एक भव्य पार्टी थी जो कि मुंबई के एक नामी फ़िल्म फाइनेंसर कुमुद भाई देसाई के प्राइवेट यॉट सी हाक पर आयोजित थी। रोशनियों से जगमगाता यॉट मुंबई हार्बर से एक मील परे समुद्र में खड़ा था। अपोलो बंदर से यॉट तक मेहमानों को लाने ले जाने के लिए मेजबान की तरफ़ से कई तेज रफ्तार मोटरबोटों का इंतज़ाम था जो कि शटल की तरह किनारे और यॉट के बीच मुतवातर चल रही थी। वो एक पूर्व प्रचारित पार्टी थी जो कि कुमुद भाई देसाई की फाइनेंस की गई एक फ़िल्म की गोल्डन जुबली मनाने के लिए आयोजित की गई थी। उस पार्टी का निमंत्रण हासिल करने के लिए ब्रजवासी को काफ़ी पापड़ बेलने पड़े थे। अब वो सजधज में फ़िल्म स्टारों को भी मात करती शिवांगी शाह के साथ पार्टी में मौजूद था। खुद वो भी मुंबई की वैसी चमक दमक वाली पार्टियों के रस्मो रिवाज के मुताबिक खूब सजधज कर आया था। शिवांगी शाह ब्रजवासी के कंपेनियन का रोल अदा करने के लिए ही उस पार्टी में नहीं आई थी। वहाँ वो भाई उस हुक्म की तामील के लिए भी पहुँची थी जो कि मूल रूप से छोटा अंजुम को हुआ था। छोटा अंजुम को भाई का हुक्म हुआ था कि वो सोहल के किसी ऐसे करीबी को तलाश करे जिसके मरने से सोहल तड़पे। ऐसे किसी शख्स को तलाश कर पाने से पहले ही क्योंकि छोटा अंजुम का अपना ही काम हो गया था, इसलिए अब वो काम शिवांगी के हवाले था। ब्रजवासी ने जब उसे बताया था कि उसे पक्की खबर थी कि लोहिया सोहल का करीबी था तो उसे उस पार्टी में चलने के लिए शिवांगी की कोई मनुहार नहीं करनी पड़ी थी। वो बात मालूम होते ही भाई की फर्माबरदार और खासुल खास शिवांगी खुशी खुशी ब्रजवासी के साथ उस पार्टी में चली आई थी जिसका ब्रजवासी पहले ही तस्दीक कर चुका था। शेषनारायण लोहिया खास मेहमान था। बहरहाल शिवांगी के साथ ब्रजवासी पूरी कामयाबी से उस पार्टी में सेंध लगा चुका था। ये बात अभी भी तफ्तीश का मुद्दा थी कि गॉडविन से खड़े पैर चेक आउट करके उसने समझदारी दिखाई थी या खामखा की भगदड़ मचाई थी। इस बात ने भी उसे काफ़ी हिलाया था कि सलाउद्दीन को कसने गए चार आदमियों में तीन पुलिस की गिरफ्त में थे और चौथे का कोली का गिरफ्तारी से बच गया होना महज इत्तफाक की बात थी।
कोली उसे सिर्फ गिरफ्तारी की खबर दे पाया था, ये नहीं बता पाया था कि मराठा के भीतर क्या बीती थी और क्योंकर उन लोगों की गिरफ्तारी की नौबत आई थी। टोकस की गिरफ्तारी के मामले में वो ज्यादा फिक्रमंद था क्योंकि वो उसका आदमी था और उसके बारे में बहुत कुछ जानता था। वो खबर लगते ही उसने दिल्ली झामनानी बात की थी और झामनानी की राय पर भाई से बात की थी। भाई उससे बड़ी अच्छी तरह से पेश आया था और उसने उसे आश्वासन दिया था कि या तो आज ही वो उन्हें थाने से ही छुड़वा देगा या कल सुबह उनकी जमानत कराने का इंतजाम तो हर हाल में कर देगा। अब वो पार्टी के रंग में रंगने की और उन वाकयात को भूलने की कोशिश कर रहा था। ये देखकर उसे बड़ी राहत महसूस हो रही थी कि उसकी सूचना और अपेक्षा के अनुसार शेषनारायण लोहिया पार्टी में पहुंच चुका था। वो नहीं जानता था कि शराब का रसिया और सदा परस्त्री सुख अभिलाषी लोहिया उस पार्टी में शिरकत के लिए इतना उतावला था कि गैरहाजिर हो ही नहीं सकता था। वो तो जेकब सर्कल पर स्थित अपने ऑफिस से सीधा ही वहां चला आया था। जो डिनर सूट वो उस घड़ी पहने था, वो भी उसने शाम को ड्राइवर को घर भेजकर दफ्तर में ही मंगवाया था। विमल की सुबह की वार्निंग उसे भूली नहीं थी, लेकिन उसे यकीन था कि वो वार्निंग इतने बड़े आदमी की इतनी बड़ी पार्टी पर लागू नहीं होती थी जहां की हाई सोसाइटी के भी हाई ग्रेड लोगों की ही पहुंच हो सकती थी। देसाई को वो जाती तौर पर जानता था, इसलिए ये बात भी उस पर लागू नहीं होती थी वो किसी गैर की पार्टी में आया था। लोहिया पचपन के पेटे में था, लेकिन उस उम्र में भी उसकी औरत की तृष्णा ऐसी थी जैसे कि वो कल जवान हुआ हो। उस रोज जैसी पार्टियों में हाई सोसाइटी की तितलियों के पीछे तो वो पड़ा ही रहता था। रेशमवाला नाम के एक कालगर्ल्स सप्लायर से हाई प्राइस्ड कालगर्ल्स भी वो अक्सर तलब करता रहता था। ऊपर से गाहे बगाहे उसका चक्कर मदाम सिक्वेरा के ठिये का भी लगता था। फिर भी नित नई लड़की के संसर्ग में आने की उसकी ऐसी भूख थी जो कि कभी शांत ही नहीं होती थी। उसके उस शौक से बाखूबी वाकिफ उसके एक दोस्त ने एक बार मजाक में उससे सवाल किया था कि औरत की ख्वाहिश मर्द की जिंदगी की कौन सी स्टेज पर कब जाकर खत्म होती थी, तो उसने जवाब दिया था कि चिता पर लिटाए जाने के पंद्रह या बीस मिनट बाद। यही वजह थी कि रंगीला राजा शेषनारायण लोहिया शिवांगी शाह पर पार्टी में एक निगाह पड़ते ही उस पर फिदा हो गया था। पार्टी में जैसा कि हमेशा अपेक्षित होता था, और भी कई खूबसूरत लड़कियां मौजूद थी, लेकिन उनमें से अधिकतर ऐसी थी जो कि ऐसी पार्टियों में उसे आम मिलती रहती थी और उसकी निगाह में बासी माल थी।
लड़की के साथ एक आदमी था जिसकी वजह से वो फौरन उस तक अपनी पहुंच नहीं बना पा रहा था। फिर जब डांस के लिए बैंड बजने लगा तो एक मौका उसके हाथ लगा। वो लड़की अपने पार्टनर के साथ डांस करती रही। बैंड बजना बंद हुआ तो उसका पार्टनर उसके कान में कुछ बोला और हॉल से बाहर की तरफ चल दिया। फिर वो अकेली डांस फ्लोर के साथ लगी टेबलों में से एक की ओर बढ़ी। लोहिया उसके पीछे हो लिया। लड़की एक टेबल पर जा बैठी। वेटर ने उसे एक ड्रिंक सर्व किया जिसे कि वो हौले चुसकने लगी। लोहिया उसकी टेबल पर पहुंचा। हल्लो। एक गोल्डन जुली मुस्कराहट में अपनी मुकम्मल फंदेबाजियां उड़ेलता हुआ वो बोला, May I sit here for a moment? Yes, जवाब मिला, please. Sure you don't mind र you? Of course not. Maybe your partner. My partner does not own me. Oh oh. तब लोहिया उसके सामने बैठ गया। मुझे लोहिया कहते हैं। मैं शिवांगी। मुझे आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। मुझे भी। आप खुशकिस्मत है कि आप पार्टनर के साथ आई हैं। मैं ऐसा खुशकिस्मत नहीं हूं। मतलब? मैं लोहिया ने जैसे पासा फेंका तन्हा हूं। तन्हा कहाँ है आप? शिवांगी मुस्कराती हुई बोली, मैं जो हूं आपके साथ। ये साथ तो फूंक से उड़ जाने वाला है मैडम। कैसे भला? अभी आपके पार्टनर लौट आएंगे। वो तो है। कहते हैं दुआओं का असर होता है। महान तजुर्बेकार लोहिया ने नया पासा फेंका। आप क्या दुआ करना चाहते हैं? शिवांगी बोली। बखौफ कहूं? हाँ हाँ, क्यों नहीं। मैं दुआ करना चाहता हूं कि आपके पार्टनर लौटकर। शिवांगी खिलखिला कर हंसी। आप हंस रही हैं। लोहिया मुंह बिसूर कर बोला। मिस्टर लोहिया, वो बोली, आप दुआ नहीं कर रहे, सपने देख रहे हैं। सपने देखने को क्या गुनाह करा दे दिया है नई सरकार ने? वो बात तो नहीं, लेकिन। क्या लेकिन? तभी बैंड फिर बजने लगा। लोहिया ने अपना विस्की का गिलास खाली किया, उठकर खड़ा हुआ और शिवांगी के सामने कमर से नीचे झुकता हुआ बोला, madam, may I have this dance with you?
शिवांगी ने मुस्कराते हुए बड़ी अदा से अपना हाथ उसके हाथ में दे दिया और उठ खड़ी हुई। दोनों डांस फ्लोर पर पहुँचे और संगीत की लय पर थिरकने लगे। लोहिया ने थोड़ी देर ही शालीनता दिखाई, फिर धीरे धीरे उसके कूल्हे पर रखा उसका हाथ उसकी कमर में कसने लगा। शिवांगी पहले उसके साथ चिपकी और फिर जैसे रेशम की गठरी की तरह उस पर ढेर हो गई। लोहिया बाग बाग हो गया। उसने उसे मुर्गी की तरह दबोचने में कसर न छोड़ी। उसे कोई अंदेशा था तो ये था कि अभी लड़की का जोड़ीदार वहाँ पहुंचेगा, उसके कंधे पर दस्तक देगा, मजबूरन उसे लड़की को अपने से अलग करना पड़ेगा और फिर वो कमबख्त जैसे उसे तपाने के लिए लड़की को अपनी बाहों में भर लेगा। काश उसे मालूम होता कि वैसा कुछ नहीं होने वाला था। काश उसे मालूम होता कि ब्रजवासी खास उसके लिए लड़की को पीछे तन्हा छोड़ कर गया था। आप चाहते हैं, शिवांगी इठलाती हुई बोली कि वो लौट आए? अजी, तौबा मेरी। मैं क्यों चाहूँगा? फिर क्यों पूछ रहे हैं? लोहिया ने उसके जिस्म की एक गोलाई को छुआ तो बाग बाग हो गया। इसलिए नहीं क्योंकि जो उसने छुआ था वो नायाब था, बल्कि इसलिए कि लड़की ने कोई ऐतराज नहीं किया था। अपनी उस हरकत से शाह पाकर वो और दिलेर हो गया। नतीजतन डांस ने ऐसे अभिसार की सूरत अख्तियार कर ली जिसमें बस लेटने की कसर थी। तभी बैंड बजना बंद हो गया। नृत्य करते जोड़े एक दूसरे से अलग हुए। सबने तालियाँ बजाईं। दोनों टेबल पर वापस लौटे। वेटर ने उन्हें नए जाम सर्व किए। दोनों ने फिर चीयर्स बोला और अपने अपने जाम से घूंट भरे। आपके पार्टनर नहीं लौटे, लोहिया बोला। यूँ ही उत्सुकतावश। वो यहाँ नहीं है। यहाँ तो नहीं है, होते तो दिखाई देते, लेकिन वो यॉट पर नहीं है। जी, वो किनारे पर गए हैं, एक निहायत जरूरी काम से। काफी देर से लौटेंगे। ओ ओ, आपको यहाँ छोड़ गए? आपको कोई एतराज? एतराज? मेरे लिहाज से तो ये उन्होंने एक ऐसा काम किया है जिस पर उन्हें कोई इनाम मिलना चाहिए। शिवांगी हँसी।
वैसे है कौन वो? लोहिया ने उत्सुक भाव से पूछा। बड़े आदमी हैं। वो तो होंगे ही, वरना देसाई की पार्टी में इनवाइटेड न होते। राइट। नाम क्या है उनका? एम पी ब्रजवासी। लोकल तो नहीं जान पड़ते। दिल्ली से हैं। आपसे कैसे वाकिफ हैं? मैं मुंबई में उनकी गाइड, एस्कार्ट और कंपेनियन हूँ। कमाल है। फिर भी आपको पीछे छोड़ गए? जरूरी याद आ गया तो खुश्की पर साथ न ले गए? साथ ले जाते तो आपका अंजाम बहुत बुरा होता। जी। आप जरूर मेरे बारे में सोच सोच के ही पागल हो जाते। वो तो है। बहरहाल जो हुआ अच्छा हुआ और और क्या? जो आगे होगा वो भी अच्छा होगा। आगे क्या होगा? वो तो आपकी मर्जी पर मुनहसर है। मेरी मर्जी। वो होंठ दबाकर हंसी। कहें तो हम भी किनारे पर चलें? वो किस लिए? तन्हाई की तलाश में? ओह नो, मैं पार्टी छोड़कर नहीं जा सकती। वो मुझे उनका यहीं इंतजार करने को बोल कर गए हैं। तो फिर क्या बात बनी? इतना बड़ा यॉट है, यहाँ भी तो कहीं तन्हाई मुमकिन होगी। ओ ओ। लोहिया एकाएक उठ खड़ा हुआ, मैं अभी आया। कहाँ चल दिए? तन्हाई की तलाश में। मैं बस गया और आया। हिलना नहीं यहां से। ओके। लोहिया घूमकर चलने लगा तो किसी की छाती से टकराया। उसने सिर उठाया तो ओरिएंटल होटल्स एंड रिजार्ट्स के चेयरमैन रणदीवे को अपने सामने खड़ा पाया। ओह हल्लो, वो तनिक हकबकाया सा बोला। भाई, हान देकर रणदीवे बोला, ब्रेक लगाकर आगे बढ़ा करो। लोहिया खिसियाया सा हंसा। रणदीवे ने एक गुप्त निगाह पीछे बैठी शिवांग पर डाली और फिर प्रशंसात्मक स्वर में बोला, लकी डॉग। वो वो क्या है कि you do get around mister Lohia. Randive साहब, मैं जरा। हाँ हाँ, अभी। मैं कौन होता हूँ रंग में भंग डालने वाला? बस इतना बता दो, साथ लाए थे या यहां मिली? यहां मिली। भोग लगाने का मौका तो फिर अभी नहीं मिला होगा। उसी फिराक में हूं, लेकिन यहाँ पब्लिक ही बहुत है। भाई, पार्टी है। पार्टी में पब्लिक नहीं होगी तो और क्या होगा?
ये भी ठीक है। मेजबान से बात करो। वो भी तुम्हारे जैसा ही रंगीला राजा है, इसलिए तुम्हारी प्रॉब्लम को झट समझ जाएगा। मैं वही करने जा रहा था कि उसने जानबूझकर वाक्य अधूरा छोड़ दिया। परसों तुम्हारा एक दोस्त मिला था। मेरा लोहिया सकपकाया। बहुत शानदार आदमी था। शानदार और रोबदार। कौन? राजा गजेंद्र सिंह। कौन? भाई, राजा Gajendra Singh. N R I from Nairobi. अच्छा, वो वो तो है ही राजा आदमी। अपने को पटियाला के शाही घराने से बताता था। ठीक बताता था।